नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Science Journey में। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे gajlaxmi आप देखते हैं, ganesha देखते हैं, vinayaka आपको जो बताया जाता है, तरह-तरह की चीज़ें दिखाई जाती हैं। ये बताया जाता है कि जो सो कॉल्ड ब्राह्मणवादी धर्म, ब्राह्मणवादी संप्रदाय पंथ, यानी कि जिसको आजकल hindu कहने की कोशिश की जा रही है, hindu धर्म, उसमें जब भी कोई नया काम होता है तो गणेश की मूर्ति या गणेश का एक इमेज लगाया जाता है, gajlaxmi की पूजा की जाती है, ऐसा बताया जाता है। अब हम आज इसकी फैक्ट चेकिंग करेंगे कि जो सो कॉल्ड ब्राह्मणवादी जो धर्म है, जो Buddh से पहले स्थापित करने की कोशिश की गई है एकेडमिया के थ्रू, जिसमें बताया गया है कि वेद पुराना है, उसी से hindu धर्म बना है। भारत का एक्चुअल जो धर्म है शमन कल्चर, जिसके सबूत लगातार मिलते आए हैं, पुरातत्व हो या भाषा विज्ञान हो, हर तरह से, हर तरह से सबूत मिले हैं। मतलब आप कार्बन डेटिंग कर सकते हैं, आप थर्मोल्यूमिनेंस कर सकते हैं, आप जितने भी जो तरह की टेस्टिंग होती है वो सारी टेस्टिंग किस पर कर सकते हैं, Buddhism के सबूतों पे। ब्राह्मणिकल जो बताया जाता है कि Buddh से पहले था, Buddh से पहले था, उस पर आप क्या कर सकते हैं, सबूत ही नहीं है। कहेगा सबूत ही नहीं है, करेंगे किस चीज़ की टेस्टिंग, बस पुराना मान लीजिए, ट्रस्ट मी ब्रो। एविडेंस क्या है, ट्रस्ट मी ब्रो। ब्राह्मणिज्म का सबसे बड़ा सबूत का जो तरीका होता है टेस्टिंग है। पूरी दुनिया की हर चीज़ की सबूत जो है, बहुत सारे मेथड्स हैं टेस्ट करने के, लेकिन ब्राह्मणिकल जो सबूत होते हैं उसके टेस्टिंग का मेथड क्या होता है, ट्रस्ट मी ब्रो। ठीक है, बस हमने कह दिया ना, हम पीढ़ी दर पीढ़ी लाए थे। अरे तो लाए थे तो तुम्हारे अगल बगल घर घूर के और कोई तो जानता होगा। नहीं नहीं नहीं, कोई नहीं जानता जी, हम ही लेके आए थे। बाप हमारे कान में फूंकते थे, वो, वो बेटा जो है फिर अपने बेटा के फूंकता था। तभी जब तुम ही लोग फूंक के लाते थे तो भारत का ही कैसे धर्म था? जब तुम ही जानते थे, भारत का निन्यानवे परसेंट लोग उस चीज़ को जानते ही नहीं थे, तो भारत का धर्म कैसे था? तो थोप दिया। तो आज हम ऋग्वेद खोलेंगे, चेक करेंगे कि उसमें जो गज हैं, गज से गजानन कहा जाता है, गज से हाथी कहा जाता है, गज से gajlaxmi कहा जाता है, उसका सबूत क्या मिलता है। तो इसको शुरू करने से पहले लीगल disclaimer है। जैसा कि आप जानते हैं, यहाँ पे जो भी बातें होती हैं, जो भी प्रेजेंटेशन होती हैं, जो भी डिबेट्स होती हैं, इसका उद्देश्य साइंटिफिक टेम्परामेंट को इंकरेज करना है। जो कोई भी बाहर से यहाँ पे वक्ता आते हैं, वो जो कोई भी अपनी बातें रखते हैं, वो उनकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है। तो ये सबसे पहले ये देखिए।
ये आपको इंडस वैली सिविलाइजेशन में मिला। देख के साफ-साफ आपको लग रहा होगा कि एलिफेंट है। क्लियर है? यानी भारत में जो खुदाई की सबसे पुरानी सभ्यता है उसमें एलिफेंट पाए जाते थे, एलिफेंट था और वो सील पे बहुत सारे सील मिले हैं जिस पे एलिफेंट बना हुआ है। यानी एलिफेंट हमेशा से ही भारतीय का जो कल्चर रहा है, एंशियंट कल्चर रहा है, उसका सबसे पवित्र पशु और एक भव्य पशु, एक सभ्यता का स्मारक पशु रहा है। ये तो एकदम क्लियर है। अब ये एक सील देखिए, ये शिल्प क्या है, ये शिल्प कला है बेसिकली। Bharhut Stupa है, ईसा से 200 साल पहले Bharhut Stupa बना था और उस Bharhut Stupa पे बाकायदे ये Buddhism का ये बना था, जिसमें एक महिला बीच में है और दोनों तरफ से एलिफेंट जो हैं वो अपने अपने सूंड से ऊपर ऐसे कर रहे हैं। इसी को कभी ऐसे दिखाया जाता है कि पानी फेंक रहे हैं, नहला रहे हैं और बीच में लक्ष्मी जी बनी है। ऐसे तमाम तरह की आपको शिल्प आजकल फोटो बना बना के दिखाया जाएगा, लक्ष्मी लक्ष्मी दिखाया जाएगा, पर एक्चुअल में ये है किसका? Buddhism का है। कहाँ से मिला है? Buddhism के स्तूप से। इससे पुराना अभी तक कोई भी ऐसा सबूत नहीं मिला है। यानी कि ये जो लक्ष्मी बना के दोनों तरफ एलिफेंट दिखा के जिसकी पूजा कराई जा रही है, ये Buddhism का है। तो जो लोग भी इसको पूज रहे हैं और Buddhism के भिक्षु की जगह ब्राह्मण बुला के बैठे हैं और सोच रहे हैं कि हम तो ब्राह्मणवादी बन गए हैं, ब्राह्मण धर्म फॉलो कर रहे हैं, तो वो उनका हालत उसी तरह से है जैसे शाकाहारी बनने के लिए चिकन लेकर आए और मंत्र पढ़ के खा रहे हैं, कह रहे हैं कि देखो अब हम ना शाकाहारी हो गए हैं। जैसे मनु Manusmriti में लिखा है ना चैप्टर 5 में कि आप जो हैं पशु हिंसा यज्ञ के लिए हिंसा नहीं मानी जाती और मांस खाना है तो ब्राह्मण मंत्र पढ़ के खाए, और जो ब्राह्मण श्राद्ध में नहीं खाएगा उसको 21 पशु बनना पड़ जाएगा, पशु योनि में जन्म लेना पड़ेगा। बस वही कंसेप्ट है। है चीज किसका? Buddhism का। वहां पे किसी ब्राह्मण आके उसी चीज को आपको देवी देवता बना के पूजा शुरू करवा रहा है, आप उसमें खुश हुआ कर रहे हो कि हम ही कर रहे ही कर रहे हैं। क्या कर रहे हो भाई? अपने कल्चर को सही से पहचानिए। ये हमारा कल्चर है, हमारे धरती की असीम संपत्ति है, और ये किसका है? श्रमण लोगों का है, बुद्धिस्ट लोगों का है। तो अब कोई कहेगा कि अच्छा ये तो ठीक है, इसको gajlaxmi कहते हैं, लेकिन हम कैसे मान लें कि ये बुद्धिस्ट का है? हो सकता है कि हमारे जो सो कॉल्ड ब्राह्मण धर्म है उसमें भी तो हो ये चीज़, दोनों में हो, दोनों में तो हो सकता है। ऐसा थोड़े है कि खाली आपका आपका मिल गया सबूत तो इसका मतलब ही थोड़े है कि आपका है हमारा नहीं है। हम्म, ये भी कहेगा कोई, क्योंकि जिसके मन में अंधविश्वास घुसा हो, पाखंड घुसा हो, उसको तो पैरों की धमधम भी पायल की छमछम नजर आती है। आइए उसकी भी चेकिंग कर लेते हैं। तो इन्होंने क्या कहा, इनके पास कुछ सबूत तो है नहीं, तो एक झूठी इन्होंने कहानी गढ़ रखी है कि इनका कोई वेद है वो बहुत पुराना है। तो वेद ही खोल लेते हैं, उसमें तो मिल जाएगा ना। अगर gajlaxmi है, गज से गणेश है, गज से गण है, तो उसमें तो सबूत मिल जाना चाहिए। तो हमने इनका ऋग्वेद उठाया, क्योंकि ऋग्वेद को ही सबसे पुराना मानते हैं। तो सबसे पुराना मानते हैं तो भले सबूत मिलता है चौदह सौ चौदह सौ चौसठ एडी का, मतलब मुगल आए थे ना उससे जस्ट पहले, तब का सबूत मिलता है। सायण का टीका था। खैर कोई बात नहीं, ये मानते हैं तो हमने सोचा कि चलो हम उठा लेते हैं किताब और खोजते हैं उसमें गज। पहले हमने विनायक खोजा, मिला ही नहीं। विनायक शब्द इनके यहाँ है ही नहीं। तो हमने सोचा अच्छा भाई चलो फिर गज खोजते हैं, हाथी खोज लेते हैं, कुछ तो मिल जाए। तो हमने सर्च किया, तो सर्च किया तो देखे क्या रिजल्ट आया। ये देखिए, हमने पूरा खोज मारा है, लाइन बाय लाइन पढ़ डाला, मेहनत की मैंने कि चलो आज तो निकाल ही देंगे भाई। अगर किसी का क्लेम ये है कि आपका ये है तो हमारा भी होगा। हम तो मुंह से गपोड़े लोग हैं ना, कान में फूंक के लाते थे, शिल्पकला नहीं बनाते थे, इसीलिए हम हमारा नहीं दिख रहा है। अरे तो जब उस समय नहीं बनाते थे तो इस समय कैसे बनाने लगे? है तो Buddhism का ना। हम्म और जो कहानी इन्होंने गढ़ी है कि थी, तो उसके लिए तो किताब खोलनी पड़ेगी, तभी फैक्ट चेक चेक होगा कि था भी कि नहीं था। तो हमने ये किताब खोल दी। अब हमको कई जगह पे ये मिला। अब ये देखिए, मैंने नोट किया है, ऋग्वेद के आठवें मंडल में पैंतालीसवां जो सूक्त है उसका पांच नंबर मंत्र क्या लिखा है इसमें, पूरा मंत्र देख लीजिए। ये मंत्र है, इस मंत्र में आपको कहीं भी गज दिखा, विनायक दिखा? नहीं दिखा ना। अनुवाद में आप देखेंगे यहाँ पे लिखा है, वह पर्वत पर दर्शनीय हाथी के समान युद्ध करता है। अनुवाद में शब्द आया है हाथी, और मूल जो यहाँ पे जो मंत्र है उसमें कहीं दिख ही नहीं रहा। प्रति त्वा श्वसी वदम गिरावप्शो न युधि शतम यस्ते शतुत्वाचके। अब यस्ते, तो आप देख लीजिए हाथी का मूल जो है इनके मंत्र में कहीं गज है ही नहीं। अरे भैया, आपका कोई gajlaxmi पहले से थी और आप आप ही का दावा है कि किताब पुरानी है। हम तो नहीं मानते, आप मानते हैं। तो हमने आप ही की किताब खोल दी, अनुवाद भी आपने हाथी कर दिया। पूरे इनके ऋग्वेद में कहीं गज ही शब्द प्रयोग नहीं है।
अनुवाद में इन्होंने लिख दिया हाथी, लेकिन हाथी का एक्चुअल जो शब्द है आपको कहीं दिखा गज? जब नहीं गज, ना गणेश दिखा, ना गणपति दिखा, तो कैसे हो गया हाथी भाई? हैं? यस्ते, यस्ते मतलब हंसते, हस्ती, उसको बना दिया आपने हाथी। अच्छा भाई, आइए और आगे देखते हैं, कहीं आगे तो होगा ना, कहीं ना कहीं तो होगा। अगर गज गणेश इनका शब्द है तो इनके किताब में तो होगा ना भाई। आइए अब ऋग्वेद के पहला मंडल 64 नंबर सूक्त का 7 नंबर मंत्र, इसमें भी देखे, इसीलिए तुम सूंड वाले हाथी, यहाँ भी अनुवाद में प्रयोग किया सूंड वाले हाथी, अनुवाद में है तो आइए मूल में खोजते हैं कि मूल में कहीं गज या हाथी कुछ तो प्रयोग किया होगा। तो क्या लिखता है मूल ऊपर से दूसरी लाइन, मृगा यु हस्तिना, मृगा यु हस्तिना, हस्ती मतलब हाथ, मृगा यु ऐसा मृग, मृग मतलब जानवर, ऐसा जानवर जिसका हाथ हो, हस्तिन। यानी कि ये जो वेद लिखने वाला था, ऋग्वेद का जो लेखक था, इसको गज के बारे में पता ही नहीं है, इसको विनायक के बारे में पता नहीं है, इसको गणेश के बारे में पता ही नहीं है, क्योंकि इनकी कभी ये सभ्यता ही नहीं रही है। ध्यान से समझिएगा, कंफ्यूजन हो तो सब क्लियर कर दूंगा, एकदम जो दूध की कर्री होती है ना वैसे ककोर के निकाल दूंगा मैं, पूरा ध्यान से सुनिएगा एकदम। आपको आपकी सभ्यता जानना है, कैसे बेवकूफ बनाया जा रहा है, सभ्यता किसी और की या कहानी किसी और की या व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी कुछ और ही चल रहा है। तो ये देख लीजिए क्या लिखता है, मृगा यु हस्तिना। आप दो शब्द जब जोड़ के बोलते हैं किसी चीज को, इसका मतलब कि आपके लैंग्वेज में, आपका लैंग्वेज उस वहाँ का नेटिव ही नहीं है, समझ रहे ना। नेटिव कहने का मतलब आप बाहर से आए हैं, आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आ रहा है कि क्या चीज़ है, तो आप क्या करते हैं, दो तीन चीज़ मिला के जोड़ तोड़ के उसका नाम रखते हैं। जैसे कंप्यूटर, कंप्यूटर तो भारत का है नहीं, अब उसका नाम लिखना होगा, बताना होगा, तो आप दो तीन शब्द जोड़ेंगे ना, कुछ सांख्यिकी, अन्वेषण, गणनायक, यंत्र, दो तीन चीज जोड़ जाड़ के बताएंगे जबरदस्ती कि हम भी कुछ कर दें, आपके यहाँ वो है ही नहीं। तो यहाँ पे इन्होंने तुम शुंड वाले हाथी, यहाँ पे सुंड, हस्तिना और मृगा, मृग मतलब तो जानवर होता है, हाथी का नाम का एक्चुअल इनके यहाँ शब्द ही नहीं है, शब्द ही नहीं है, जानते ही नहीं है हाथी क्या होता है। और हमने आपको दिखाया इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी हाथी, Bharhut Stupa दिखाया ईसा से, यहाँ तक कि Samrat Ashok का एक अभिलेख है, उसके ऊपर भी हाथी बना है, उसमें भी गजो गज लिखा हुआ है। कुल मिला के ये इससे ये साबित होता है कि ये या तो यहाँ के थे ही नहीं, कहीं दूसरी जगह से ये लेके आए हैं, और या फिर इनके धर्म में इस चीज़ से रिलेटेड कोई बात ही नहीं है, ऐसा कोई शब्द ही नहीं।
समझ गए क्लियर? एकदम परफेक्ट क्लियर हो गया होगा कि हाथी उथी जो कहानी की सतयुग में शिव जो हैं गर्दन काट दिए थे गणेश का, हाथी का लेके आए थे। अभी तुम्हारे यहाँ शब्द ही नहीं है तो कि काट के किसका लाके आए थे? नाम ही नहीं जानते उस जीव का। जीव का तो नाम जानना पड़ता है ना, जान नाम ही नहीं जानते हो, दो तीन शब्द जोड़े हो यहाँ पे, मृगा जानवर, इव हस्तीन यानी हाथ वाला जानवर। हम्म? और देखिए फिर एक जगह और इन्होंने इस्तेमाल अनुवाद में इस्तेमाल किया गज, गज के साथ अश्व। याद रखिए गज अनुवाद में इस्तेमाल किया। अनुवाद का क्या मतलब होता है? अनुवाद का मतलब होता है आज की शब्दावली आज की भाषा में। तो आज की भाषा में इनको पता है कि गज कहा जाता है, अश्व यानी घोड़ा कहा जाता है, लेकिन इनका जो मूल मंत्र है क्या उसमें इन्होंने गज शब्द या हाथी शब्द प्रयोग किया है? देखें, इंद्र वाजेशु नोआ सहस्त्र प्रधनेशु च उग्र उग्राभिरुतिभि। अब बताइए इसमें कहीं आपको गज शब्द मिला? नहीं मिला, है ही नहीं। इनके लिए यहाँ पे जो गज शब्द इस्तेमाल किए हैं, कहीं पे भी आप बता दीजिए, यहाँ पे कहीं आपको दिखा एक जगह मूल मंत्र में? नहीं। यानी इनके यहाँ गज और हाथी के लिए कोई शब्द ही नहीं था। इन लोगों ने जबरदस्ती अपने अनुवादों में अनुवाद तो किया, नाम इनको नहीं पता है, कुछ भी बोल रहे हैं। जिसको नाम पता होगा वो अपने उसके लिए एग्जैक्ट नाम बोलेगा ना, हम इसकी बात कर रहे हैं। बता रहा है कि सबसे पहला देवता वही थे, गणेश थे, गज थे, gajlaxmi थी, सृष्टि के जन्म से ही वो चल रहे थे। अभी जहाँ यहाँ तक कि शिव जी की जो शादी हुई थी उसमें गणेश जी की पूजा हुई थी, ये तक भी एक पुराण में लिखा है। और ये सब लोग पता नहीं कौन से सतयुग के थे, कहाँ के थे, नाम ही नहीं पता वेद वाले को। बताइए, पीढ़ी दर पीढ़ी ढोके ले आ रहा है, बोल रहा है, क्लेम कर रहा है, और नाम ही नहीं पता गणेश हाथी जैसा सब। क्या कहा जाए कि ये किताब ही भारत की नहीं है, एक ऐसे जगह की है जहां पे हाथी जैसा कोई जीव ही नहीं पाया जाता था। क्या इसका मतलब निकले, सोचिए, आप विचार कीजिए। आगे बढ़ते हैं। एक और हमको मंत्र मिला जहां अनुवाद में गज शब्द प्रयोग था, अश्व भी प्रयोग था। तो हमने सोचा कि मूल जो मंत्र है उसमें फिर से कहीं चेक कर लेते हैं। हमने तो पूरा दसों के दसों मंडल छान मारे कि कहीं मूल मंत्र में एक जगह गज मिल जाए। अब यहाँ क्या लिखता है, क्व वह शुन्ना नोयांसी मरुतः। देखिए मरुत शब्द प्रयोग हुआ। क्व शुइता क्यो वह विश्वानी सौभगा। अब देखिए इसमें कहीं गज शब्द मिला आपको, हाथी मिला? नहीं मिला ना। और अनुवाद में क्या है, धन और गज अश्व, दो दो जानवर के नाम। यहाँ पे गज भी किसके लिए था भाई गज? अनुवाद तो आज की शब्दावली में है ना, यानी आज की शब्दावली में जो गज है वो इनके मूल किताब में गज नाम की कोई शब्दावली ही नहीं है।
हम्म, देख लीजिए। अब एक और श्लोक दे, मंत्र देख लीजिए इनका, चौथे मंडल का। इसमें इन्होंने जो प्रयोग किया सोलहवां सूक्त का फोर्टीन नंबर जो मंत्र था उसमें फिर से था मृगो न हस्ती, ऊपर से दूसरी लाइन मृगो न हस्ती, और मृगो न हस्ती का अनुवाद इन्होंने क्या किया, तीसरी लाइन ऊपर आप देखिए, तुम हाथी के समान शत्रुओं की सेना जलाते हुए। अब देखिए यहाँ क्या प्रयोग करता है, तुम हाथी के समान, यानी मृगो न हस्ती का मतलब इसने क्या किया, हाथी, यानी मृगो न हस्ती, ऐसा मृग, ऐसा जानवर जो हाथ वाला जानवर हो, नाम ही नहीं पता है, गज ganesha कुछ पता ही नहीं है। और क्या बताते हैं ये कि हमारा ना किताब पैंतीस सौ साल पुराना है। अरे भाई आपसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता थी, हाथी तो तब भी वहां पे था, हाथी तो तब भी था। तो इनके यहाँ क्यों नहीं है ये शब्द, ये क्यों नहीं जानते? क्या ये विदेश से आए हैं, विदेशी हैं ये? कि भारत में इनको हाथी का नाम ही नहीं पता, गज का नाम ही नहीं पता। अनुवाद हिंदी में गज प्रयोग कर रहे हैं या मूल संस्कृत में पता नहीं कर रहे हैं, मृगो न हस्ती, हम्म, हाथ वाला जानवर बोल रहे हैं, मृगो न हस्ती। खैर अब सवाल आता है कि भाई इनकी जो दूसरी जो सबसे मुख्य किताब है आचार विचार वाली Manusmriti, उसमें तो प्रयोग किए होंगे ना, उसमें कौन सा शब्द प्रयोग किए हैं? तो ये हमने ओपन किया Manusmriti का चैप्टर थ्री का 165 166 श्लोक। हमने सोचा कि भाई चलो गणेश अगर इनका है, शिवजी ने अगर काट दिया गर्दन, मैल से बताया गया उत्पत्ति, गर्दन जोड़ दिया, प्लास्टिक सर्जरी भी हो गई, ठीक है कहानी है, हमने मान लिया आपकी, पूजा पाठ तो करते होंगे ना। वेद से उतर के Manusmriti पे आए तो Manusmriti में चैप्टर थ्री का 165 166 श्लोक आप निकाल लीजिए। अगर किसी Manusmriti में एक दो श्लोक आगे पीछे हो तो मेंटेन कर लीजिएगा, मैनेज कर लीजिएगा, क्योंकि किसी छब्बीस सौ पचपन है, किसी में छब्बीस सौ पचास है, मतलब पाँच दस बीस श्लोक किसी किसी Manusmriti में गायब कर देते हैं सब, जहां जहां फंसते हैं अपने हिसाब से। एक ने तो पूरा चौदह सौ श्लोक निकाल कर फेंक दिया, फंसा तो, लेकिन तब भी फंस जाते हैं। तो अब ये देखिए इसमें चैप्टर थ्री में ये क्या लिखता है, ये देखिए हाईलाइटेड किया है, क्या लिखता है, गणों शिवजी के नंदी आदि गण जिनके मुखिया गणेश विनायक हैं। बहुत बढ़िया भाई, Manusmriti वाला को तो चलो कम से कम अनुवाद में पता है। मुख्य मूल जो श्लोक है उसमें लिखा है हिंसो वृषल वितिश्च गणाना चैव याजक। मूल श्लोक में कहीं नहीं लिखा है कि गर्दन काट दिए कि विनायक है कि क्या है। अनुवादकर्ता वाला अच्छे से समझा के बताता है, उसका थोड़ा मूल भावना समझिए क्या कहना चाह रहा है। जिनके मुखिया गणेश विनायक हैं कि उपासना करने वाला, मतलब जो गणेश की उपासना करता है, आज गणपति बप्पा मोरिया करके खूब चल रहे हैं, चलते हैं ना, पूरा गणेश चतुर्थी मनाई जा रही है। तो जो ये काम करता है, आचार भ्रष्ट, नपुंसक, नित्य भिक्षा मांगने वाला, कृषि कर्म करने वाला, पीलिया रोग से पीड़ित और अपने दुष्कर्मों के कारण सज्जनों द्वारा निंदित इस ब्राह्मण को श्राद्ध कर्म और यज्ञ या, यगादि पुरोहित नहीं बनना चाहिए। मतलब क्या कह रहा है कि ऐसा व्यक्ति जिसमें इसमें से कोई भी गुण हो, जिसमें से एक गुण ये भी बता दिया कि जो गणेश यानी विनायक की उपासना करता है, उनकी पूजा पाठ करता करवाता है, वैसे यज्ञ यगादि पुरोहित को पुरोहित बनने ही नहीं देना है। बाइकट मारो भाई, बाइकट इसको। गणेश की पूजा करेगा, विनायक की करेगा तू, चल चल निकल, बाइकट मारो इसको, समाज से बहिष्कृत करो। हम नहीं कह रहे हैं भाई, हम नहीं कर रहे हैं, ई कह रहा है भाई, Manusmriti है, चैप्टर थ्री का 165 का 166 श्लोक देख लीजिए, आंखों से देख लीजिए, नहीं विश्वास होता किताब खोल लीजिए, किसी भी प्रकाशन का उठा के खोल लीजिए, खोल के पढ़ लीजिए ना। मतलब जब Manusmriti लिख रहा था, पहले वेद में हमने दिखाया गज हाथी नाम अता पता नहीं उसको। Manusmriti लिख रहा था तब उसको पता चल गया कि अच्छा कोनो विनायक और कोई गणेश उनेश किसी दूसरे के धर्म में है, कहीं अपना यहाँ का भी जाके उसमें नौकरी वोकरी करने लगे, पुजारी उजारी बन के कहीं पूजा पाठ उसमें भी ना घुस जाए, मारो बाइकट मारो इसको, जो हमारे यहाँ से काम करेगा उसको बाइकट। क्या कहने का मतलब है? ये तब लिखा गया Manusmriti जब ऑलरेडी विनायक या जिसको गणेश कह रहे हैं ये किसी दूसरे धर्म में ऑलरेडी थे और वहां जाके अगर कोई नौकरी करना चाह रहा था, जैसे अंग्रेज आए थे ना, तो गांधी क्या किए थे, विदेशी कपड़ा की होली जलाओ, हैं, हम नहीं पहनेंगे विदेशियों का। तो Manusmriti जो है इसको हाथी के बारे में पता नहीं है, मतलब वेद वाले को तो बिल्कुल नहीं पता था। अब Manusmriti वाला का क्या कह रहा है कि अब इसकी जो पूजा कर रहा है उसको बाइकट कर दो भाई, समझ रहे हैं आप? कंक्लूजन कर लीजिए, हम तो सिर्फ फैक्ट रखेंगे, न्यायाधीश आप बन जाइए, ठीक है ना, बिल्कुल न्यायाधीश आपके सामने बिल्कुल मैं फैक्ट रख रहा हूं, आप सोचिए, तथ्य कीजिए कि इनकी किताबें ऐसी बात क्यों कर रही हैं। अब आते हैं ओरिजिन पे कि इनका संस्कृत ग्रंथ जो है वो क्या कहता है, मतलब इनकी डिक्शनरी क्या कहती है इसके बारे में। अच्छा, उससे पहले भी एक और देख लीजिए, एक दूसरा Manusmriti का एक दूसरा प्रकाशन का भी मैंने उठा लिया कि देखें वो क्या लिखता है, वो भी यहाँ लिख दिया है, विनायक आदि गणों से गणों के यज्ञ कराने वाला ये सब श्रद्धादि कर्म से त्याज्य हैं। यानी जो व्यक्ति विनायक या विनायक आदि गण जो हैं इनके लिए यज्ञ वज्ञ कराएगा उसको श्राद्ध व्राद्ध में कभी मत बुलाना, भगा दो भैया, उससे बाइकट मार दो, ये भी लिख रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, डिक्शनरी पे आते हैं। अब इसमें डिक्शनरी वाले ने एक शब्द इस्तेमाल किया, गज शब्द इन्होंने पहले तो हस्तिन देख लीजिए, इसने शब्द इस्तेमाल किया हस्तिन, जो सबसे इनकी मुख्य डिक्शनरी है वामन शिवराव आप्टे की, वही किताब उठाई मैंने, इनकी वही डिक्शनरी उठा ली। और वो क्या कहता है, हस्तिन का मतलब होता है कि कर युक्त या सूंड वाला हाथी। मतलब हस्तिन जो है, हस्तिन मतलब होता है हाथ, सूंड वाला हाथी। इनके यहाँ हाथी के लिए स्पेशल कोई शब्द नहीं है। क्या कहते हैं? हस्तिन मतलब सूंड वाला हाथी। और फिर आगे कहता है मनु ने सेवन बाई नाइनटी सातवें चैप्टर में, बारहवें चैप्टर में हाथी के चार प्रकार बताए हैं, भ्रद, मंद्र, मृग और मिश्र। अब देखिए ये चार तरह के हाथी हैं, भद्र, मंद्र, मृग और मिश्र, पर इनमें से कोई भी आपको हाथी या गज नहीं है। देख लिया आपने। और मनु ने बताए हैं, वेद में तो नाम ही नहीं है। और आपने देख लिया, अभी मैंने दिखा लिया कि कैसे बाइकआउट मार रहा था मनु, कि जो करता है इनका उसको श्राद्ध से हटाओ, उसको यज्ञ वो कुछ मत कराओ, भगाओ भाई उसको, बाइकआउट करो। आगे क्या बताता है वो भी आप देख लीजिए, ये भी श्लोक निकाल लेते हैं। आप ये देखें, यहाँ हस्ती शब्द इस्तेमाल किया, किसके लिए? हाथी के लिए, जो वेद में था। गज शब्द अभी भी नहीं इस्तेमाल किया, गौर कीजिएगा, गज नहीं इस्तेमाल किया, क्या इस्तेमाल किया? हस्ती। अनुवाद क्या किया? हाथी। आगे बढ़ते हैं। और ये Manusmriti चैप्टर नाइन का 96, इसमें भी क्या इस्तेमाल किया? हस्तिन। हिंदी अनुवाद क्या किया? गज। याद रखें, गज हिंदी अनुवाद है, इनके मूल श्लोक में गज नहीं है। तो Gajlaxmi, Ganesha, ये गज से जो शब्द आ रहा है ये इनका है ही नहीं, इन्होंने बाद में उस शब्द को एडॉप्ट कर लिया है। मैं क्या कहता हूँ, इससे आप ना भाषा विज्ञान से ये भी पता लगा सकते हैं कि इनके भाषा की उत्पत्ति कैसे हुई है। जैसे हस्तिन मतलब ये क्या कह रहे हैं? हाथ वाला जानवर, सूंड वाला हाथी, यही कह रहा था ना। इसका मतलब कि हस्ती शब्द भी इनका मूल नहीं है, कहाँ से आया है वो भी मैं बता दूंगा। कैसे पाली प्राकृत से इनकी जो वैदिक, जो इनका कहते हैं ये वैदिक संस्कृत या संस्कृत कैसे पाली प्राकृत से विकसित हुई है, ये भाषा विज्ञान छुपा हुआ है, यहीं पे छुपा हुआ है, पूरा क्लियर कर दूंगा मैं, देखते जाइए आप। अब फिर से आप आ जाइए अब गज शब्द पे, कि जो गज शब्द है वो संस्कृत में आजकल पाया जाता है, पहले नहीं पाया जाता था। Manusmriti वाला नहीं प्रयोग करता, वेद वाला नहीं प्रयोग करता, आज वालों को एक्सेप्ट करना पड़ गया क्योंकि पाली प्राकृत का शब्द गज को इन्होंने एज it is adopt कर लिया है। लेकिन संस्कृत की कोई शब्दावली पाली प्राकृत में नहीं है, लेकिन पाली प्राकृत की जो शब्दावली पाई जाती है वो इनके यहाँ एडॉप्ट कर ली गई है। तो गज को क्या लिखा? गजह। गजह शब्द कैसे बना है? तो गज प्लस अच, मूल शब्द गज है। इनकी डिक्शनरी कहती है मूल शब्द गज है ये। अब गज मतलब हाथी, और गज मतलब अगर हाथी होता तो इनका क्या है? आठ की संख्या, लंबाई की माप गज। तो एक राक्षस जिसे शिव ने मारा था। समझ रहे हैं ये क्या कह रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। एक राक्षस, चार नंबर पे एक राक्षस जिसे, और ऊपर यहाँ राइट साइड में देखिएगा शिव ने मारा था। तो इसका कहने का मतलब ये है कि इनके यहाँ गज शब्द जो है, जो ganesha है, उसको एक राक्षस की तरह ट्रीट कर रहे हैं। ये राक्षस था जिसको शिव ने मारा था। ध्यान से समझिएगा। बाइकआउट कर रहे हैं Manusmriti में, यहाँ पे ये बता रहे हैं हाथी के साथ साथ आठ की संख्या बता रहे हैं। भाई आठ की संख्या आप क्यों करोगे? ये गज का जो माप है ये तो आपका तो है नहीं। गज तो भारत की पद्धति नहीं है ना माप करने का, ये तो मुस्लिम जो आए थे उसके बाद से उनके यहाँ से शुरू हुई है। गज आए, फिर फ्रांसीसी आए, ब्रिटिश ब्रिटिश आए, उन लोगों के यहाँ से मीटर फुट ये सब भी शुरू हो गया। तो इन्होंने बाद में गज को भी एक्सेप्ट किया और ये देखिए लंबाई का माप गज, इसको भी एक्सेप्ट किया बाहरी डिक्शनरी से, मूल इनका नहीं है। तो सवाल ये है कि गज और हस्ती जो शब्द है इसका मूल शब्द कहाँ से आता है। अब आ जाते हैं हम एक्चुअलिटी पे। ये एक्चुअल शब्द कहाँ है? ये एक्चुअल शब्द आता है पाली से। पाली की डिक्शनरी उठाइए और पाली में आप देखेंगे गज का मतलब हाथी, ठीक है। अब कोई ये भी कह सकता है कि जब यहाँ भी हाथी है, वहाँ गजह मतलब भी तो हाथी लिखा था, तो भाई हाथी लिखा था तो गज शब्द आपके किसी पुराने किताब में क्यों नहीं है? डिक्शनरी में आपने बाद में अडॉप्ट की ना। जैसे ऑक्सफोर्ड जो है रोटी शब्द एक्सेप्ट कर लिया, बम, डकैत, लुटैत, पुलिस शब्द, पुलिस पहले भारत में अलबरूनी आया था गुप्त काल में, पुलिस यहाँ के विद्वानों के नाम होते थे। गुंडा शब्द भारत का है। और आज देखिए इन सब सारे शब्दों को विदेश में इस्तेमाल होता है और जो व्हाट्सअप छाप ज्ञानी होते हैं वो इंडो आर्यन खोजने लगते हैं कि अरे वो वहाँ से आया है, वहाँ से। सब भारत के शब्द हैं। Samrat Ashok के अगर ध्यान से आप शिलालेख पढ़ेंगे सब भारत में मिल जाएंगे। खैर, अब इनके यहाँ गज से रिलेटेड इतने शब्द हैं, जैसे गज मतलब हाथी, गजकुंभ मतलब हाथी का सिर, गजपोतक मतलब हाथी का बच्चा, गजंती क्रिया गर्जना करता है, गर्जना, गज, गर्जना गरजने वाला भिक्षु संघ। आप देख लीजिए गण, गण का मतलब होता है भिक्षु संघ। और Manusmriti का जो मूल श्लोक था कि जो गण से युक्त यानी भिक्षु संघ के युक्त, यहाँ समझिएगा, यहाँ पे ये ध्यान से समझिएगा और यहाँ से आपको क्लियर होगा क्या लिखा है। गज्जितु के नीचे गण, गण मतलब होता है समूह, दल, संघ, संघ को कहते थे गण। गणपति बप्पा मौर्या, गणपति बप्पा मौर्या, गण का पति, गण मतलब संघ होता है, भिक्षु संघ होता है। अब मैं आपको कुछ और पॉइंट्स दिखाता हूं।
नाग, पाली में हाथी को रिप्रेजेंट करने के लिए कई सारे शब्द हैं, जैसे नाग शब्द है, और नाग मतलब सर्प भी होता है, हाथी भी होता है। नागदीप, नागदीप सिंहल द्वीप का उत्तरी भाग को नागदीप कहते थे। नागदंत हाथी का दांत, कई सारे शब्द हैं यहाँ पे, ये समझिएगा। फिर इसी तरह से अब मैंने क्या कहा कि इनके वेद में इन्होंने जो शब्द इस्तेमाल किया था हस्ती, मृग और हस्ती, दो शब्द इस्तेमाल किया था ना, हाथ वाला या सूंड वाला जानवर। तो उन्होंने जो हस्ती शब्द प्रयोग किया था, दरअसल यहाँ पे एक्चुअल शब्द हाथी है, जो पाली प्राकृत का शब्द है हत्थी। हत्थी को ही संस्कारित करके उन्होंने हस्ती कहा था। ये हत्थी, हत्थी का सीधे सीधे मतलब हाथी होता है, जबकि उनके यहाँ हस्ती मतलब सूंड वाला हाथी था। ये देखिए डिक्शनरी फिर से आप ध्यान से देखिए, आपको अभी क्लियर हो जाएगा। हाँ, ये देखिए हस्ती, हस्ती मतलब इन्होंने क्या लिखा था, सूंड वाला हाथी। क्या लिखा है, सूंड वाला हाथी। यानी सीधी सी बात है, आप देख सकते हैं यहाँ सूंड की बात आ रही है, यानी इनको हस्ती का मतलब हाथी नहीं था, सूंड वाला हाथी मूल शब्द इनका नहीं है, मूल शब्द नहीं है। मूल शब्द क्या है, हाथी को, पाली प्राकृत के हाथी को इन्होंने हस्तिन बनाया, लेकिन तब भी इनको सूंड वाला कहना पड़ गया, सूंड वाला हाथी। अरे भाई, तो बिना सूंड का भी हाथी होता है क्या? है, बिना सूंड का भी होता है? तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मूल शब्द जो है, चाहे गज हो या हाथी जो हो, वो पाली प्राकृत से आ रहा है। हाथी, हाथी का सीधे यहाँ मतलब है हाथी। अच्छा, अब बात आती है कि ये जो शब्द है, जो विनायक जो शब्द आया है वो कहाँ से आया है, इसकी उत्पत्ति कहाँ कहाँ से है। तो आप अलेक्जेंडर कनिंघम खुदाई कर रहे थे सांची स्तूप की, और वहाँ पे उन्होंने देखा था कि सांची स्तूप में वहाँ का जो सेकंड दूसरा जो स्तूप था उस पे एक शब्द उनको मिला था विनुकय। ये आप देख सकते हैं नीचे मैंने ये 25 कॉलम 21, ये जो नीचे वाला दूसरा वाला जो Inscription है वहाँ पे शब्द है विनुकय, यानी कि विनय, विनुकय, ये से इस तरह के शब्द, विनायक, ये सब Buddhism के शब्द हैं। विनय पिटक नाम सुनते हैं ना, विनय पिटक, त्रिपिटक का एक भाग है विनय पिटक, ये सब Buddhism के शब्द हैं, बुद्ध Buddhism की शब्दावली है। और उन विनय, उन विनय के नियमों को जो जानता है उसको कहते हैं विनायक। सीधी सी बात है।
तो सारे इनके इन्हीं शब्दों को Buddhism के संस्कारित करके in Logon Ne बना लिया, अब बाद में उसको कब्जा कर लिया, नहीं तो अपने धर्म ग्रंथ में तो गाली दे रहे हैं, नाम तक नहीं जानते। भाषा विज्ञान से आसानी से इनको पकड़ सकते हैं, पुरातत्व से तो सब पकड़ लेते हैं, पुरातत्व में तो ये रो देते हैं, आते हैं भाषा विज्ञान उसमें धड़ से आप पकड़ लेंगे उत्पत्ति कहाँ से हुई। अब ये देखिए, मैं अलेक्जेंडर कनिंघम का ओरिजिनल किताब ही दिखा देता हूँ। ये उनकी ओरिजिनल किताब थी द विल्सा टॉप्स, और इसमें उन्होंने इतनी मेहनत करके सारी चीज़ें निकाल निकाल के जो दिखाया, तो ये देखिए जो उनका स्तूप नंबर टू का 24 नंबर जो यहाँ नीचे देख रहे हैं हाईलाइटेड किया है, यहाँ पे उन्होंने विनकय शब्द फाइंड आउट किया था कि उस पर लिखा था विनकय, यानी ईसा से पहले सौ डेढ़ सौ साल पहले भी विनय विनकय इस तरह के शब्द Buddhism में रॉक Inscription में लिखे मिलते हैं। और यही नहीं दोस्तों, इसी में ऊपर इसके जस्ट ऊपर का ये जो आप देख रहे हैं उसमें लिखा है बुद्ध। पहले ना B U D H Buddh ही होता था, बाद में संस्कारित नीचे अनुवाद लिखा है आधा ध आ the, Buddha कर दिया गया है, संस्कारित करके बुद्ध लिखा जाता है, एक्चुअल शब्द बुद्ध है। इनके वेद में या इनकी कहीं किताब में अगर बुद्ध मिलता है वो एक्चुअल ओरिजिनल शब्द बुद्ध है। ये जबरदस्ती उसको देवी देवता बनाएंगे, कुछ भी बनाएंगे, कुछ भी कहें, लेकिन एक्चुअल शब्द बुद्ध है। आप बुधवार कहते हो, बुधवार नहीं कहते, बुधवार कहते हो, समझ रहे हैं ना? तो ये बुद्ध एक्चुअल शब्द है पाली प्राकृत का, और इसी को संस्कारित करके बुद्ध लिखा गया है। ऐसा ध्यान से आप देख लीजिए। अब आते हैं कि उनसे भी पहले, सांची स्तूप से भी पहले Samrat Ashok का जो बैराट Inscription है, जो स्टोन पे लिखा हुआ, उसको तो कोई बदल नहीं ना सकता है। ये सब रॉक Inscription तो कोई नहीं बदल सकता। इनके यहाँ तो पुरानी किताब जिसको कह रहे हैं कि पीढ़ी दर पीढ़ी गपोड़े हैं, उनमें गज नहीं मिलता, विनय शब्द नहीं मिलता, हम्म, vinayaka नहीं, vinayaka नहीं मिलता। अब ये देखिए यहाँ बैराट Inscription Samrat Ashok का Inscription है, ईसा से ढाई सौ तीन सौ साल पहले का है। इनमें प्राकृत लैंग्वेज में है धम्मलिपि, क्या लिखते हैं तो इसका, इसमें ना Buddhism की सात किताबों का जिक्र है। चौथी और पांचवी लाइन आप देखेंगे तो चौथी लाइन के नीचे लिखा है पालिय यानी, पालिय यानी विनय समुकसे। जो विनय शब्द है विनय समुकसे, यही है विनय पिटक की बात चल रही है। और पांचवें नंबर पे अलियवशानी, अनागत भयानी, मुनि गाथा, मुनय सूते। देखिए मुनि गाथा, मुनि गाथा यानी कि जो गौतम बुद्ध थे, तथागत बुद्ध थे, उनकी गाथा की जो किताब थी उसका भी जिक्र करते हैं। मुनय सूते, उनका जो सुत है उपतिस, पशीने एचा लघुलो वादे। तो यहाँ सब नाम यहाँ पे आता है। अब पिछला जो स्ट्रीम हमने किया था उसमें एक बंदा क्या कह रहा है कि आपने बेसनगर जो करुणा विष्णु स्तंभ को कह दिया कि वहाँ पे जो भगवत शब्द है, भगवत, आपने तो भगवतो दिखा दिया था, हैं? वो तो शब्द भगवत भगवत ब्राह्मणिज्म का है। इन लोगों को पता नहीं है दरअसल, मैंने वहीं पे दिखाया था कि भगवत भागवत ये सारे शब्द जो हैं Buddhism के ही हैं। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं तीन नंबर में यहाँ भगवत बुधेन लिखा हुआ है, भगवता बुधेन लिखा हुआ है, समझ रहे हैं ना? बुद्ध को भगवत कहा जाता था, यही लोग भगवत कहलाते थे, यही भगवत आगे चल के भागवत भागवत कहा जाने लगा, समझ रहे हैं ना? भगवत शब्द तीन नंबर में देख सकते हैं Buddhism का है भाई। इन्होंने भगवत को भागवत पुराण, भगवत ये ये करके बैठाना शुरू कर दिए हैं, क्योंकि बुद्ध ही भगवत थे। अब इन्होंने भगवत को पुराण बना दिया, ये भगवती कर दिया, ये देवी हैं भगवती हैं, सब Buddhism का तीन नंबर में भगवत शब्द है। ये देखिए आगे बुद्धे ने लिखा है, दो नंबर में भी आगे यहाँ देखेंगे विदिते वे भंते आवतके हमा बुद्धसी, यहाँ बुद्ध भी है, बुद्धसी धम्मसी संघसी। जो लोग कहते हैं कि बुद्धम शरणम गच्छामि, इस शब्द कहाँ से आया है? अरे पाली पाकित में एक्चुअल शब्द है बुद्धसी धम्मसी संघसी। यही आगे चल के बुद्धम धर्मं शरणं, ये बाद में बुद्ध की शरण में जाते हैं, धर्म की शरण में, संघ की शरण में जाते हैं, तब हुआ था। एक्चुअल सब सारे शब्द ये कब का है? और ये देख लीजिए एक नंबर पे मगध शब्द आया है, मगधे बुद्धा के Samrat Ashok के समय में लाजा मागधे मगध नाम हुआ करता था। पाटलिपुत्र जो नाम है वो बाद में आया होगा या जैसे भी हुआ होगा, मगध नाम हुआ करता था, मागधे संघ। इसके अलावे आप यहाँ पे देखें छह नंबर फिर से नीचे यहाँ पे क्या लिखा है, वादे मुषावादंग आदि गिच्चम भगवता बुधेन, फिर से यहाँ पे भगवता बुधेन आया है शब्द, समझ रहे ना क्या शब्द आया है, भगवता बुधेन। तो यहाँ पे भगवत शब्द भी है। कोई भी इस बात को पता नहीं कैसे, बिना ये लोग पढ़ते वढ़ते तो है नहीं, जानते कुछ है नहीं, कहानी गढ़ने लगते हैं कि नहीं उसमें ये नहीं है तो वो नहीं है। ये सारे शब्द हैं यहाँ पे, सब लोग ध्यान से देख सकते हैं। कुल मिला के दोस्तों हमने आपको पूरे ऐतिहासिक प्रमाणों के साथ ये चीज़ दिखाई है कि यहाँ पे ये जितने भी शब्द हैं ये सारे के सारे ये सब Buddhism के हैं और ब्राह्मणिज्म में ऐसा इनका कुछ था ही नहीं कभी, रहता तब तो मिलता ना।
हुँ? इनके यहाँ ऐसा कुछ रहता तब मिलता, था ही नहीं तो कहाँ से मिलेगा? तो इसीलिए दोस्तों अब मैं लिंक दे देता हूँ, जिनको भी आकर डिबेट करना है वो आके डिबेट कर लें। ये सारी सभ्यताएं, सारी चीज़ें Buddhism की है। कुछ लोगों ने इस पर कब्जा कर लिया और कब्जा करके ये कहानी गढ़ रहे हैं कि देखो ये अब हमारा है, हमारे धर्म का है, और भारत के जो मूल लोग हैं वो अपना धर्म, एक्चुअल कल्चर पहचान ही ना पाए। समझ रहे हैं ना? तो चले मैंने लिंक यहाँ पे दे दिया है, जिसको भी डिबेट करना है आके डिबेट कर सकता है। जिनको भी ऐसा लगता है कि उनके पास बेहतर सॉलिड एविडेंसेस हैं, हम लोग जो बोलते हैं वो बातें गलत हैं, उनके पास ज़्यादा बेहतर एविडेंस है, आके वो साबित करें फिर। और सारा खेल तो सबूत का है, जिसके पास एविडेंस होगा उसकी बात सुनी जाएगी, जिसके पास एविडेंस नहीं होगा उसकी बात कैसे सुनी जाएगी भाई? तो सीधी सी बात है, एविडेंस पेश करें और फिर आपकी बात बिल्कुल सुनी जाएगी। तो चलें फिर देखें अब कौन आए हैं यहाँ पे। कोई अभय सिंह आए हैं। हाँ जी अभय सिंह, क्या कहना चाहते हैं? क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? अभय सिंह, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? देखें इनकी तो कोई आवाज़ ही नहीं आ रही है। आज बहुत ज़्यादा बैकग्राउंड साउंड आ रहा है भाई, आप बैकग्राउंड साउंड सही कीजिए अपनी। और यहाँ पे कोई नितिन जीएम आए हैं। हाँ जी नितिन जीएम, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
Hello sir.
हाँ जी बोलिए।
सर आपको ये नास्तिक बना के क्या फायदा क्या है लोगों को?
अच्छा, आप क्या आस्तिक हैं?
हाँ, ऐसे भी बोल सकते हैं। मतलब क्या कुछ अ, आप ये कर, कर क्यों रहे लोगों को?
क्यों, आपको दर्द हो रहा है?
डरने पर आप मतलब उनको रहने दो ना, अगर वो मानते हैं तो।
नहीं, हम तो कह रहे हैं कि आपको दर्द हो रहा है इससे।
नहीं, दर्द नहीं हो रहा है।
आपको किसी ने कहा कि आप नास्तिक बन जाओ?
नहीं, पर मैं आपका डिबेट सुनता हूँ अ, तो कैसा अच्छा नहीं लगता नहीं है। भा, भारत भारत का जो
का आपसे काहे काहे नहीं अच्छा लगता है आपको? आपको कोई इससे कोई हैं?
भारत का जो कल
कोई आपको मतलब दर्द की अनुभूति या किसी तरह की ऐसी चीज़ है?
भा,
हुँ?
भा, भारत का कल्चर है अ, पू, अ, पूजा करना, देवी देव।
भारत का कल्चर है?
हाँ।
भारत का कल्चर है? कौन कह दिया भाई भारत, कौन कह दिया कि भारत का कल्चर है?
हाँ,
अगर ये भारत का कल्चर, हाँ हाँ बोलिए, पूरी बात रखिए।
लोग इतने इतने सालों से पूज- इतने लोग देवी देवता पूजते हैं, Ram को मानते हैं, अब Buddh को कोई मानता है क्या? कोई, को इसके बारे में कोई दिखाता भी नहीं आप।
अच्छा जी। Ram का कोई सबूत, Ram का कोई सबूत मिला है क्या?
राम मंदिर बन रहा है ना।
मतलब हम सबूत माँगे हैं आपसे ये बताइए आपसे कोई कहे आपके घर में खाना है क्या? तो आप कहेंगे कि कुत्ते ने वो अ, गू खा लिया, ऐसा आप जवाब देंगे? आपसे जो पूछा जा रहा है उसका आप जवाब दीजिए ना। आपसे पूछा गया कि भई राम का कोई सबूत मिला है क्या भारत में? आपको बर्थडे मनाना होता है तो आप अपना मनाते हैं या पड़ोसी का मनाते हैं?
अगर सर राम काल अ, काल्पनिक होता तो उसके रामनवमी नहीं मनाते, मंदिर नहीं बन रहा होता, कोर्ट के आदेश है, बन रहा है।
हुँ, कौन से कौन से कैलेंडर से मनाते हैं? कौन से कैलेंडर से रामनवमी मनाते हैं वैसे? हुँ।
अब वो उतना ये नहीं पर म, मनाते तो है ना।
नहीं मनाते हैं तो कैलेंडर आपको पता होगा ना, मुस्लिम तो अपना हिजरी कैलेंडर से अपना देखता है, उसका इधर-उधर भागते रहता है, ईद-वीद वो अपने कैलेंडर से मनाता है, भारत के तो कैलेंडर से आपके कैलेंडर से तो नहीं मनाता है अपना पर्व। ईसाई भी तो आपके कैलेंडर से नहीं मनाता है, आप कौन से कैलेंडर से मनाते हैं? हुँ।
तो यही अपना कैलेंडर अपना जो चा, चालू रहता है वो क्या बोलते हो मतलब
कौन-सा कैलेंडर है आपका?
आप तो इंग्लिश कैलेंडर से ही मनाते हैं ना। क्या क्या नाम है मुझे तो वो याद नहीं, मतलब क्या बोलते हैं इसको।
बोलिए, आप जो हैं रामनवमी कौन से कैलेंडर से मनाते हैं?
अब वो नहीं, जब आते हैं तो प- पता है कि ये तारीख को मनाते हैं है करके, तो वो उस हिसाब से मनाते हैं।
नहीं, देखें आप आए थे यहाँ पे ये कहने के लिए कि नास्तिकता बनाने का, आस्तिक कहने का मतलब आप क्या होते हैं? अनपढ़ बनना, गँवार बनना, यही आस्तिकता होती है? हुँ।
नहीं, आस्तिकता अनपढ़ गवार कैसे हो सकते सर?
तो आप यही तो है ना, आपको पता ही नहीं है कि कौन से कैलेंडर यहाँ सब मुस्लिमों को भी पता है कि वो अपना हिजरी कैलेंडर से मनाते हैं अपना पर्व त्योहार। ईसाइयों को पता है कि अपने वो ईसाइयत कैलेंडर से, ग्रेगोरियन कैलेंडर से मनाते हैं। आप कौन से कैलेंडर से अपना पर्व त्योहार मनाते हैं, यही आपको नहीं पता है। तो इसको अनपढ़ गँवार ही तो कहा जाएगा ना कि आप चाहते हैं कि सब अनपढ़ गँवार बन के रहें, अपना धर्म, संस्कृति, कल्चर कुछ ना जाने, बस आप आप ब्राह्मण हैं? बोलिए।
नहीं, ब्राह्मण नहीं हूँ मैं। नहीं,
क्या हैं आप? क्या हैं?
मैं हिंदू हूँ।
हिंदू में क्या है? हिंदू तो वर्ण व्यवस्था होती है ना, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र जातियाँ होती हैं। कौन किसमें आते हैं आप?
हाँ हाँ, ओबीसी ओबीसी।
ओबीसी में आते हैं। तो ओबीसी में क्यों आते हैं भाई? हिंदू हैं तो ओबीसी में क्यों आते हैं? अदर बैकवर्ड क्लास अब बैकवर्ड क्यों हो गए हैं? हिंदू हैं तो सबको बराबर होना चाहिए ना, आपके ईश्वर ने आपको बैकवर्ड बना के भेज दिया क्या? हुँ।
नहीं सर, हिंदू में तो कोई अपने को लाभ मतलब कोई देता नहीं ना, तो फिर तो ओबीसी यही लि- कायदे से ही अधिकार चाहिए तो अपने को ओबीसी इसी हिसाब से लेना पड़ेगा ना।
अरे तो लेना पड़ेगा लेकिन आपको कुछ पता ही नहीं है कि आप कैसे पिछड़ा बन गए हैं। आप जो हैं ई- ईश्वर आप पर कृपा नहीं बरसाया क्या? आपके जो कह रहे हैं कि हिंदू हिंदू में ईश्वर किसको धन-धान्य से खुश रखता है भाई? किस पर कृपा बरसाता है? किसको ऊँचा बना के रखता है भाई? ईश्वर तो आपके यहाँ अवतार लिया था हम सुने थे। राम काहे लिए जन्म लिए थे वैसे? हुँ।
अब वो राम,
राम का जन्म काहे लिए हुआ था?
कि मतलब अ, लोगों का अ, अच्छा हो जाए, राम राज्य आए।
कौन कौन कह दिया कि राम का जन्म इसीलिए हुआ था कि राम राज आ जाए?
तो अ, सर अगर हुआ नहीं था तो कैसा आता ये राम राज्य? हाँ, ये लोग इतने ही क्यों करते हैं?
अरे तो यही अच्छा अ, कैसे आपको राम के बारे में कैसे पता चला आपके बारे आपको?
राम के बारे में अ, अपने
आपकी साउंड काहे कट रही है?
हाँ। अ, नहीं साउंड कट रही है।
हुँ, आपकी साउंड कट रही है।
Hello, hello.
हाँ। हाँ, अब ठीक है। राम का पता आपको, आपके लोगों को, भारत के लोगों को कैसे पता चला? राम कहाँ से आए हैं?
सर उतना पता नहीं पर जैसे राम-राम लेते हैं मतलब कुछ तो भी होगा ना। र- अ अ, कि क्या बोलते हैं वो अ राम नाम सत्य है जो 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 भी शब्द है हाँ, मतलब कुछ होगा सत्य तभी तो।
हुँ। हुँ, बोलिए। अरे तो राम नाम राम नाम सत्य है। सुनिए, आप केवल कितना पढ़ाई किए हैं आप?
अ, जी मैं 10वीं तक पढ़ा हूँ।
10वीं तक पढ़े हैं, उम्र कितनी है आपकी?
अ, मेरी उम्र? अभी 28 है, 28 28 28।
हुँ, ऐज कितनी है? अच्छा 28 साल है। पढ़ा पढ़ाई ज़्यादा नहीं किए हैं, यही ना?
हाँ, हाँ, हाँ।
लेकिन आपको इस बात का बहुत अ, द- दिक्कत है, दुःख है, दर्द है कि कोई पढ़-लिख के जानकारी ना ले ले अपने धर्म का। मुसलमान नमाज़ पढ़ता है, देखे हैं ना उसको? नमाज़ पढ़ता है, अरबी-फ़ारसी में पता नहीं क्या-क्या पढ़ के चला आता है।
हाँ। हाँ।
आपको मंत्र-वंत्र याद है अपने धर्म का?
हाँ। अ, नहीं, नहीं।
नहीं है, उसके यहाँ तो जो अनपढ़ होता है, जो मज़दूरी करता है, जो पंचर बनाता है, वो भी अरबी-फ़ारसी में जाके अ, पढ़ाता है अरबी में नमाज़।
मैं उतना ये नहीं बस पर
आप तो 10वीं तक पढ़े हैं, फिर भी आपको अपना मंत्र नहीं है, तो आप चाहते हैं कि पूरे भारत का जितना समाज है बहुसंख्यक, सब अनपढ़ बन के रहे, पढ़ाई-लिखाई नहीं करे, ये सब सच्चाई नहीं जाने अपने धर्म ग्रंथ की। हुँ?
सर ये सच्चाई तो, तो मिलावट है ना सर ये। हाँ।
कौन मिलावट कर दिया है भाई? आप अनपढ़ हैं अ, मिलावट कोई और कर दिया? आप तो अनपढ़ हैं ना?
नहीं पर सर हमारे ध- धर्म ग्रंथों में मतलब
आप अनपढ़ हैं ना, आप मिलावट किए हैं? मिलावट आप किए हैं, आप सीधे-सीधे बताइए कि मिलावट आप किए हैं?
नहीं, मैंने नहीं किया।
आप नहीं किए, कौन किया है मिलावट?
कोई हिंदू विरोधी। मु- मुगल अंग्रेजों ने।
अरे हिंदू विरोधी क- मिलावट करेगा, एक बात बताइए आपका पड़ोसी जो है, आपने एक किताब लिखी, ठीक है? और वो किताब लिख के आपने पूरे आपके जैसे आपके पूरे बिरादरी में वो किताब पढ़ी है, आप उसी चीज़ को पालन कर रहे हैं।
हाँ। हुँ।
अब विदेश से एक आदमी आया, उसको आपकी भाषा आती नहीं है, ठीक है?
हाँ। हुँ।
उसने क्या किया अ, उसने अपनी एक किताब अपने भाषा में लिख ली, ठीक है?
हुँ। हुँ।
और उसने क्या किया आपकी कित- आपकी बातों को सही से नहीं समझा, अपने भाषा में उसने कुछ-कुछ अलग लिख लिया। तो मिलावट आपकी किताब में करेगा या वो जो लोई- लिखेगा उसमें करेगा?
हाँ, जो लिख रहा है उस उ- वही समझो ना जिस जिसके हाथ
बताइए। उसमें करेगा। वो अपनी भाषा में जिस तरह से लिख रहा है उसमें मिलावट हो गई ना, क्योंकि वो आपकी बात को नहीं समझा, उसने गलती की।
हाँ। हाँ।
तो आपकी किताब में कभी मिलावट नहीं होगी। भारत के कॉन्स्टिट्यूशन में मिलावट हो जाती है। पूरे दुनिया में अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूशन है, लेकिन भारत में जब कोई संविधान संशोधन होता है तो यहीं के लोग उसको संशोधित करके पारित करते हैं। विदेशी आके मिलावट कर देता है? नहीं, यहाँ के लोग उसको उसमें संशोधन करते हैं, उसमें लिखते हैं, जो कुछ भी करते हैं, यहाँ के जो पुजारी होते हैं वही काम करते हैं।
हम्म,
ये बताइए आप तो खेती-किसानी करते होंगे? गाय दूध पालते होंगे?
हाँ।
पशुपालन करते होंगे, करते हैं ना?
हाँ, हाँ।
करते हैं ना? ये बताइए आपने मिलावट की है उसमें? अपने पशु में मिलावट कर दी? आप जो काम करते थे, खेती करते थे, उसमें मिलावट कर दिए कभी? हुँ?
अ, नहीं, नहीं, नहीं।
नहीं किए। मतलब आपका जो काम दिया है आपके धर्म में कि खेती-किसानी करना, पशुपालन करना, उसमें आपने कोई मिलावट नहीं की। अच्छा, जिसको आपने अछूत बना दिया, क्या उसने मिलावट कर दी?
नहीं। अ, नहीं, नहीं, नहीं उसने तो नहीं, वो वो कैसे कर सकता है?
उसने नहीं की। जो क्षत्रिय था, जो क्षत्रिय का काम था लड़ाई धंधा, लड़ाई-वड़ाई करना, क्या उसने मिलावट कर दी अपने लड़ने के काम में?
नहीं।
नहीं की। जो व्यापार करता था उसने में अ, मिलावट कर दी?
नहीं, वो भी नहीं कर सकता ना।
नहीं की। यानी कि जितने जो आपके 4 वर्ण थे, चारों में से 3 वर्ण अपना काम ठीक-ठीक करते रहे। बस एक चौथा जो सबसे दलिद्दर प्राणी था जिसने ठेका लिया पढ़ने-लिखने का, वो आपको पट्टी पढ़ा रहा है कि उसने अपना काम सही से नहीं किया।
हाँ।
एक ही काम लिया था पढ़ने-लिखने का, यही काम लिया था ना उसने? ठेका लिया था कि पढ़ाई-लिखाई हम करेंगे और उसने अपना काम सही नहीं किया, परेशान आप हो रहे हैं।
हाँ। हाँ।
एक भ्रष्टाचारी का जिसने भ्रष्टाचार किया है, उसके लिए आप काहे परेशान हो रहे हैं? अरे उसने अपना काम जो लिया था, वो काम अपना ठीक से किया कि नहीं किया, वो जो भी कह रहा है उसकी गलती है ना। आपने किया नहीं, वैश्य ने किया नहीं, क्षत्रिय ने किया नहीं, अंत्यज लोगों ने किया नहीं, तो आप काहे परेशान हैं? जो भ्रष्टाचार किया है उसका साथ देंगे आप? भ्रष्टाचारियों का साथ देंगे आप? हुँ?
नहीं सर, फिर भी आप कैसा मतलब हिंदू
तो नहीं तो आप भ्रष्टाचारी काहे बन रहे हैं? एक भ्रष्टाचारी का जिसने अपना काम ठीक से नहीं किया, जिसने ठेका लिया था कि हमारा यही एक काम है कि हम लिखेंगे, आपने उसने किताब में लिखा है।
पर
आपके एक भी पूर्वज आज तक नहीं पढ़ाई कर पाए, वैश्य ने नहीं पढ़ाई किया और क्षत्रिय लोग भी उनको उतना ए- आज तक एक किताब नहीं लिख पाए थे धर्म ग्रंथ का ना अनुवाद किए। क्यों? क्योंकि इन तीनों में से किसी को लिखने-पढ़ने का लिखने का अधिकार नहीं था। क्षत्रिय और वैश्य को पढ़ पढ़ तो सकते थे, ब्राह्मण पढ़ा देगा, लेकिन लिखेगा सिर्फ़ ब्राह्मण ही। तो जिसने ठेका लिया था, अब उसने क्या लिखा, क्या नहीं लिखा, तो उस और आपको तो ठेका दिया नहीं था। तो अगर उसने भ्रष्टाचार किया है, अपने काम को सही से नहीं किया है, इसको भ्रष्टाचार कहते हैं, मिलावट नहीं कहते हैं। इसको कहते हैं ये व्यक्ति ने अपना काम ठीक से नहीं किया, इसने घोटाला कर दिया अपने काम में। आप उसके घोटाले को बचाने के लिए अ, रोंदू रोना रो रहे हैं। खुल के कहिए कि इसने भ्रष्टाचार किया है हमारी संस्कृति के साथ। सही टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल कीजिए। आप ठेका मत लीजिए किसी चीज़ का। उसने क्या लिखा है यहाँ पे Manusmriti चैप्टर 3 का 152 श्लोक में लिखा उसने, वैद्य मंदिर का पुजारी, क्या लिखा है? वैद्य, वैद्य मतलब क्या होता है?
अ, डॉ- डॉक्टर इलाज कर मतलब वही अपने भाषा में जो बोलते हैं अभी, है ना?
हाँ, जो डॉक्टर होता है वो।
हम्म।
और वैद्य के बाद से मंदिर का पुजारी, समझ रहे हैं ना? जो मंदिर का पुजारी है वो।
हाँ।
आगे नीचे क्या लिखा है? एक बार भी मांस बेचने वाला, यानी जो कोई भी अगर मांस बेचता है और व्यापार कर्म से जीने वाला और जो कोई भी व्यापार करता है, जैसे आप खेती गृहस्थी करते हैं, तो उसमें से कुछ सामान जब ज़्यादा होगा तो बेच भी देंगे, तो आप इन ब्राह्मणों को हव्य तथा कव्य में भोजन न करावें। तो इन ऐसे लोगों को जो चिकित्सक हो, जो मंदिर का पुजारी हो, उनको हव्य, हव्य मतलब यज्ञ हवन कराते हो, कव्य मतलब श्राद्ध, कभी भी उनको आपको खाना नहीं खिलाना है।
हम्म।
ये आपका धर्म ग्रंथ कह रहा है। और आप उसके घोटाले को जो उसने अपना काम सही से नहीं किया, उसको बचाने के लिए आप रोंदू रोना रो रहे हैं। धर्म बचाने का ठेका आपका था? आप तो अनपढ़ थे, गँवार थे, आज तक आपको पता भी नहीं है कि क्या है, क्या नहीं है। वो कह रहा है कि मंदिर के पुजारी को आपको खाना तक नहीं खिलाना है, उसको बुलाना तक नहीं है, आप मंदिर का जाकर घंटा बजा रहे हैं। ये बताइए वैद्य चिकित्सक जो है चिकित्सक जो है उसको आप खाना नहीं खिलाते हैं अपने घर में? बोलिए।
हाँ खिला खिल, खिलाते हैं ना।
खिलाते हैं ना? तो आप ब्राह्मण धर्म के हैं कहाँ पे?
हाँ।
हैं ही नहीं उसके धर्म के। उसका धर्म ग्रंथ जो उसने लिखा है उसमें ना तो आप वैद्य को खिला सकते हैं, ना मंदिर के पुजारी को खिला सकते हैं। तो जब उनको खिला नहीं सकते, व्यापार करने वाले को नहीं खिला सकते, मांस जो बेच रहा है उसको नहीं खिला सकते, फिर आपका धर्म कहाँ है? ज़बरदस्ती आप जो हैं किसी के भ्रष्टाचार को आप अपना धर्म बना के बैठे हुए हैं। आपको नहीं लगता? अब आप मैं बताता हूँ आपको, आप आए थे ये कहने के लिए ना कि आप क्यों नास्तिक बनाना चाहते हैं। दरअसल आपके कहने का मतलब ये था कि क्या आप चाहते हैं कि लोग पढ़-लिख के अ, सही से अपने कल्चर को जानें या आप ही की तरह सब लोग अनपढ़ रहें जो धर्म ही नहीं जाने?
एक बार भी ब्राह्मण ने आके आपको कभी डिफेंड किया कि हमारे ओबीसी भाइयों, हमारे एससी एसटी भाइयों एक हो जाओ और आज तक आपके यहाँ जो नौकरी नहीं मिलती थी, आपके बच्चों को जो पढ़ाई नहीं होती है यूनिवर्सिटी में, जो आपकी फ़ी वगैरह है, वो कम करा दी जाए, फ्री करा दिया जाए, फ्री एजुकेशन क्योंकि हज़ार सालों तक आपको शिक्षा नहीं दी गई है। आप लोगों को सामाजिक रूप से नीचा कहा गया है, तो हम शर्मिंदा हैं। आज से आप सबको हम सब एक होके आंदोलन करेंगे। हम इसकी डिमांड करेंगे कि आप लोगों को ये सारे हक हकूक मिल जाए। ऐसा एक भी ब्राह्मण ने आपके लिए आवाज़ उठाई है? आपके हक अधिकार के लिए? बोलिए।
वो तो म- याद याद नहीं है, ऐसा समझ में तो नहीं आया कि आ, उठाई होंगी करके। दिखा तो नहीं ऐसा।
नहीं समझ में आया। अच्छा चलिए, एक भी ब्राह्मण ने आपके लिए ऐसा कोई समाज में आंदोलन उठाया है कि जितने आप ओबीसी हैं ना, कि सारे ओबीसी जो हैं, उनके बच्चों को फ्री एजुकेशन दिया जाए क्योंकि इतिहास में इनके बच्चे कोई धर्म ग्रंथ नहीं लिखे, क्योंकि पढ़ाई-लिखाई का तो ठेका हमने ले रखा था।
हम्म।
तो हम इनके लिए फ्री एजुकेशन कर देते हैं, इनके बच्चों को नौकरी मिले इसीलिए हम ब्राह्मण क्या करेंगे आज के बाद से सारा सीट ओबीसी को दे देंगे या हम जो है इनकी जनसंख्या के हिसाब से 80-90% सीट दे देंगे, 70% सीट दे देंगे। ऐसा कोई आंदोलन खड़ा किया ब्राह्मणों ने आपके लिए?
नहीं, ऐसा तो नहीं किया।
नहीं किया, लेकिन आप उसका घोटाला कि उसने कह रखा है कि हम ही पढ़ाई-लिखाई करेंगे और उसने क्या लिखा, क्या पढ़ा, क्या घोटाला किया, आप ज़रूर कूद गए उसको बचाने के लिए, हैं? कि मिलावट है, मिलावट है। आप काहे कूद के जा रहे हैं उसके उसके घोटाले को बचाने के लिए, उसके भ्रष्टाचार को बचाने के लिए? उसने अपना काम सही से नहीं किया। आज ज़बरदस्ती इधर-उधर कर रहा है। एक कंपनी में 4 लोग हों, चारों को 4 काम सौंप दिया जाए, मालिक ही काम सौंपे और मालिक अपना ही काम ठीक से ना करे, घोटाला कर दे और जब जाँच हुआ पता चले तो लगे रोने, अरे किसी दूसरे ने ना मेरे काम में ना कुछ गड़बड़ कर दी थी, ये कर दी थी। तो बाकी के जो 3 लोग थे, वो तीनों जो है अपने मालिक को बचाना शुरू कर देंगे कि भाई देखो आप आप पक्का किसी दूसरे ने कर दी है, दूसरे ने कर दी है। अरे आप क्यों बचाएँगे? उसका काम था, अपना काम वो नहीं किया ठीक से, आप क्यों बचा रहे हैं? कहिए कि तू घोटालेबाज है, तूने अपना काम सही से नहीं किया है। आपको घोटालेबाजों को, आपको भ्रष्टाचारियों को भ्रष्टाचारी कहने में शर्म आती है? कूद गए बचाने के लिए, मिलावट है, मिलावट है, कोई और कर दिया। अरे कोई और कौन करेगा? ठेका वो लिया था, कोई और कर दिया। आपको ठेका दिया जाए कि आप आपकी शादी हो गई, आपकी बीवी का ठेका आपके पास है, कल को रोने लगोगे? कोई और आके वो कर दिया, उसको दिक्कत कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। अरे आपको ठेका मिला है, आप उसको सँभालोगे ना। तो जिसका जो ठेका है, जिसका जो काम है, वो खुद करेगा। आप कौन होते हो ज़बरदस्ती रोने गाने वाले, दूसरे के ठेका का? मेरी बात समझ में आई आपको?
हाँ, स- समझ तो रहा हूँ सर।
आई कि नहीं आई?
हाँ, समझ रहा हूँ।
हुँ, समझ आई ना?
हुँ।
अब बताइए कि आपने खेती गृहस्थी में जब वो आप- आपको जो ठेका दिया था, जब एक बार भी आपको बचाने नहीं आया, आपके लिए एक काम कहने नहीं आया और आप कूद के जा रहे हो, इसका मतलब ये है कि ऐसा कोई भी आपका धर्म नहीं था।
हुँ।
पूरे वेद में कहीं कोई गणेश जैसा शब्द नहीं है, गज जैसा कोई शब्द नहीं है।
हुँ, हुँ।
हाथी जानता नहीं है वो। इंडस वैली सिविलाइज़ेशन में मिल रही है, बुद्धिस्ट के स्तूपों पे ये सारी चीज़ें मिल रही हैं। इसका मतलब कि आपका कल्चर आपको पता ही नहीं है। आप अपने कल्चर को जानिए, समझिए। आप क्या कीजिए कि यहाँ पे ना जितनी भी डिबेट्स होती हैं यहाँ पे जितनी वीडियो बनती है, उनको एक बार देखिए, सुनिए, ठीक है?
हुँ।
और आप इसको समझिए, अगर कुछ कन्फ्यूज़न होता है आपको आगे कि ये चीज़ हमको नहीं समझ में आ रही है, आप आगे जुड़ के ज़रूर पूछ लीजिएगा, ठीक है?
हाँ, ब- ठीक आप तो बरोबर कह रहे हैं।
हाँ जी।
हाँ, बरोबर तो कह रहे हैं सर, फिर भी मतलब कोई अपन के मा- मानते नहीं ना। अ अ, मतलब कैसे समझेंगे, अब इतने सालों से चलता आ रहा है।
हुँ।
हाँ, इन अ,
नहीं, कुछ कितने साल से चलता आ रहा है कितने साल से चलता आ रहा है? अंग्रेज़ आए हैं तो अदालतें खड़ी की, अंग्रेज़ों ने अदालत खड़ी की थी, ये तो बात आपको पता होगी।
हाँ, स- वो तो सब समझ में ही आता है वो बात।
ठीक है।
हाँ।
उसके तो अंग्रेज़ ने अदालत खड़ा की तो उन्होंने क्या नियम बनाया कि अब एडवोकेट्स जो हैं, वो जो एक्सपर्ट्स होंगे, वो लोग इन दोनों की बातों को न्यायालय में रखेंगे, यही कहा ना?
हाँ, हाँ।
ठीक है, मान लेते हैं कि कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको अपनी बात भी रखने नहीं आता, वो निर्दोष है, लेकिन उसको अपनी बात ही रखने नहीं आता है। अ, कोई जो है बड़ा धूर्त है, दुष्ट है, वो बोलने में बड़ा एक्सपर्ट है, तो तब तो जहाँ पे न्या- न्यायालय जो है जिस जाति का होगा और आप जाइएगा आपको नहीं बोलने आता है और दूसरा एक्सपर्ट है उसी के जाति का वहाँ बैठा है तो फैसला तो उसके पक्ष में दे देगा।
हुँ।
देगा कि नहीं देगा?
हाँ।
दे देगा ना?
हाँ।
तो पहले तो यही होता था ना?
हाँ।
होता था कि नहीं होता था?
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
आपने एक भी एक भी ब्राह्मण को आपने कभी सुना है कि उसको फांसी हुई हो अंग्रेज़ों के आने से पहले, उसको सज़ा हुई हो?
उम, नहीं, सिर्फ़ मैंने सुना था कि कौन कौन था नंद कुमार करके वो नहीं क्या? कि उसको ही कुछ हुआ था फांसी 1800 में, ऐसा हुआ था ना?
हुँ। हाँ, 1800 में 1800 में आपने सुना ना?
पहले हाँ।
1800 में।
हाँ, हाँ।
आ- आप जो हैं हाँ, तो तभी इतना बवाला हुआ क्योंकि उनको इसलिए फांसी नहीं होती है, क्योंकि उन्होंने इसका रिज़र्वेशन ले रखा है।
तभी एक हो गए थे सब।
बताइए आप जिस धर्म को आप दरअसल ब्राह्मणवाद को बचाने के लिए आप धर्म थोड़े बचाने आए हैं, नास्तिक-आस्तिक थोड़े के लिए आए हैं। आप ब्राह्मणों के रिज़र्वेशन बचाने आए हैं। मैं दिखाता हूँ उनका एक्चुअल में रिज़र्वेशन क्या है। उनका रिज़र्वेशन एक बार आप ध्यान से देख लेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि आप धर्म बचाने नहीं आए हैं। आप रिज़र्वेशन आपको तो यहाँ पे जितनी बातें होती है भारतीय कल्चर को बचाने की होती है। लेकिन ब्राह्मणवाद जो है वो कल्चर बचाने की नहीं बात कहता। वो बात कहता है कि अपने ब्राह्मणवाद को ये देखिए Manusmriti के चैप्टर 8 है। चैप्टर 8 का 379 नंबर श्लोक है। इसको पढ़ सकते हैं हिंदी अनुवाद?
ब्राह्मणों को हाँ उसका का देवी देवी
चलिए मैं मैं पढ़ देता हूँ, आपको पढ़ने में दिक्कत हो रही है तो। यहाँ लिखा है, ब्राह्मण को प्राण दंड होने पर उसका मुंडन करा देना ही उसका प्राण दंड होता है।
हम्म, हाँ।
मतलब किसी ब्राह्मण ने कोई बहुत बड़ी गलती कर दी, ऐसी गलती कर दी कि अब उसको प्राण दंड देना है, उसकी उसको उसकी हत्या अब होनी है, तो उसका प्राण दंड क्या है?
ए, ये सर,
तो उसका सिर्फ सर का मुंडन करा दीजिए, चूड़ा कर्म करा दीजिए।
तो तो सर ये कौन सा
चूड़ा कर्म समझते हैं ना? मुंडन करा देना।
ये कौन सा न्याय हो गया? मतलब अभी किसी का तुम हत्या कर दो, अपराध रेप कर दो, तो मतलब ये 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 हो गया, मुंडन कराने से होता है क्या?
हाँ, तो ये यही ब्राह्मणों का रिजर्वेशन है उनके धर्म ग्रंथ में, जिसको आप बचाने के लिए धर्म समझ रहे हैं, वो आप अपना धर्म थोड़े पालन कर रहे हैं। आप ब्राह्मणों का जो आरक्षण उन्होंने ले रखा है कि वो चाहें जो कुकर्म कर दें, उनको कभी कुछ होगा ही नहीं। और सुनिए आगे, आगे भी तो सुनिए। तथा अन्य वर्णों क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र का प्राण नाश करना ही प्राण दंड होता है। लेकिन क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र इन तीनों अगर वही काम कर दे, वही पाप कर दें, तो उनका प्राण नाश यानी उनकी हत्या होगी, तभी जाके प्राण दंड होता है। तो देख लीजिए, अब इस भेदभाव को आप बचाने के लिए आप सोच रहे हैं कि आप अपना धर्म बचा रहे हैं। कि धर्म बचा रहे हैं, आस्तिकता नास्तिकता बचा रहे हैं या ब्राह्मणवाद बचाने आए हैं? आपके लिए तो एक बार आया नहीं आगे कि आपके सारे ओबीसी को उनके जनसंख्या प्रतिशत के अनुसार जॉब मिल जाए। आपके जनसंख्या गणना का विरोध किसने किया था? उन सारे जातियों का पता लगाइए कि किन कौन-कौन सी जातियां हैं जो सोशल मीडिया में सबसे ज़्यादा गाली देती हैं रिजर्वेशन आरक्षण को, ओबीसी के कास्ट सेंसस को, ओबीसी के रिजर्वेशन को। आप पता लगाइए, आपको पता चल जाएगा। आपका धर्म नहीं बचा रहे हैं, आप उनकी जो ये रिजर्वेशन आरक्षण है उसको बचाने के लिए आप काम कर रहे हैं। आपका अपना रिजर्वेशन कभी साथ आया नहीं देने के लिए। ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन आया, सुदामा कोटा, नाम सुना है आपने?
हाँ, ईडब्ल्यू सुना, दस परसेंट वाला वो ना।
हाँ, 10% उसमें कितने लोगों की जान गई है जब लागू हुआ तो?
तो उसमें मतलब उनके लोगों की तो नहीं गई होगी ना जब लागू हुआ तो?
नहीं गई। अच्छा ओबीसी का जब रिज़र्वेशन आने वाला था, तब कितने लोगों की जान गई थी?
वो तो बो- बहुत लोगों की जान जाती है। अब पता नहीं पर रिजर्वेशन आंदोलन करते तो कुछ बहुत जन की जाती है ना।
न अब और और सुनिए और सुनिए, बिहार में कर्पूरी ठाकुर जब मुख्यमंत्री थे, उन्होंने पहली बार 19 साढ़े 19% रिज़र्वेशन लेकर आए थे ओबीसी के लिए, तब उनकी सरकार गिरा दी गई थी और नारा लगा था कि अ, किसकी माँ क्या मतलब उनकी माता तक को गाली दी गई थी इतना ऐसे नारे लगाए गए थे। सोच लीजिए, जो मैं नारा बोल भी नहीं सकता ऐसे गंदे-गंदे नारे लगाए गए थे। तो इतिहास ज़रा ठीक से पढ़िए, मंडल कमीशन जब लागू हुआ जिसमें ओबीसी का रिज़र्वेशन आया तो फिर से सरकार गिर गई।
तो
समझ रहे हैं ना? मतलब देश की सरकार गिर जाती है, राज्य की सरकारें गिर जाती हैं जब ओबीसी के हक अधिकार की बात आती है तो। लेकिन ईडब्ल्यूएस रिज़र्वेशन आया, जो सो कॉल्ड जिनकी संख्या मुट्ठी भर है, उनके लिए रिज़र्वेशन आया तो ना किसी की जान गई और ना किसी की सरकार गिरी। सुना आपने कभी?
तो नहीं पर सर ये हो है कौन लोग मतलब इन इन
तो अब अब ये बताइए सुनिए नितिन जीएम, अब एक बात बताइए कि ओबीसी की तो संख्या 50, 60, 65% है ना? बिहार में तो आया तो 63% आया है, 63 से 64 पैसा परसेंट। तो तिरसठ 60% तो कम से कम होगा ना भारत में।
हाँ।
तो 60% जिनकी जनसंख्या है, उसके हक अधिकार की बात आती है, एससी-एसटी जो हैं, उनकी भी संख्या 30% है ही।
हाँ।
90% के करीब एससी, एसटी, ओबीसी हैं ही। अब एक बात बताइए, वो लोग तो हमेशा ओबीसी के साथ खड़े रहते हैं कि भैया आप भी चलो ये रिज़र्वेशन लो, हम तो आपके साथ खड़े हैं। आप अपना हक अधिकार लो, हम आपके साथ खड़े हैं। हमेशा उनके लिए फाइट करते आए हैं। लेकिन आपके हक अधिकार के लिए कितने ब्राह्मण आगे आए हैं भाई कि चलो ओबीसी भाइयों हम आपको हक अधिकार ओबीसी कोटा दिलवाते हैं, जनसंख्या गणना करवाते हैं, आपके जनसंख्या के हिसाब से हक हकूक देते हैं, आपके बच्चों के लिए फ्री एजुकेशन देते हैं। एक भी कोई आया है? बोलिए।
हम्म, नहीं ऐसा तो ऐसा तो दिखाई नहीं पड़ा।
तो हम कैसे तो आप आ- आस्तिकता नास्तिकता में कहाँ फँसे हैं? बोलिए, आपके घर में खाने के लिए, आपके घर में, आपके पड़ोस में आपके लोगों के खाने के लिए 2 रोटी नहीं होगी।
तो सर फिर
बताइए आप 10वीं पढ़ाई च- करके छोड़ दिए, आपकी उम्र भी आपने बताई 28 साल। बताइए आपको जो है कम से कम ग्रेजुएशन तो कर ही लेना चाहिए था। आखिर क्या कारण रहा होगा कि आपको पढ़ाई छोड़नी पड़ गई? कभी सोचा है आपने?
हाँ, का मतलब का, काम की वजह से करना पड़ा घर पर।
काम की वजह से। लेकिन आप जितने जाके देखिए, जितने जो पीएचडी कर रहे हैं, उनके घर में इतने पैसे हैं कि वो बच्चा जो है पहले ग्रेजुएशन कर लेगा, पोस्ट ग्रेजुएशन कर लेगा, एमफिल कर लेगा, पीएचडी कर लेगा, तब भी उसको दिक्कत नहीं है। उनके घर में इतनी पैसे की दिक्कत नहीं है। आपके घर में पैसे की भी दिक्कत है। तो इतनी सारी चीज़ें खामियां हैं आपके अ, अंदर, आपको ये सारी चीज़ें नहीं मिल रही हैं और फिर भी आपको जो चीज़ चाहिए, वो चीज़ आप उसकी डिमांड नहीं कर रहे हैं, उसको सपोर्ट करने वो नहीं आ रहा और उसका ब्राह्मणवाद बचाने आप आ रहे हैं। अभी मैंने आपको एक श्लोक पढ़ाया, तीन सौ थ्री सेवेंटी नाइन, एक और पढ़िए आप जरा, अच्छे से ही इसको अच्छे से ही समझ जाइए। चलिए ये पढ़िए तो 380 और 381।
राजा अ, एक मिनट, थ्री एटी, अच्छा हाँ, रा, अ, रा, राजा समस्त ये वाला ना, रा, राजा समस्त पाप करने वाल, अ, वाले भी ब्राह्मण का वध कभी न करे, किंतु संपूर्ण अ, घर घर के है ना, वही ना, साथ अ, अक्षत शरीर वाले औसत क्या है वो, उस अ, क- कंस में ब्राह्मण को राज्य से निर्वासित कर दे।
हाँ, निर्वासित कर दे। अब देखें ये क्या कहता है। ये कहता है राजा समस्त पाप करने वाले भी ब्राह्मण का वध कभी न करे। मतलब समस्त पाप, आप तो हैं ओबीसी में, मान लेते हैं कि किसी ओबीसी के घर में बहू बेटी को कोई ब्राह्मण छेड़ दिया, कुछ गलत कर दिया, उनके साथ कुछ गलत कर दिया, जमीन छीन ली, भ्रष्टाचार कर दिया, मार कुछ भी कर दिया एक्स वाई जेड, और आपका ये सो कॉल्ड ब्राह्मण राज लागू है, राम राज लागू है, आपका Manusmriti राज लागू है, मनु के नियम लागू हैं, तब आपको न्याय कहाँ से मिलेगा भाई?
हाँ।
आप तो आ गए हैं धर्म बचाने उसका। आप कह रहे थे कि Buddh को कौन मानता है, तो आपका तो ये धर्म रहेगा। Buddh में तो समानता की बात है ना, वो तो सबको बराबर की बात कर रहे थे, लेकिन आपको तो ये वाला धर्म चाहिए। अब इसमें लिखा है कि राजा समस्त पाप करने वाले भी ब्राह्मण का वध कभी ना करें। बिल्किस बानो का रेप हुआ था, हुआ था ना रेप?
हाँ, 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 हाँ,
गर्भवती थी तब भी उसका बलात्कार किया था, जेल भी हुई थी। अब बताइए ऐसा कोई कर्म करे या Manusmriti राज लागू रहे, तब तो उसको क्या उसका कभी कुछ होगा उसका?
हाँ,
बोलिए। ये तो कह रहा है कि समस्त पाप करने के बाद भी कभी वध न करे, और ऊपर लिखा था कि क्षत्रिय वैश्य शूद्र पे तो हो जाएगा, उनको तो प्राणदंड होगा, इसका तो सिर्फ बाल मुड़ाएगा।
हाँ।
यही लिखा था ना ऊपर।
तो मतलब अस- मतलब हाँ, सब सब वही, मतलब असली आरक्षण इनको ही है, छूट है ये करने के काम।
हाँ, अब सही शब्द इस्तेमाल किए हैं कि ये धर्म नहीं, ये ब्राह्मणवादियों का, ब्राह्मण का, ब्राह्मणों का ये आरक्षण है। ये धर्म नहीं है, उनका आरक्षण है। हम लोगों का कल्चर जमीन से निकल रहा है ना। आप जिस गांव में रहते होंगे, जिस कस्बे में रहते होंगे, जिस शहर में रहते होंगे, वहां पता लगाइएगा, खुदाई होगी ना, तो जमीन के नीचे से Buddh बुद्धिस्टों के प्रमाण निकलेंगे, सबूत निकल रहे होंगे।
हाँ। हाँ।
और वो जो निकलेंगे इसका मतलब कि आपके जो पुरखे होंगे ना, आज से 10-20 पीढ़ी, 50 पीढ़ी पहले, वो लोग वहाँ पे बुद्ध की चीज़ें बनाए होंगे तभी ज़मीन से निकल रहा है।
हाँ।
समझ रहे हैं? कभी आपने सुना है कि राम का, कृष्ण का, दुर्गा काली का, इन लोगों का ज़मीन से कोई मूर्ति निकला हो? कभी सुना है कहीं पे भी आपने?
नहीं।
नहीं सुना। जानते हैं क्यों? क्योंकि हमारे पूर्वज कभी बनाते ही नहीं थे। भारत में इतने सारे ट्रेवलर्स आए, फाह्यान, मेगस्थनीज, ह्वेनसांग, 56 से ज़्यादा कोरियन आए, हुँ?
एकच हम्म।
इत्सिंग आए, इन लोगों में से किसी को राम कृष्ण को जानते तक नहीं थे। मुगलिया सल्तनत में मुस्लिम जब था वो इतनी किताब लिखी, बाबरनामा, अकबरनामा, हुमायूं नामा, जहांगीर नामा, शाहजहां नामा, रामकृष्ण का कुछ ज़िक्र ही नहीं मिलता उसमें।
सही सारखं। हाँ।
उसमें नहीं मिलता। क्यों नहीं मिलता? क्योंकि उस समय रामकृष्ण को कोई भारत के लोग जानते ही नहीं थे। समझ रहे हैं मेरी बात को? आज आपको इसीलिए देखें, हम आपको ये नहीं कह रहे हैं कि आप आस्तिक बनो कि नास्तिक, हमारा काम नहीं है। हम कहते हैं आप जानो, पढ़ो लिखो। हज़ार साल से हम लोगों को पढ़ने नहीं दिया गया है ना। पिछले हज़ार साल से हम लोगों को नहीं पढ़ने दिया गया है।
हाँ।
हमारी यूनिवर्सिटी जला दी गई, नालंदा जला दी गई। ये बताइए, नालंदा यूनिवर्सिटी जली, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी जली, तभी से तो ओबीसी, एससी, एसटी अनपढ़ हुए हैं। ब्राह्मण तो तब भी पढ़ रहा था, वो तो लिखा ना अपनी किताब।
हाँ।
हुँ? जब यूनिवर्सिटी जली, अगर यूनिवर्सिटी मुस्लिमों ने जलाई, तो मुसलमानों ने ऐसा तो कोई कानून कभी नहीं पास किया कि एससी, एसटी, ओबीसी नहीं पढ़ेंगे। वो तो इनकी किताब में आया ना, ब्राह्मणों की किताब में आया कि पढ़ाई जो है लिख लिखने का काम, पढ़ाने का काम सिर्फ ब्राह्मण करेगा। ये ये देखिए, आपको चैप्टर टेन है इसी का, उसको आप ध्यान से एक बार देख लेंगे तो आपको सारा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। सिर्फ जानकारी ही बचाव होती है, जितना आप जानकारी लेंगे उतना ही आपको क्लियर। अब ये देखिए, दसवां चैप्टर है Manusmriti का, क्या कहता है? अपने अपने कर्म में तत्पर तीनों ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य वर्ण वाले द्विज वेद को पढ़ें तथा ब्राह्मण उन तीनों वर्णों को पढ़ावे, दूसरे दोनों क्षत्रिय तथा वैश्य वर्ण नहीं पढ़ावे, ऐसा शास्त्रीय नियम है। मतलब क्षत्रिय और वैश्य भी पढ़ा नहीं सकता। पढ़ाएगा कौन? सिर्फ और सिर्फ कौन पढ़ाएगा? सिर्फ और सिर्फ ब्राह्मण ही।
हम्म।
ये रिजर्वेशन हुआ ना ब्राह्मणवाद का, हुआ कि नहीं हुआ?
तो, तो मैं हाँ हाँ।
अब बताइए कि आपको आस्तिकता नास्तिकता बचाने बचा रहे थे या ब्राह्मणवाद बचा रहे थे? आप ही बताइए।
तो आप मैं अ, आप बोल रहे कि ब्राह्मणवादी है ना, जो भी ये जो भी चल रहा है तो अ, ये धर्म नहीं ब्राह्मणवादी है।
हम्म। हाँ बोलिए।
हाँ।
तो मुझे लगा कि क- कैसा कि ह- ह- हमारा जो कल्चर है, हिंदू कल्चर है, हिंदू हिंदुस्तान जो नाम है अ, हमारे देश का, तो ये तो पूरा मतलब आप ऐसे करेंगे तो हम अ, ये हो जाएँगे, भूल जाएँगे। नहीं क्या आप भड़का रहे हैं ऐसा लग, अ, लग, मेरी समझ है।
अच्छा, आपको ऐसा लगा था कि अ, आपको अ, आपके धर्म से भड़काया जा रहा है। लेकिन आपने जो यहाँ डिस्कशन किया, अब आपको क्या लग रहा है कि हम क्या बता रहे थे आपको?
हाँ, आप बोले तो वो ठीक है, कुछ-कुछ बातें बहुत सी समझ में आई, आप बरोबर बोल रहे हैं।
हुँ। अच्छा एक बात बताइए, ये जो यहाँ पे लिखा है कि अपने-अपने कर्म में तत्पर तीनों वर्ण वाले, ठीक है?
हाँ।
में से सिर्फ़ ब्राह्मण पढ़ावे, यही लिखा है ना Manusmriti में? ब्राह्मण ही पढ़ावे। तो ब्राह्मण को जब पढ़ाने की बात Manusmriti में मनु ने जब ये नियम बना रखा था, तो ब्राह्मणों ने पिछले हज़ार साल में एससी, एसटी, ओबीसी को पढ़ाया क्यों नहीं?
हुँ।
बताइए आप हमें। उसने क्षत्रिय और वैश्य को तो सटा लिया, लेकिन ओबीसी, एससी, एसटी को पढ़ाया क्यों नहीं? हमारे पूर्वज क्यों अशिक्षित थे? बताइए।
पढ़ने नहीं दिए इसलिए शिक्षित यही हो गया ना।
तो उसको तो इसकी किताब में लिखा है कि कहीं लिखा है उसने कि शूद्र को पढ़ाना है? बोलिए।
तो वो न, अच्छा वो तो नहीं प, प, पढ़ा तो नहीं और वो भी फेमस है ढो, ढोल गवार शूद्र पशु नारी ताड़न के अधिकारी।
हाँ, वो नहीं, वो तो है ही है, लेकिन हम एक बात पूछ रहे हैं, ये बताइए पूजा-पाठ तो आप खूब किए, आपका ईश्वर कभी आपसे मिलने आया कि भई हम आपको कोई किताब दे देते हैं, तुम आज से पढ़ाई-लिखाई करना?
अ, बाल।
मुस्लिमों के लिए तो अल्लाह दे गया, ईसाइयत के लिए वो दे गया अ, जीसस दे गए। आपके लिए कोई आया? ब्राह्मणों के लिए तो चलो मनु दे गए, उनके जो देवी-देवता जो भी उसका दे गया, उसके लिए कर गया, उसके लिए। आपकी भलाई के लिए तो कोई ईश्वर भी नहीं आया। आपके लिए भी तो कोई आता ना, पूरे ओबीसी, एससी, एसटी समाज के लिए भी तो कोई आता, कोई ईश्वर आ जाता, वो आके किताब दे जाता कि चलो वो सब नहीं अधिकार दे रहा है, हम अधिकार दे रहे हैं, तुम पढ़ना लिखना यहाँ पे ये करना, कुछ तो देता। बोलिए। देता कि नहीं देता? कोई ईश्वर अवतार लेता कि नहीं आता?
हाँ, ऐसा हाँ।
आया कोई ईश्वर?
नहीं आया तो नहीं, सिर्फ टीवी में देखा।
नहीं आया ना। टीवी में देखा, टीवी में आपने देखा, वो भी उसका डायरेक्टर, उसके फाइनेंसर, वो सारी मीडिया उन लोगों की है। हम पूछ रहे हैं कि जब कोई ईश्वर हमारे पास नहीं आया हमारे हक अधिकार की मानने के लिए, तो हमारा ईश्वर कहाँ हुआ? हमारा कहाँ हुआ? आपके दुख दर्द में आपको अगर कोई पूछे ही ना, आपका कोई रिश्तेदार ना पूछे, आपके गाँव-जवार वाले नहीं पूछे, आपके दोस्त सगे-संबंधी नहीं पूछे, जब भी आप बीमार पड़े, आप कुछ भी पड़े, आपको कोई पूछे ही ना, तो वो रिश्ता चल पाएगा?
बोलिए।
न- नहीं।
नहीं चल पाता ना। आप कैसे उस ईश्वर की पूजा की बात आप हमसे कह रहे थे कि आप क्यों नास्तिक बोल रहे हैं, हम लोगों को ये होना चाहिए, हम लोगों को वो होना चाहिए, आप क्यों ऐसा बोल रहे थे? हुँ? जो ईश्वर हम हज़ार साल से अनपढ़ थे, हमारी यूनिवर्सिटी जला दी गई, तब उसके मन में एक बार नहीं हुआ कि आके चलें और हमें क्या कहानी पढ़ाई गई थी?
मतलब
हमें यही कहानी पढ़ाई गई थी ना कि एक हाथी को एक मगरमच्छ गया पकड़ने तो ईश्वर अवतार लेके आ गए बचाने के लिए। एक कछुआ जो है आके नीचे पहाड़ के नीचे पहाड़ को रोक लिया, मंथन हो रहा था तो ईश्वर आ गए थे अवतार लेने के लिए। कंस जो है वो कर दिया था, आतंक मचा दिया था तो कृष्ण आ गए थे अवतार लेने के लिए। राम जो है रावण के आतंक को मारने के लिए आ गए थे अवतार लेने। अरे भाई सबके लिए सब करके चले गए, हमारे लिए कब कौन किया? हमारे लिए भी कोई ईश्वर नहीं आया? और जब नहीं आया तो आप किस मुँह से आ गए थे ईश्वर को बचाने के लिए? सोचिए, ईश्वर को बचाने आप किस मुँह से फिर आ गए थे?
सर मतलब मतलब हमारा धर्म एक एक ही है ना, हम हिंदू है इसलिए हमारे देवी देवता है तो इसलिए तो
नहीं, आपका आपका आप हिंदू हैं यह बात आपको किसने बताया है?
हिंदू है मतलब हम हमारे अ, अ, जो है पिताजी, माँ, दादा दादी ये पूजा पाठ करते ही है ना। तो उन्होंने बताया कि हम हिंदू हैं।
कब से नहीं, पूजा-पाठ करते हैं, कब से करते हैं? सवाल सबसे अहम ये है कब से करते हैं?
तो जैसा मुझे याद है कि मेरे दादा वादा।
एक एक व्यक्ति जो है एक व्यक्ति जो है सुनिए पूजा-पाठ ये बताइए, आप भी पूजा-पाठ करने जाते हैं, एक ब्राह्मण क्षत्रिय वैसे भी पूजा-पाठ करने गया, चारों लोग गए। लेकिन एक के पूजा करने से एक का घर भर गया, एक को खूब समाज में उन्नति मिल रही है, खूब समाज में मान-सम्मान मिल रहा है, एक को तो खूब रईसी मिल रही है, ज़मीन हुकूक मिल रहे हैं और उसका पूरा राज्य क- कारोबार उसका आगे बढ़ गया, एक का व्यापार पर व्यापार मिल गया, धनी बन गया और आप भी पूजा-पाठ कर रहे हैं और आपके घर में कुछ आ ही नहीं रहा है, आप गरीब के गरीब हैं, आपको पढ़ाई तक छोड़ देनी पड़ रही है, आपके बच आपके पास पैसा नहीं है कि बच्चों को एजुकेशन दे सके, इतनी ज़मीन नहीं है कि आप भी हेक्टेयर के हेक्टेयर ज़मीन में फसल लहलहा के लोगों को बेच सकें, हुँ? खाने के लाले पड़े हैं, मुश्किल से घर चलता है। तो वही भगवान की पूजा करने से 3 के तो पेट बड़े अच्छे से भरते आए हैं, आप ही के क्यों नहीं भरे भाई?
हाँ, ये तो
अगर ईश्वर है तो? अब वही वाला ईश्वर आपका है तो? वही वाला ईश्वर अगर आपका है तो आपको भी उतना बराबर देना चाहिए था।
ठीक है।
आप में ऐसी कौन-सी कमी रह गई भई? ईश्वर के 4 आँख है क्या? चारों को 4 तरह से देखता है क्या? बोलिए।
वो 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 भी ठीक है, आप बोल रहे हो।
अच्छा ठीक बोल रहा हूँ, बताइए। अब ज़रा सोचिए ईश्वर के लिए, एक माँ के लिए चारों बेटा बराबर होता है ना?
हाँ, तो मतलब वे हाँ, मतलब अपन हाँ।
हुँ?
तो जब चारों बेटा बराबर होता है तो ऐसा अन्याय हम लोगों के साथ काहे किया भाई ईश्वर?
हाँ, वो हाँ,
इसका मतलब कि हमको जो ईश्वर बताया गया है वो सही वाला ईश्वर नहीं है, वो गलत वाला ईश्वर है। वो है ही नहीं दरअसल।
रॉन्ग नंबर रॉन्ग नंबर था।
रॉन्ग नंबर है। अब समझ में आया है, अब सही बात आप इस्तेमाल किए हैं रॉन्ग नंबर। अब बताइए, अब भी कोई कन्फ्यूजन हो तो बताइए फिर।
नहीं, कंफ्यूजन नहीं, आप मतलब इतनी इतनी अच्छी तरह से अ, समझा रहे जैसे अपन अ, मुझे हिंदी में थोड़ा प्रॉब्लम होता है, मैं मराठी वैसे।
अच्छा।
अ, हाँ।
अच्छा जी।
अ, तो मतलब जैसे समझाया गया है मत, जैसे आप टीवी में देख के पोथी पुराने बाबा लोग ये बताते कथावाचक ये नहीं क्या, तो अपन ते अ, सु- सुने नहीं, ऐसा अब अब पढ़ाई तो करते नहीं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हाँ, यही बात यही बात मैं कह रहा हूँ कि आप जितनी पढ़ाई करेंगे, जितनी बातें देखें ज्ञान कहीं से जहाँ से मिल रहा है वहाँ से ले लीजिए।
अ, मतलब एक किताबें नहीं।
आपको कोई भी ये नहीं कह रहा है ना कि भार हम आपके भारत के कल्चर से असली कल्चर से जोड़ने की बात कर रहे हैं। अब आपको मान लीजिए कि ये मूर्ति आपको देखने को मिली, मैं ये शेयर करता हूँ, ये देखिएगा ध्यान से। ये आप जो हैं कोई कहे कि ये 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 मूर्ति आप दे, ये सील देखिए, ये दिख रहा है आपको सील?
हाँ।
अब ये भारत की सबसे पुरानी, देखिए बैकग्राउंड साउंड आ रहा है। ये भारत की सबसे पुरानी एक ऐसी आप कहते हैं शिल्प कला है जिसमें एक फीमेल यहाँ पे हैं और दोनों तरफ से हाथी हैं। दिख रहा है दोनों तरफ हाथी?
हम्म, एक मिनट।
अब ऐसी ही फोटो आपको आजकल बना के फोटोशॉप से ऐसी दिखाई जाएगी कि बीच में एक माताजी बैठी हैं, दोनों तरफ से हाथी, लेकिन उनको कहा जाएगा ये धन की लक्ष्मी है।
हाँ, हाँ, हाँ।
ठीक है? अब आप उनकी पूजा भी करोगे, घर में फोटो लेके आओगे, करोगे ना पूजा? करते हैं ना लक्ष्मी पूजा, दिवाली-वाली के दिन किसी-किसी दिन तो करते हैं। लेकिन सवाल ये है कि आपकी सच्चाई जब आपको ये पता चले कि ये जो आपको दिया गया है, ये तो अभी किसी ने बनाया है, ये तो हमारे इतिहास में सबसे पुराना मिला है, लेकिन वो तो बुद्धिस्ट के स्तूप पे था, Bharhut Stupa पे था, ईसा से भी 200 साल पहले का था, जिस समय जीसस का नहीं जन्म हुआ था, मुहम्मद का नहीं जन्म हुआ था, उन लोगों से भी पहले, ईसा से भी 200 साल पहले के बने हुए हैं। भारत के हमारे पुरखे जो हैं ऐसा बनाए हैं। ये तो हमारे Buddhism की परंपरा थी। जब आपको इस तरह से कुछ चीजें दिखेंगी तब आप क्या कहेंगे? अब कहें, अभी आप शुरू में क्या कहे थे, Buddh को कौन मानता है, लेकिन जब आपको पता चले कि जो चीज पूजा कर रहे हो वो तो Buddhism का ही हिस्सा है, Buddh का ही है, तब आप क्या करेंगे? बोलिए। अब आप कैसे इंकार करेंगे कि एक्चुअल में ये जो चीजें हैं ये किसका है? कैसे इंकार करेंगे बताइए?
ये तो ये तो अपनी है ना।
अपनी है, लेकिन अपनी है तो जिस पे होनी चाहिए किस पे है?
विकृतीकरण किया गया है।
मंदिर पे है या बुद्धिस्ट के स्तूप पे है? अभी बाबरी मस्जिद जो थी, बाबरी मस्जिद को तोड़ के क्या कहा गया कि ये हिंदू मंदिर है, यही कहा गया ना?
हाँ।
क्योंकि क्या कहा गया कि यहाँ पे कुछ अ, मुस्लिम से पहले भी कोई स्ट्रक्चर था, यही कहा गया ना? कुछ तो था मुस्लिम से भी पहले हम लोगों का।
हाँ।
अब आपको जो चीज़ आज परोसी गई है, जब आपको पता चला कि ये जो आपको दिखाया जा रहा है इससे भी पहले ये चीज़ था, लेकिन ये बुद्धिस्ट का था। अब सेम चीज़ वहाँ पे अप्लाई कीजिए, तब आप क्या कहेंगे? बोलिए, तब आप क्या कहेंगे? सोचिए ज़रा, तब आप क्या ऐसा सोचेंगे कि अरे यार ये तो बुद्धिस्ट का है, हमको कोई पकड़ा दिया है ये कह के और हम तो ज़बरदस्ती हमको।
हाँ।
अच्छा, हिंदू शब्द जब किसी धर्म ग्रंथ में है ही नहीं नाम, तो आप अपने को हिंदू फिर किस आधार पे कह रहे थे? और हमारे लोग जो हैं हमको हिंदू क्यों कहलवाएँ, जबकि हमारे भारत में तो नाम होना चाहिए था इस तरह का कुछ।
सर वो सिंधु
हमारे भारत में किसी किताब में तो होना चाहिए, ब्राह्मण को भी तो पता होना चाहिए था कि हिंदू नाम। हुँ?
आ, सर जैसा बताया गया है कि सिं- सिंधु से हिंदू बना, हिंदुस्तान बना, अपने देश का नाम हिंदुस्तान है।
उसको क्यों नहीं पता था?
अब ये कहाँ से हुआ?
तो इसका सबूत होना च- आप बताइए सिंधु से हिंदू बना तो सिंधु नदी का नाम सिंधु कैसे रह गया?
हाँ तो उसको हिंदू।
सिंधु का नाम तो सिंधु है। सिंधु का नाम सिंधु है और उधर के जो लोग रहते थे उनको तो पंजाब और पंजाबी कहा गया, हिंदू तो कभी कहा ही नहीं गया। कहा गया कभी?
हम्म, हाँ आप बोल रहे नहीं।
कभी नहीं कहा गया। नहीं कहा गया। तो आप क्या कीजिए नितिन जी, आप यहाँ पे वीडियोज़ को एक-एक करके देखिए, rationalworld यूट्यूब चैनल को भी आप देखिए, उनकी स्ट्रीम्स को देखिए, जब भी आपको मौका मिले एक-एक करके देखिए। आपको कोई भी डाउट हो, कहीं भी आपको ऐसा लगे ना कि यार इस पॉइंट मुझे नहीं समझ में आया, अब मैं फिर से जुड़ूंगा, फिर से इस पर बात करूंगा, उसको आप एक कॉपी पर नोट कीजिए और फिर बैठ के फेयर डिस्कशन कीजिए। देखिए डिबेट की प्रणाली ना हम भारतीयों की शान है। हमारे भारत के इतिहास में डिबेट्स होती थी, ये परंपरा कायम की है। ये बुद्धा के समय से बुद्ध सबसे बड़े डिबेटी थे। उनके यहाँ इतनी सारी डिबेट्स होती थी। Buddhism की परंपरा, भारत के श्रमण कल्चर की परंपरा है डिबेट करना। जो डिबेट नहीं करता है ना, भागता है ना, वो हमारी परंपरा नहीं, अब्राहमिक रिलीजन के लोग हैं वो। वो अब्राहमिक रिलीजन के हैं जहाँ पे सर तन से जुदा की बात की जाती है। अरे कैसे बात कर दिया ईश्वर पे, अरे इसने इस निंदा कर दी इसने। ये हम लोगों की परंपरा, हमारे यहाँ डिबेट्स होती हैं भाई, खुल के डिबेट्स होती हैं, खुल के चर्चा होती हैं। तो आप नोट्स कीजिए और नोट करके आइए और फिर आप आपसे इस पर बात होगी, ठीक है फिर?
आ, हाँ सर, पर ए, ए, और एक पूछनी थी। आप अ, बोलते हैं कि हाँ तो जो हिं- हिंदुस्तान जो नाम अ, पड़ा है कब से पड़ा सर, ये ये बात पूछनी थी।
अभी कुछ पूछना है? बोलिए, बोलिए, वो भी पूछ लीजिए। देखें, 1973 में एक किताब आई थी, गुलामगिरी।
हम्म, हाँ,
ठीक है? और गुलामगिरी में उसके लेखक पता है कौन थे?
ज्योतिराव फुले।
ज्योतिराव फूले जी थे। तो ज्योतिराव फूले जी ने कभी भी ये नहीं कहा कि उसमें हिंदू शब्द जैसा कभी प्रयोग नहीं किया। हिंदू जैसा कोई शब्द प्रयोग नहीं किया। फिर उनके 2 साल बाद एक और किताब आई आर्य समाज की, 1875 में पहला वर्जन था सत्यार्थ प्रकाश की, मूल शंकर त्रिवेदी उर्फ दयानंद सरस्वती थे। उन्हों उनकी जो मूल प्रति पहली वर्जन थी, उस किताब के बाद से दूसरी वर्जन आई थी 83 में, 1883 में, 1875 में 2 साल बाद लाए। तो 2 साल बाद जब वो किताब लाए थे, तो उन्होंने पहली बार उस किताब में इस बात की चर्चा की थी कि ये जो है अ, हिंदू शब्द जो है, वो सही नाम नहीं है। मैं आपको सबूत दिखाता हूँ। ये आर्य समाज का ये किताब है 1875 का और इसके पेज नंबर 81 पे आप जाएँगे, तो उसमें वो हिंदू की परिभाषा बताते हैं, वो इसको बहिष्कार करते हैं कि हिंदू शब्द तो होना ही नहीं चाहिए।
हाँ
हिंदू शब्द का वो मतलब भी बताते हैं कि हिंदू शब्द का क्या मतलब होता है। ये देखिए ये, ये दिख रहा है आपको?
हाँ।
यहाँ पे क्या कहते हैं वो, इस देश में होए और अन्य देश में न होए, आर्य नाम है श्रेष्ठ का और जो हिंदू नाम इनका रखा है सो मुसलमानों ने ईर्ष्या से रखा है। 1873 में गुलामगिरी में भारतीय समाज के सबसे बड़े समाज सुधारक ज्योतिराव फूले जी ने कभी नहीं हिंदू नाम लिया और 2 साल बाद 1875 में जो किताब आती है, वो भी क्या कह रहे हैं कि जो हमको मु- हिंदू कहने की कोशिश कर रहे हैं, वो मुसलमान कह रहे हैं, ईर्ष्या करते हैं हम लोगों से, सो मुसलमानों ने ईर्ष्या से रखा है। इसका अर्थ है दुष्ट, नीच, कपटी, छली और गुलाम। इससे यह नाम भ्रष्ट है, किंतु आर्यों का नाम हिंदू कभी नहीं रखना चाहिए। समझ गए?
हाँ।
1875 की किताब ये बात कह रही है, यानी हिंदू नाम पिछले 200 सालों के अंदर आया है। उससे पहले हम भारतीय कभी अपने को हिंदू नहीं कहते थे।
अच्छा।
हम अपने को हिंदू कहते हैं, तो हम धर्म ग्रंथों में तो होता ना, तुलसीदास तो 16वीं 17वीं सदी के थे, वो तो कम से कम हिंदू लिखे होते, होते कि नहीं होते?
हाँ हाँ।
लिखे हैं कहीं पे वो हिंदू? वो तो लिख रहे हैं, ढोल गंवार शूद्र पशु नारी सकल ताड़ना के अधिकारी।
नहीं।
हुँ? वो तो सकल ताड़ना के अधिकारी दे रहे हैं।
तो हाँ।
वो कहीं हिंदू ही नहीं प्रयोग कर रहे हैं और उसमें किस उस समय मुस्लिम भी थे भारत में, मुस्लिम को तो नहीं गाली दे रहे हैं, गाली भारत के ही अलग-अलग जातियों को दे रहे हैं, उनको ही नीचा बना रहे हैं। तो हिंदू आज आप अपने को कह रहे हैं, कोई बात नहीं, हम आपको नहीं मना कर रहे हैं। हम तो आपसे सिर्फ़ ये कह रहे हैं कि आपका जो सवाल था कि बुद्ध को कौन मानता है, हम कह रहे हैं कि भारत में पूरे 33 करोड़ देवी-देवता में से सबूत किसका मिला है?
जिसका कोई सबूत ही नहीं है, उसको कोई मान रहा है और जिसका सबूत मिल रहा है उस पर आप बोल रहे हैं कौन मानता है। अरे जो सबूत है वह हमारे पुरखों की निशानी है और पुरखे जो होते हैं ना, विदेशी थोड़े मानेगा पुरखे को। नालायक बेटा होगा वही अपने बाप को नहीं मानता है। समझ रहे हैं?
तो हाँ।
आप लायक बनिए। अपने बाप को भूल जाना, अपने पुरखों को भूल जाना।
तो सर
भारत में जितने मुस्लिम रह रहे हैं, जितने ईसाई रह रहे हैं, जो कन्वर्टेड हैं, जो भारत के मूल निवासी लोग थे, कन्वर्ट हो गए हैं, अगर वो भी अपने बाप को भूल रहे हैं, समन लोगों को भूल रहे हैं, तो वो भी गलती कर रहे हैं। बाप को कभी नहीं भूलना चाहिए। बीच में कोई भी आके हमको ऐना-पैना तैना पकड़ा देगा, लेकिन हमारे बाप जो हैं, जो पुरखे हैं, उनसे कभी गद्दारी नहीं करनी चाहिए। वो हमारी शान हैं और उसी के कारण भारत को विदेश में जाना जाता है। यहाँ के लोग विदेश में जाके क्या कह रहे हैं? भारत के सबसे धनी जो व्यक्ति हैं, उनकी वाइफ विदेश में गई थी तो क्या बोली वो?
Buddh की धरती।
सुना था आपने वो?
Buddh की धरती हाँ, मैं वो देखा था वो नीता अंबानी अंबानी था।
Buddh की धरती से।
हाँ हाँ, ऐसा देखा था।
अब सोचिए आपको अपनी पढ़ाई छोड़ देनी पड़ गई, पैसे के कारण, काम-धंधे के कारण और जो सबसे धनी महिला है, उनको भी पता है कि विदेश में जाके बोलती हैं कि हम Buddh की धरती से आए हैं। यहाँ के बड़े-बड़े जो वज़ीर-ए-आला यहाँ के लोग विदेश में जाके क्या बोल रहे हैं, हम कहाँ से आए हैं?
तो फिर Buddh की धरती से।
तो Buddh की धरती से आए हैं। तो आप बोल रहे थे ना Buddh को कौन मानता है? Buddh को ही सब मानते हैं, वो लोग भी मानते हैं जो ये बात जानते हैं कि भले ही कुछ भी करो लेकिन Buddh का नाम से ही भारत का नाम है। तो ये बात है।
तो सर फिर ये क्यों चल रहा है कि Buddh काल्पनिक है ये वो फिर ये इसमें भी आदमी का दिमाग खराब होता है ना, डाइवर्ट हो जाता है ना अभी कोई कोई चैनल ऐसे एक।
आपने आप देखें, सुनिए, सुनिए नितिन, आपको कोई कुछ भी कह सकता है, आपको कोई कुछ भी कह सकता है, लेकिन जो सबूत हैं, जो एविडेंस हैं, उसको कोई नहीं टाल सकता।
हम्म।
आप दिल्ली म्यूजियम में जाइए, Delhi museum, Delhi national museum देखा है आपने?
नहीं नहीं गया नहीं।
गए नहीं हैं। अपनी आँखों से जाइए और वहाँ हाँ, अपनी आँखों से जाइए वहाँ पे और देख के आइए।
हाँ, अच्छा देखा था कुछ
वहाँ पे इतने सबूत हैं, पूरा एक संग्रहालय बना दिया गया है सबूत दिखाने के लिए। Buddha के एविडेंस दिखाने के लिए पूरे सबूत के सबूत बना दिए गए हैं। इतने सबूत बना दिए गए हैं, इतने रिसर्च कि आप देख के हैरान रह जाएँगे कि आज से 2600 साल पहले किसी व्यक्ति के इतने भी सबूत मिल सकते हैं। आज से 2600 साल पहले ये बताइए, शंकराचार्य जो था 8वीं सदी का शैव मार्ग का जिसको कहा जाता है कि उनके कारण ही फिर से वैदिक धर्म आया, यही कहा जाता है ना शंकराचार्य से। शंकराचार्य का आज तक कोई सबूत मिला?
हाँ हाँ।
सोचिए। शंकराचार्य का आज तक सबूत मिला?
नहीं।
नहीं मिला। कोई बोल रहा था 2200 साल पुराने हैं, कोई बोल रहा था दूसरी सदी के हैं, कोई चौथी, कोई पांचवी, हैं? गिन चुन के लेके उनको आके आठवीं नौवीं सदी में वो भी स्क्रिप्चर के आधार पर स्थापित किए। समझ रहे हैं किसके आधार पर स्थापित किए? स्क्रिप्चर के आधार पर। और यहाँ तो आपके पास सबूतों की इतनी झड़ी है, इतनी झड़ी है, आप बताइए लिखा हुआ प्रमाण है, लिखे हुए प्रमाण हैं, आपके किसी देवी देवता के नहीं सबूत मिले जितना तथागत बुद्ध के मिले। ये देखिए, ये ये देख रहे हैं आप, ये ये सांची का स्तूप है, अलेक्जेंडर कनिंघम खोज किए थे।
हाँ।
एक बार इनको पढ़ेंगे ना आपके दिमाग से सारा भूत उतर जाएगा। ये Samrat Ashok का बैराट Inscription है, ईसा से 250 साल पहले का है। और इस पे ये देखें, पढ़ने आता है तो यहाँ देखिए 3 नंबर पे लिखा है भगवता बुधेन, भगवत बुद्ध। भगवत शब्द आप लोग आज जो भगवत भागवत पुराण और भागवत गीता जो करते हो, इस शब्द भी Buddhism से आपने लिया है, आपका कोई सबूत नहीं मिलेगा। इनके 3 नंबर पे देखिए भगवत बुधेन लिखा है। 2 नंबर देखिए यहाँ पे लिखा है विदिते वे भंते आवतके हमा बुद्धसी धर्मसी संघसी, बुद्धम शरणम गच्छामि धम्मम शरणं गच्छामि संघं शरणम गच्छामि, ये शब्द तक उस समय लिखा हुआ मिलता है। और तो और 4 और 5 में Buddhism की 7 किताबों का जिक्र मिलता है। चौथे नंबर के अंतिम में विनय समुख से विनय पिटक की बात हो रही है। पांचवें नंबर में अलियवसाणी, उसके आगे अनागत भयानी मुनि गाथा, बुद्धा को मुनि कहा जाता था, उनकी गाथा लिखी जा रही थी। मुनय सूते उपतिष्य पै शीने एचा लाघुलो वादे। उसके फिर छठे नंबर में भी यहाँ पे भगवता बुधेन भाषिते आया है।
हाँ।
सोचिए ईसा से 250 साल पहले इतने सारे शब्द आ रहे हैं, बुद्ध के लिखित सबूत आ रहे हैं, क्या आपके लिखित रूप से एक जगह भी कोई राम या कृष्ण का सबूत मिला है? किसी देवी देवता का मिला है? एक सिंगल सबूत कहीं पे, कहीं पे एक लिखित जिससे पता चल जाए कि कोई देवी देवता थे, कोई राजा था जो उनके बारे में लिख रहा था। यहाँ पे तो सारी की सारी चीजें लिखित में मिल रही हैं और उनके बोन्स रिलिक्स पे तो हमने न जाने कितनी स्ट्रीम कर दी। तो आप क्या कीजिए, आप एक-एक करके ना हमारी स्ट्रीम्स देखिए। आपको कोई कह दे रहा है ये प्रॉब्लम नहीं है। दरअसल आप थोड़ी सी कम पढ़ाई किए हैं, पर वो गलत बात नहीं है। गलत बात देखें, आपको कोई गिरा दिया जमीन पे, ये गलत बात नहीं है। गलत बात तब होगी जब आपने उठने के बाद से क्या किया। हमारी सभ्यता संस्कृति छीन ली गई, हमको पढ़ने नहीं दिया गया, और आज जब पढ़ने का मौका है तब भी आप अनपढ़ बने रहेंगे, उनकी ही बातें सुनते रहेंगे जिन्होंने आपकी सभ्यता छीन ली, संसाधन छीन लिए, हक हकूक छीन लिए, उनकी ही बातें अब भी सुन के आप डिसीजन लेंगे, ये गलत होगा।
अब आप क्या कीजिए, सही जगह से सही रिसोर्सेज से पढ़िए, पढ़ नहीं सकते स्ट्रीम्स देखिए, यहाँ की डिबेट्स देखिए, यहाँ की प्रेजेंटेशंस देखिए, और फिर तय कीजिए, फिर आइएगा अगली बार आपको मैं लूँगा, ठीक है? चलें फिर। तो ये आगे बढ़ते हैं हम लोग और यहाँ पे टाइगरमशु परमार जो है लिखते हैं, आपके बैंक अकाउंट में सीधे पैसे डालने हैं, यूट्यूब को कमीशन नहीं देना है, क्या यह पॉसिबल है? आपके जैसा काम तो हम नहीं कर सकते, बस आपको सहयोग कर सकते। नहीं तिग्मांशु परमार जी, ऐसा मैं किसी से भी कोई बैंक अकाउंट में कोई पैसे नहीं लेता मैं, ठीक है? आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप Patreon है, आप buy to coffee buy for me coffee करके भी लिंक है, उस पर भी आप सपोर्ट कर सकते हैं और आप चैनल मेंबर्स भी बन सकते हैं। Patreon पे बनेंगे या बाई कॉफ़ी वाला करेंगे तो उसमें मिनिमम कमीशन देना होता है, तो वो भी आपके लिए ज़्यादा बेहतर ऑप्शन होगा। शुक्रिया आपका। और फिर यहाँ पे नाना साहब खांडेकर जी का सुपर स्टिकर है, शुक्रिया आपका। सत्ता यहाँ लिखते हैं, इससे माई रॉक स्टार, भारत का सच्चा इतिहास तुम्हारा तुम्हारे ऋणी रहेगा फ्यूचर। अच्छा सत्या जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और नाना साहब खंडकर ये लिखते हैं, हाय सर प्लीज सर वो दलिंदर जो वर्ड है रिपीट प्लीज। <laughs> नाना साहब कह रहे हैं दलिंदर वर्ड को रिपीट कीजिए। अच्छा जी, वो ऐसे नहीं आएगा, वो जब आ, जब बातें आएंगी उसमें वो आ जाएगा, आ जाएगा। सत्या जी आगे लिखते हैं, ब्राह्मण की फ्यूचर गीता वर्जन 7.0 में इससे एक राक्षस है <laughs> जिसका वध ब्राह्मण खुद करता है। बहुत बढ़िया जी, क्योंकि सरस्वती इसजे के साथ प्रेम में भाग, अरे भाई ऐसा काम मत कीजिए भाई, ये प्रेम उरेम वाला काम मत कीजिए, ये ये व्यभिचार ये सब छोड़ दीजिए, ये सब रहने दीजिए, इस सब से मुझे दूर ही रखिए। अच्छा, इसके बाद से प्रियंका यहाँ लिखती हैं, इससे सर ये मराठी ओबीसी हैं जो ब्राह्मण से ज़्यादा जातिवादी करते हैं, यहाँ के ओबीसी एससी कम्युनिटी से बहुत हेट करते हैं एंड उन्हें डरा के रखते हैं। ओके, ये आपने बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन दिया है कि इस तरह की बातें हैं, ठीक है। आगे से प्रयास करेंगे हम लोग कि ऐसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप लोग प्रयास कीजिए, यहाँ पे जुड़वाइए, डिस्कशन होगी और उनके भी मन में जो चीज़ें बैठी हैं वो निकलेगी। ब्राह्मणवाद की सबसे बड़ी दिक्कत ये रही है कि उसने हमेशा ही क्षत्रिय के लिए जो राक्षसी प्रवृत्ति उसने बना रखी है, राक्षसी विवाह और ऐसी ऐसी कुछ चीज़ें दे रखी है, लोग समझते हैं ये काम करेंगे तभी हम क्षत्रिय कहलाएंगे और ब्राह्मण के वो पात्र बन जाएंगे, सराहनीय पात्र बन जाएंगे। तो बहुत सारे ओबीसी भाई जो हैं इसमें फंस गए हैं और उनको बाहर निकाला जाएगा। समानता, इक्वालिटी जो कॉन्स्टिट्यूशन की मूल भावना है उस पर हम लोग ले आएंगे सबको। शुक्रिया आपका।
और गिरीश चंद्रा यहाँ लिखते हैं, 16 अप्रैल को अशोका अष्टमी हिंदुओं के पंचांग में त्योहार है। अशोक पेड़ की पूजा करनी है। यूट्यूब पे अशोकाष्टमी व्रत की कथा है, जरूर देखिए एस जे सर। गिरीश चंद्रा जी, 16 अप्रैल जो है अशोका अष्टमी है और उसको मिटाने के लिए हमने आपको स- प्रमाण दिखाया था, सारे सबूत दिखाए थे कि फाह्यान भी रथ यात्रा देखे थे, रथ यात्रा निकलती है और भविष्य पुराण पे लिखता है कि हाँ उस दिन रथ यात्रा निकलती थी, अब अब लोग नहीं निकालते। वो Samrat Ashok की जयंती थी, ये वेरीफाई किया फाह्यान ने। और रथ यात्रा निकलती थी, ये लिखा है कि उस पर बुद्ध होते थे बीच में Samrat Ashok का, और ये 5वीं सदी में भी उसने अपनी आंखों से देखा था। आज की डेट में आप देखिए कैसे उसको मिटा के अगले दिन रामनवमी बना के और राम की मूर्ति घुमाई जाती है। दरअसल Samrat Ashok की है अष्टमी और ये ऐतिहासिक एविडेंस आ चुका है, प्रूफ हो चुका है। तो बहुजनों में ये जागृति आनी चाहिए, आएगी धीरे धीरे। शुक्रिया आपका। और फ्रेशिया यहाँ लिखते हैं, इनकी बातचीत का वीडियो जरूर डालें सर, बहुत सरलता से समझाया आपने, जय भीम। जी शुक्रिया आपका फ्रेशिया जी, बहुत शुक्रिया। राज जेड यहाँ लिखते हैं, Maratha are like Brahmins of Maharashtra. They exploit and dominate the lower caste in the name of religion. They think they are powerful caste. मैं क्या कहता हूँ, उस धर्म में ही प्रॉब्लम है। अगर किसी के हाथ में सत्ता आती है और सत्ता आने के बाद से वो अपने जाति में अच्छा बन जाता है, अगर कुछ गुंडई करने लगते हैं, कुछ जो है दादागिरी पे उतर आते हैं और बाकी दूसरे लोगों को सताने लगते हैं, तो इसका मतलब प्रॉब्लम सत्ता आने में नहीं है, बल्कि जो धर्म पकड़ाया गया है उसमें है। वो धर्म ही उनको सही सद्भावना नहीं दे रहा है, उनको ऐसी चीजें दे रहा है कि वो स- सत्ता मतलब पावर आने पर उसका मिसयूज कर रहे हैं। फिल्में होती हैं ना, आपने देखा होगा स्पाइडरमैन, बैटमैन, जितनी फिल्में बनाई जाती हैं, अक्सर हाँ उसमें आपने देखा होगा कि जो सुपर हीरो होता है अपने पावर का मिसयूज नहीं करता। उसके पास इतनी पावर होती है, चाहे तो उसका मिसयूज कर सकता है लेकिन नहीं करता। मिसयूज हमेशा विलन करते हैं। तो जब भी हम किसी को हीरो दिखाते हैं, उसके पास पावर है, पर अगर वो उसका मिसयूज कर रहा है, वो हीरो नहीं, वो विलन है। ऐसी प्रेरणाएं कैसे आती हैं? तो डायरेक्टर तो बना देगा ध्यान में रख के, वहां तो कोई डायरेक्टर नहीं है ना, वहां धर्म है, यानी वो गलत धर्म उनको गलत प्रेरणाएं दे रहा है। इसीलिए भारत का श्रमण कल्चर को, भारतीय लोगों को आत्मसात करने की जरूरत है, जो उनके पास सत्ता, पावर, हर चीज आने के बाद भी उनको इक्वालिटी भावना, बराबर की भावना जो विकसित कर सके उनके अंदर। तो ये बात है। शुक्रिया आपका।
और जियो दिल से विथ गुरबानी ये लिखते हैं शत श्री अकाल शर आज ऐड कीजिए, धन्यवाद। अच्छा जी, शुक्रिया आपका। और फिर यहाँ पे अर्चना कुलकर्णी लिखती हैं हेड्स ऑफ एसजे सर। जी शुक्रिया आपका अर्चना जी। चलें आगे बढ़ते हैं, देखें आप कोई और डिबेटी हो तो उनको ले लेते हैं। कोई और भाई कोई शीजू हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ। हाँ शीजू, बताएं क्या कहना चाहते हैं।
जय भीम, नमो बुद्धाय सर।
हाँ हाँ, जय भीम नमो बुद्धाय। जी बताइए।
अ, सर मुझे अ, एक क्वेश्चन पूछना था और थोड़ा सा बताना भी था।
हम्म हम्म। अच्छा बोलिए, पूछ लीजिए।
अ, तो सर अ, अ, सर वो उम, मैंने अ, जब से Buddhism को फॉलो किया है ना, तो तब से वो नॉनवेज खाना बंद कर दिया है। तो तो रिलेटिव्स वाले और अ, घर वाले सब बोलते हैं कि अ, ऐसा कुछ नहीं होता है, अ, खाना चाहिए अ, और बोलते हैं कि अ, फिर वो बुद्ध भगवान को भी वो अ, बोलते हैं कि वो भी खाए होंगे, तुमको क्या पता, ऐसा ऐसा मुझे बोलते हैं।
ओके।
तो सर मैं फिर उस अ,
नहीं, नॉनवेज नॉनवेज देखें अशिजू, नॉनवेज आप खा सकती हैं। नॉनवेज अगर आपके मैं ए, एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, Buddhism एक मध्यम मार्ग है। वो कभी आपको ये नहीं कहता है कि आप किसी एनिमल पर दया कीजिए, करुणा कीजिए, बिल्कुल कीजिए, पर वो अलाउ भी किया है एक हद तक, एक लिमिट तक। ये कभी नहीं कहा है कि किसी एक के लिए किसी एक दूसरा जो है वो भी कुर्बान हो जाए। मतलब कोई इंसान है, आप सबको शाकाहारी जबरदस्ती थोप दीजिए सब पे कि तुम सब के सब शाकाहारी हो जाओ, तो आपने एक अपने मन से अपनी चीज तो उस पर अप्लाई कर दी, पर उसका क्या जो नॉनवेज के बिना डेली बेचारे का दिमाग खराब हो रहा है, डेली उसका मतलब उसको लग रहा है कि यार उस पर जबरदस्ती कोई चीजें थोप दी जा रही हैं, उसको किसी चीज के खाने पीने पर रोक लगा दी गई है। तो वो एक लिमिटेड में, इसीलिए Samrat Ashok का जो Inscription है, पहला Inscription है, दूसरा Inscription है, उसको ध्यान से आप देखेंगे उन्होंने क्या कहा, हमारे किचन में सैकड़ों पशु पंछी कटते थे, अब ये दो पंछी और एक पशु पे मैंने रोक दिया है, आगे इसको भी कम करूंगा। उन्होंने उसको डिक्रीज किया, बहुत, मतलब एक लिमिट में खाने की बात की, न कि अत्यधिकता। ये वहां पे बात आई है। जी शिजू।
पर लेकिन सर हम अ, अगर खाएंगे तो अ, मतलब जो अ, जो लोग अ, उ- पशुओं को वो काट कर बेचते हैं तो मतलब हम उसका सपोर्ट करते ऐसा वो मतलब उसका होगा। तो हमको खाना ही नहीं चाहिए ना, तो फिर वो मतलब अ, पशुओं को म- मारेंगे ही नहीं। अ, उम।
नहीं, नहीं, सिजू हमें बैलेंस मध्यम गति क्या होती है? आपको आप इस पर हार्ड हो गए ना, आप इस पे स्ट्रिक्ट हो गए कि हमको नहीं खाना है। पहले आप स- देखिए जो नेचुरल होता है, जो प्राकृतिक है रूप से है, उसको ध्यान से देखिए। क्या आप मांस को पका के जब खाती हैं वो शरीर उसको एडजस्ट कर लेता है? अगर शरीर को एडजस्ट कर ले शरीर उसको पचाने में सक्षम है, तो आप खा सकते हैं, वो फिर नेचुरल है। अगर नहीं पचा रहा है तो आप कभी खा ही नहीं पाएँगे। आप पत्थर नहीं खा सकते ना, शरीर उसको नहीं पचा सकता। आप ऐसी और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो नहीं खा सकते, आपका शरीर नहीं पचा सकता। तो कहने का मतलब ये है कि हमें बैलेंस के नियम मध्यम में चलना है, ना तो पशुओं को बचाने के लिए इंसानों की बलि चढ़ा दो। मतलब इंसान अब जिसके जिसको खाना है, खाने के बिना बेच काम ही कुछ नहीं कर पाएगा, खाने के बिना उसको तकलीफ़ है, उसके पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो वेजिटेरियन चीज़ें खरीद-खरीद के खा सके। हुँ, तो और लोगों के रोज़गार भी जाएँगे, बहुत सारी चीज़ें हैं, मतलब ढेरों सारी उसमें बातें आ जाएँगी, तो आपको एक बीच में बैलेंस करके चलना पड़ेगा। ठीक है ना? हम कभी भी आपको श्रमण बुद्धा जो हैं कभी ये नहीं कहते इतना स्ट्रिक्ट हो जाओ कि एक को एक के फ़ायदे के लिए दूसरे को तकलीफ़ होने लगे, ऐसा भी नहीं करना है। तो हमें बीच का रास्ता निकालना होता है। जी, शिजू।
और सर अ, आप बोले थे ना कि अ, होली के दिन अ, हमारे अ, रिलेटिव्स के साथ डिस्कशन करना चाहिए अ, करे अ, तो उम, तो मेरी अ, कज़िन अ, आई थी होली खेलने, तो सर अ, वो मुझे बोली कि अ, तो सर मैं बता सकती हूँ क्या हम अ, वो मैंने उससे बात की थी वो।
हाँ। आप अगली बार जुड़िएगा तो मैं ज़रूर सुनूँगा। ओके सिजू? क्योंकि आज का थोड़ा छोटा सेशन होता है, तो मैं आज सबसे थोड़ी-थोड़ी बातें ले लेता हूँ और आज अगर शाम वाला स्ट्रीम रहता तो मैं पूरी बात भी सुनता और छोटा सेशन है तो कुछ और लोग आए हैं, उनको भी मैं उनकी भी बातें सुन लेता फिर। ओके?
पर सर अ, दूसरी बार अब अ, बैकग्राउंड वॉइस रहेगा तो अ,
अच्छा जी, ओके। ठीक है, देखते हैं अगर लास्ट हाँ, बोलिए, बोलिए।
तो सर
अगर 2 मिनट में आप खत्म कर सकती हैं तो बोल लीजिए।
हाँ, तो अ, सर वो मेरी कज़िन आई थी, तो वो बोल रही थी कि अ, दी आपने तो वो होली का स्टेटस लगाया था ऐसा कि अ, मतलब अ, जो स्त्री को अ, स्त्री को जलाते हैं तो वो अ, उ- उसका अ, कोई भी वो अपराध हो या ना हो फिर भी उसे जला देना एक अमानवीय कृत्य है। तो ऐसा अ अ, स्टेटस डाले थे तो मतलब आप होली नहीं खेलोगे, ऐसा बोली। तो मैं बोली नहीं-नहीं ऐसा कुछ नहीं है, अगर तुमको खेलना है तो मुझे अ, लगा सकती हो रंग। फिर अ, क्योंकि सर वो क्या है कि हमारा अ, हम नास्तिकों का तो कोई अ, मतलब वो उनकी तरफ नहीं होता ना कि वो लोग अ, ऐसा मानते हैं, लेकिन हमारे में तो ऐसा नहीं होता कि हम वो कुछ ऐसा करेंगे तो हमारा वो हो जाएगा अपवित्र फिर ऐसा कुछ। तो सर अगर हम उसे कोई अ, मतलब मैं उसे मना ही कर देती तो फिर अ, हमारे बीच कोई बात ही नहीं बनती और बात ही नहीं हो पाती तो फिर अ, आगे वो मैं उसे कैसे समझा पाती? इसलिए मैंने उसको अ, रंग लगाने दिया। फिर हमारे दोनों के बीच में <clears throat> अ, डिस्कशन हुआ अ, तो वो बोली अ, कि अ, जब आप अकेले होते हो घर पे तो आपको उम, डर नहीं लगता? तो मैं बोली मैं तो नास्तिक हूँ, मुझे किस चीज़ का डर लगेगा? मुझे तो पता ही है कि भगवान नहीं है, ये भूत-वूत भी नहीं है। तो फिर हुँ।
हुँ, हुँ।
हाँ, तो मैंने अ, मैं ये ब- बोली थी। तो और फिर अ और तो वो बोली कि आपके आपको कैसे अ, पता है कि भगवान नहीं है? तो मैं बोली कि अ, देखो अ, भगवान क्यों नहीं है अ, क्योंकि अ, हमारे साथ मतलब हर इंसान के साथ गलत होता है, बुरा होता है, दुःख भी आता है। तो अ, वो दुःख क्यों आने देता है अगर वो इंसान अ, मतलब वो भगवान है तो इंसानों के साथ ऐसा बुरा क्यों होने देता है? और और छोटी-छोटी बच्चियों के वो अ, रेप हो जाते हैं तब वो क्यों नहीं आता ईश्वर ऐसा। तो सर वो वो मेरी कज़िन थी वो बोली कि अ, कि वो भगवान इसलिए नहीं आता क्योंकि उसके वो अ अ, उसके अ, ऐसे कर्म हो गए उ- खराब कर्म किए होंगे इसलिए।
हुँ। उस अगली अगली बार फिर वैसा कोई कहे ना अगली बार फिर कोई ऐसा कहे ना तो उससे कहिएगा कि अगर मेरा बाप भी अगर मुझे मुझसे बात ना करे ना तो मैं उससे कभी बात ना करूँगी।
तो तो सर सर
कभी मुझसे मिलने ना आए ना तो मैं कभी उससे बात ना करूँगी मैं। भेज देना अपने भगवान को, बात-वात कर लेगा हमसे, देख लूँगी फिर हम भी मान लेंगे।
हुँ।
नहीं आएगा तो हमारे किसी काम का नहीं है, चलो फिर निकल लो ऐसे लोगों को लेके। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिसको जो मेरे से ना कभी बात किए हैं, ना मैंने उनसे कभी बात की है और ना वैसे लोगों के बारे में सोचती हूँ, ना कभी सोचूँगी मैं। सीधे टाटा बाय-बाय। सीधा सिंपल सा रास्ता।
हाँ।
अगर कोई भगवान है, आएगा हमसे बात करेगा, देख लेंगे भाई हमारे काम का है कि नहीं है, बात हो जाएगी। नहीं काम का है, नहीं बात का है तो ऐसे तो दुनिया में 7 अरब लोग हैं ना, किसको-किसको हम जानते हैं और किसको-किसको लेकर ज़बरदस्ती हम मानते रहें।
और सर हुँ।
ठीक है?
तो सर मैंने मैं मैं
ओके सिजो। हाँ, बोलिए, बोलिए।
तो सर अ, मैं मैंने पूछा कि तो फिर तुम कैसे भगवान को मानती हो मतलब तुम्हें कैसे पता है? तो वो बोली कि ब- मेरे अ, पापा थे वो गए अ, उसको अ, दिखे थे वो और एकदम गायब हो गए थे।
हुँ।
तो मैं बोली कि वो तुम्हारे पापा ने मतलब चाचा ने देखे थे अ अ, तुमने थोड़ी ना देखे थे, तुमने देखे तब मानना ना। तो वो बोले कि हाँ, वो बात भी ठीक है। और वो बोले कि अ अ, फिर हाँ, उसने मुझे एक एग्ज़ाम्पल दिया था कि अ, वो पिछले कर्मों का जो ओ- वो होता है ना हाँ, पिछले जन्मों के कर्मों का फल ऐसा, उसका एग्ज़ाम्पल दिया था कि वो हाँ, कि अ अ अ, कृष्णा है ना हाँ, उसको तीर मार दिया था। तो मैं बोली अरे वो कृष्णा है ना वो कोई भगवान नहीं है, वो और उसका कोई अ, प्रूफ़ भी नहीं मिला है। मतलब जैसे हम आज जो रह रहे हैं हमारा डॉक्यूमेंट्स अ, सब कुछ होता है, तो उसका कोई कुछ प्रूफ़ नहीं मिलता और जो भी वो मिला है ना तो वो एक कैरेक्टर है बुद्धिस्ट के जातक कथा का, तो फिर वहीं पे हमारा डिस्कशन पूरा हुआ।
आप आप एक काम कीजिएगा, ऐसे जो भी व्यक्ति हो ना अगर नहीं मानते हों, तो उनको सीधे-सीधे आप ना यहाँ पे भेज दिया कीजिए।
हुँ।
यहाँ पे जॉइन करा दीजिए, यहाँ यहाँ पे अगर जॉइन होंगे, बात कर लेंगे तो सीधे पूरी बात हो जाएगी।
पर हाँ।
ओके? ठीक है फिर। ठीक है सिजो, ओके, ओके।
ओके।
चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। और यहाँ पे उत्कल गजभैया लिखते हैं प्लीज वॉच जय भीम कॉमरेड। अच्छा जी, ओके। और ओम प्रकाश राम जी का भी यहाँ सुपर स्टिकर है। चले भाई, और कोई जो डिबेटी हो, जिनको डिबेट करना हो वो आ जाए। कोई धीरेन्द्र शुक्ला आए हैं। हाँ जी धीरेन्द्र शुक्ला, बताएं क्या कहना चाहते हैं। हाँ जी धीरेन्द्र शुक्ला, हाँ जी बताइए।
हेलो। हाँ सर, आवाज आ रही है?
आ रही है, आ रही है, बताइए।
हेलो। हाँ सर, अ, मैं ये जानना चाहता था, मैं गुजरात से बोल रहा हूँ, ठीक है?
ओके।
तो ये गुजरात में है ना, मेरा ये कास्ट है, अ, मेरे सरनेम है शुक्ला, ठीक है?
हम्म हम्म।
तो ऐसे हमारे कम्युनिटी में सब बोल रहे हैं कि हम लोग सब ब्राह्मण हैं,
हम्म हम्म।
तो और हमारे पास, हमारे कम्युनिटी के सब लोगों के पास शेड्यूल कास्ट का सर्टिफिकेट है।
ओके। क्या बात कर रहे हैं आप?
हाँ।
आपको कास्ट है ब्राह्मण और सर्टिफिकेट सारा का सारा एससी सर्टिफिकेट लेके आए?
हाँ हाँ, सबके पास है सब, मतलब जैसे ये गुजरात।
ज-, जनेऊ भी, जनेऊ भी करवाते हैं?
हाँ, सब सब जनेऊ भी कराते हैं।
तो ये कैसे सर्टिफिकेट, कैसे एससी वाला कैसे सर्टिफिकेट ले लिए भाई आप जनेऊ करा के?
तो वही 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 मैं ढूंढ रहा हूँ, वही तो मैं चीज ढूंढ रहा हूँ कि ये कैसे पॉसिबल है।
बताइए, देख लीजिए लो भाई यहाँ पे धीरेन्द्र शुक्ला आए हैं, बोल रहे हैं कि शुक्ला भी हैं, हुँ, रिज़र्वेशन ब्राह्मण वाला रिज़र्वेशन लिए हैं सामाजिक रूप से और अ, धार्मिक रूप से भी, हुँ, और अब कॉन्स्टिट्यूशनल रूप से एससी का भी ले लिए हैं।
हम्म।
बताइए आपके तो आपके तो मज़े-मज़े हो गए। भाई आपके इतना तो मज़ा मुझे लगता नहीं है भारत में किसी का होगा।
मैं- हाँ, वही मैं सोच रहा हूँ, वही मैं कभी उतना सोच, क्योंकि आपकी मैं स्ट्रीम देख रहा हूँ लगभग एक डेढ़ साल से, मतलब ये सब मैं मैं पूरा वही हूँ, मतलब रेशनल।
हैं? हुँ। ब्राह्मण, अच्छा रेशनल हैं।
नहीं, रेशनल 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 ब्राह्मण में किसी को मानता ही नहीं, किसी को नहीं मानता हूँ। तो अ, मतलब अभी क्या है कि मैं अ, आपका सब देख के सब नॉलेज इकट्ठा कर रहा हूँ।
हुँ, हुँ।
अभी डिबेट किसी से करता नहीं हूँ, अभी मैं सुन रहा हूँ सबकी बात।
आपका ये जो सरनेम है शुक्ला, ये कहाँ से आया है?
हम्म।
कभी गौर किया है आपने?
हाँ, मैं क्या है कि शुक्ला है ना, ठीक है सर, शुक्ला में इसलिए लगाता हूँ क्योंकि वो अ, यहाँ गुजरात में शुक्ल बोलते हैं, शुक्ल।
हाँ, हाँ, वही शुक्ल बोलते हैं, शुक्ल।
हाँ, शुक्ल बोल- तो लिखने की वो।
शुक्ल या शुक्ल जो है ना पाली भाषा का शब्द है शुक्ल और उसी को संस्कृत में शुक्ल बोलते हैं।
हाँ हाँ हाँ। तो उसमें क्या है कि ऐसे क्या सिस्टम लगा के रखा है यहाँ पे, तो जैसे अ, यहाँ पे जो एस सी एस टी लोग जो होते हैं ना, तो उन लोगों के घर पे या कुछ होता है शादी ब्याह, तो वो हम लोगों को बुलाते, ठीक है।
तो हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
तो मैंने उनको बोला, और जैसे कोई ब, अ, मतलब ब्राह्मण में भी एक बड़ी जात होती है और एक छोटी जात होती
तो आपकी शादी ब्राह्मणों में होती है या एससी-एसटी में होती है?
है ना। एस सी एस टी में ही होता, एस सी में ही होती है, पर ब्राह्मण जाति में ही होती है। मतलब हमारी जो कम्युनिटी है यहाँ पे।
अच्छा, ब्राह्मण ब्राह्मण जाति ब्राह्मण जाति में होती है। मतलब आप एक ऐसे अपने को आप वो तो नहीं है, बमन तो नहीं है?
हाँ, वो वही मैं ढूंढ रहा हूँ, वही मेरे को मिल नहीं रहा है कहीं पे भी, क्योंकि मैं कितना भी किया कोशिश किसी को पूछ।
हैं? जिसको आप हो बमन और आपको जो है अशूद्र घोषित घोषित कर दिया इन ब्राह्मणों ने सो कॉल्ड।
हाँ हाँ, ऐसा ऐसा है कैसा, वो मेरे को मालूम नहीं हुआ, आइडिया नहीं।
हुँ।
मतलब ऐसा तो- क्योंकि मैं यहाँ मैं यहाँ पे।
ये जो शुक्ल शुक्ल जो है ना, ये जो शुक्ल नाम है, ये बुद्धिस्ट कैलेंडर जो होता है उसमें होता है शुक्ल पक्ष, अकेशन पक्ष, उसमें से ये सरनेम आता है।
हाँ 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 हाँ
बुद्धिस्ट कैलेंडर से ये आता है।
हाँ
तो आपका सरनेम जो है, इसका ओरिजिन जो है आपके किसी धर्म ग्रंथ में नहीं मिलेगा।
हाँ
ये सारा का सारा बुद्धिस्ट ओरिजिन है।
हाँ हाँ। बरोबर, क्योंकि मैं ऐसे पूछ रहा हूँ किसी को, जैसे कोई जाता है मतलब रिलेटिव में चाचा मामा ऐसे सब होते हैं।
अच्छा, ए- कहीं ऐसा ऐसा नहीं ना है कि आप लोग एससी-एसटी थे, अपने को ब्राह्मण घोषित कर लिए?
हाँ, वही मैं वो भी मैं सोच रहा हूँ कि कोई बुद्धिजीवी पैदा हुआ होगा कि उसने ऐसे बोले दोनों साइड अपने घी खाते हैं, मतलब दोनों साइड।
हुँ। हुँ।
कि अपने को वहाँ पे भी बैलेंस हो जाए, यहाँ पे भी बैलेंस हो जाए।
हुँ।
मतलब मैं ऐसे पूछता हूँ ना किसी को, कोई जाता है कर्म कांड करने ऐसे किसी को, तो उनको पूछता हूँ मतलब ये हम लोग अ, ब्राह्मण कम्युनिटी में आते हैं, तो हम लोग ऐसे एससी में क्यों हैं?
हुँ। हुँ।
तो ऐसा बोल रहे हैं कि हम पहले ओ, वो सब ब्राह्मण ही थे सब, तो उन्होंने क्या हाँ।
और स्थिति कैसी है आप लोगों की? आप लोगों की स्थिति कैसी है? मतलब समा- अ, सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से, आपके यहाँ से कोई पूजा-पाठ करवाता है?
क्या?
मंदिर का पुजारी-वुजारी है कोई?
नहीं, ऐसा कोई नहीं है।
अच्छा, मंदिर का पुजारी नहीं है। पूजा-पाठ घर में शादी-विवाह या गाँव में करवाता है कोई?
नहीं। हाँ, ऐसे सब कराता है, पर सब एससी में ही और कोई किसी की जात मतलब जैसे कोई अ, बनिया है या फिर हाँ, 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 एससी जाति में।
अच्छा, दूसरे में नहीं एससी जाति में। अच्छा, मतलब आप एससी जाति के ब्राह्मण बन गए हैं।
हाँ, वही मैं वो कैसे बन गए, वही मेरे को मालूम नहीं पड़ता।
हुँ। अच्छा जी, चलें, चलें ठीक है धीरेन, ओके।
हुँ।
आगे बढ़ते हैं और कोई डिबेटी हैं? कोई राम कुमार आए हैं। हाँ जी, राम कुमार, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
हेलो नमस्कार एस सर।
हाँ, हाँ, नमस्कार जी। जी, बताइए।
जय भीम।
हाँ जी, जय भीम।
हाँ, मैं हो गया सर उनचास ईयर के करीब पहुंच गया। मेरा बच्चा है चौबीस साल का। वैसे तो मेरे को आपकी प्रॉब्लम का पता है जी भी आप आपका चेहरा क्यों नहीं दिखा रहे, वो मेरे सब सब समझ में आ गया।
अच्छा जी।
लेकिन बच्चा कह रखा है वो इतना ही ज़्यादा सियाना है तो अपना चेहरा क्यों नहीं दिखा रहा। आप उसके लिए थोड़ा सा कुछ वचन कह दीजिए मैं उसको बता सकूँ।
अच्छा, आप आस्तिक हैं, नास्तिक हैं, उनसे बात ही करा देते ना बच्चे से सीधे।
अभी वो मेरी जगह आज काम पे है, आज मैं घर पे ही था, आज मेरे को याद आ गया इस।
अच्छा, कोई बात नहीं। कोई कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
हम्म,
देखें, चेहरा दिखाने ना दिखाने की बात नहीं है। बात ये है कि कोई व्यक्ति है जैसे कोई भी व्यक्ति विशेष जो है जब वो काम करता है तो 2 बातें जुड़ती हैं।
हम्म,
एक होती है विचारधारा और एक होती है उस व्यक्ति की अपनी पर्सनैलिटी। ठीक है?
जी।
तो कभी-कभी क्या होता है कुछ लोग उस व्यक्ति के साथ जुड़ जाते हैं और कुछ लोग विचारधारा के साथ।
हम्म,
कभी-कभी क्या करते हैं कुछ लोग उस व्यक्ति जो कह दे, चाहे गलत भी कह दे, उसको भी लकीर का फ़कीर मान के अरे उन्होंने कहा है मान लो।
जी
और जब वो व्यक्ति होता ही नहीं है, विज़िबल ही नहीं होता, तो सिर्फ़ उसकी विचारधारा चलती है, उसकी अपनी कोई पर्सनैलिटी नहीं चलती, उसका अपना कोई व्यक्तिवाद नहीं चलता।
जी
वो सिर्फ़ विचारधारा, यहाँ पे जो भी होगा, मैं ना रहूँ कोई और एंकर चाहे क्यों ना हो या कोई और तीसरा बंदा कभी आ जाए इस काम को आगे बढ़ाने क्यों ना आए, सिर्फ़ विचारधारा आगे बढ़ेगी, आदमी नहीं बढ़ेगा।
जी सर।
समझ रहे हैं ना?
सही बात।
तो इसीलिए व्यक्तिवाद को बढ़ाने की बजाय सिर्फ़ विचारधारा पे काम करने के लिए ज़रूरी है कि जो लोग यहाँ सुन रहे हैं, वो मुझे नहीं, उस विचार को सुनें, सिर्फ़ उस ज्ञान को फ़ोकस में रखें।
हाँ जी, हाँ जी सर।
ठीक है? फ़िल्में आगे लगी हैं, आगे फ़िल्म चल रही है।
सही बात है। हाँ जी। हाँ जी।
अब फ़िल्म का जो कलाकार है, फ़िल्म दिखा रहा है, वो जो मैसेज देना चाह रहा है, तो उसमें कभी-कभी जो हीरो होता है, लोग उस हीरो के फ़ैन हो जाते हैं। पूरे फ़िल्म में जो मैसेज दिया गया, उस मैसेज से नहीं मतलब है, उस हीरो के ही फ़ैन हो जाते हैं।
जी सर।
समझ रहे हैं? वो दिख रहा होता है।
हाँ जी, हाँ जी सर।
वो जब नहीं दिखेगा ना और सिर्फ़ जो मैसेज दिया जा रहा है, वो मैसेज दिखेगा ना तो लोगों का पूरा फ़ोकस उस मैसेज पे होगा।
हाँ जी, हाँ जी।
बस इतनी छोटी-सी बात है।
हाँ जी सर। हुँ। दूसरा सवाल है सर आज के वैसे तो राजनीतिक बात होती नहीं चैनल पर, लेकिन जिस तरह राजनीति का हालात है उससे मैं हिसाब से आपका चेहरा दिखाना जायज़ भी नहीं है, मैं तो समझता इस बात को। <clears throat> और वैसे हालात के हिसाब से देश किधर जा रहा है सर?
देखें, इस पे सब लोग जानते हैं, इस पे हमारे अलग से कुछ कहने की इसमें नहीं ज़रूरत है। देश किधर जा रहा है देखिए जिस देश का अपना कोई सामाजिक ढाँचा नहीं होता ना, वो देश सिर्फ़ फ़र्स्ट एड लेके आपको कोई गंभीर बीमारी है और सिर्फ़ आप फ़र्स्ट एड लेके भ्रमित कर रहे हैं, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ है, तो वो फिर आप टाइम को धोखा देते हैं, अपने को धोत- धोखा देते हैं, सबको धोखा देते हैं।
हुँ। हुँ।
सच्चाई ये है कि इस देश में यूनिटी जो एकता होनी चाहिए, उसका जो सूत्रधार होना चाहिए, उसका बेस ही ख़त्म कर दिया गया है।
हुँ।
किसी भी देश की यूनिटी, एकता, अखंडता बनती है वहाँ के लोगों से और जब उस देश के 90% लोगों को लगातार भ्रमित किया जाए, तरह-तरह के अलग-अलग चीज़ें पकड़ा के उनके हक-हकूक उनको मौका ही ना दिया जाए, एक देश बनता है जब 100% लोग काम करें।
जी सर।
हंड्रेड प्रतिशत लोगों की अपने कुछ काम हों, तब वो सब योगदान करते हैं नेशनल बिल्डिंग में।
जी।
और कोई ये बार-बार योग्यता, योग्यता और पता नहीं क्या ये सब खोद-खाद के 90% लोगों को हक-हकूक से दूर कर दिया जाए और सिर्फ़ 5-10 परसेंट लोग जो हैं योग्य बने, योग्य वीर बने घूमते रहें, तो वो देश खोखला होता है। वो देश कभी आगे नहीं बढ़ता।
जी।
झोंक दिया जाता है लगातार समाज को डाउनग्रेड करने में। इस देश तभी आगे बढ़ सकता है जब यहाँ के 100% लोग मुख्य भूमि में हों, सबको उनके जनसंख्या प्रतिशत के हिसाब से अधिकार मिले। अगर नहीं मिल रहा है तो समझिए कि देश गर्त में जा रहा है। बस इतनी सी बात है। ठीक है, राम कुमार जी।
जी सर।
ओके।
नहीं, तो दो छोटे-छोटे दो छोटे-छोटे क्वेश्चन और है जी।
अच्छा जी, पूछ लीजिए।
यहाँ आप हड़प्पा की बात करते हैं जी, मोहनजोदड़ो हड़प्पा की। उसमें कई जो कंकाल मिले हैं उनके खोपड़ी में वैसे जो कुल्हाड़ी के वैसे निशान आपने भी दिखाया था, मैं कई जगह देखे हैं उसको वैसे भी। तो वो क्या ये यूरेशियन थे या कोई और थे जी वो, उनको मारने वाले?
देखें जो जो भी सबूत होता है, सबूत बोलता है, इंसान नहीं बोलता है। हम इंसान सिर्फ़ अनुमान लगाते हैं, लेकिन सबूत जो है ना, अनुमान भी सबूत देख के लगाना चाहिए। अब हमारे पास ऐसा कोई भी सबूत नहीं है।
हुँ।
एक जगह था अ, पोम्पोए, पोम्पेई एक शहर था, एक जगह था और जो कोरिया चीन और कोरिया के ही अगल-बगल में है।
हुँ।
वो आज से 2000 साल पहले नष्ट हो गया, खत्म हो गया।
जी सर।
और आपको जानकर हैरानी होगी कि वहाँ पे भारत में जो बुद्धा की माता हैं, जिनको यक्षिणी की तरह भी प्रयोग किया जाता है, हारिती की तरह भी कहीं-कहीं दिखाया जाता है, उनकी मूर्ति वहाँ मिली।
जी सर।
और उस सभ्यता में, वो जो नष्ट सभ्यता हुई थी, उसका जब खुदाई हुआ तो पता चला कि एक बहुत बेहतरीन लंबी अच्छी-खासी विरासतें थीं, जो अचानक से ज्वालामुखी फूटने से और सारे के सारे लोग मलबे में दब के उसी में खत्म हो गए थे। खेल-कूद चल रहा था, सब वैसे के वैसे खेल-कूद प्लेग्राउंड में ही सब वैसे ही वो खत्म होते चले गए। तो अब उसको कोई ये ऐसा अनुमान लगाया कि कोई दूसरा आके नष्ट कर दिया होगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ सभ्यताएँ पानी के बाढ़ से खत्म हो जाती हैं, अकाल से खत्म होती हैं, कभी छोड़ के जाना पड़ता है, लगातार अकाल पड़ गया, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं।
ठीक।
तो ऐसे बहुत सारी चीज़ हमेशा ऐसा नहीं होता है कि कोई दूसरा आया उसकी हत्या ही किया अ, तभी ऐसा। भाई मुगल यहाँ पे आए थे, तुर्क आए थे, तो भारत में जितनी बिल्डिंगें थीं उससे भी जोरदार-जोरदार बिल्डिंगें बनाए रहने के लिए। अगर हड़प्पा सिंधु घाटी सभ्यता में अगर कोई विदेशी आता, इनको मारता-काटता, तो वो अपनी सुरक्षा के लिए उससे भी बेहतरीन बिल्डिंग बनवाता रहने के लिए।
हुँ, हुँ।
उसको ऐज़ it is छोड़ के अ, ऐसी जगह नहीं गायब हो जाता जहाँ की एक सबूत ही नहीं मिलते।
ji sir.
मड़ई-टाटी में कोई थोड़े रहने लगेगा। इतना काबिल है कि हथियार रखा है और रह- रहेगा मड़ई-टाटी में, जंगल में रहेगा बिना घर-दुआर के।
हुँ, जी।
सोचिए।
हुँ, हुँ।
तो हमें अनुमान सबूतों के आधार पर लगाने होते हैं।
हुँ।
जी।
एक सर ये जो आप हर्षवर्धन वाली वो बात बताई थी। तो हर्षवर्धन की बहन का क्या नाम बताया सर आपने?
हुँ, हुँ। कुछ नाम होगा, वो बाणभट्ट में लिखा हुआ है।
ये यहाँ ना मंदिर उनका मंदिर बना रखा है अपने यहाँ राजस्थान में।
अच्छा जी।
तो वो अपने बेचारे हर्षवर्धन आपने वो स्टोरी सुनाई थी, उसके बाद मेरे को पता चला भी ये तो कहानी तो सर उनकी बता रहे हैं। उ- उ- उनका नाम यहाँ बोलते हैं जीण माता।
अच्छा जी। जिन बुद्ध को कहा जाता है।
और हर्षवर्धन
जिन जो है ना
नहीं, उनकी बहन का नाम ही बना दो वो सर ऐसे है नीचे जो पहाड़ी के नीचे एरिया वो तो है जीन माता का, उनकी बहन के नाम का है। और ऊपर जो पर्वत
नहीं तो जिन के साथ माता लगा दिए ना।
हाँ जी।
जीन के साथ उन्होंने माता लगा दिया ना, जीन माता। जीन जो है बुध को कहा जाता है।
स्टोरी में स्टोरी में उनको बहन बता रहे हैं जी हर्षवर्धन जी।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
और ह- हर्षवर्धन हर्ष वहाँ देखने वाले उतनी हैरानी होती है, हर्ष जो हर्ष की जो मूर्ति है ना उसके अंदर जाकर कोई सिगरेट डाल रहा है, उसके मुँह में कोई बीड़ी डाल रहा है, किसी को कुछ पता ही नहीं है कि किस चीज़ की कहानी है, क्या है स्टोरी।
हम्म। तो भारत का ऐसे ही थोड़े विनाश हुआ है, ऐसे नहीं विनाश हुआ है ना।
ए- अच्छा। हाँ।
जब बच्चा अपना बच्चा नालायक हो देखें जब अपना ही बच्चा नालायक हो ना, तो अपने माँ-बाप की दुर्गति हो जाती है।
एक एक ब्राह्मण ब- हाँ। हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
जिसका भी जिस भी जिस जिस पुरखों का बेटा नालायक निकल जाए, उसके माँ-बाप की सबसे ज़्यादा दुर्गति होती है।
हो जाती है। जी।
भारत बुद्ध की धरती है अ, बेटा नालायक है सब।
जी सर।
जो बुद्ध को ही गाली दे रहे हैं, पूछ रहे हैं बुद्ध को कौन पूछता है?
हुँ।
कोई आके मु- सिगरेट और ये लगा रहा है बुद्ध को। तो जब अपने ही बेटे नालायक हों, आप पड़ोसी के यहाँ घूम-घूम के स्पाइडरमैन, बैटमैन को पूजा-पाठ में लगे हुए हों, तो अब इसमें क्या है?
हुँ, जी।
इसमें हम यही कर सकते हैं ना कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जागरूक करें। समझाएँ कि हमारी विरासतें हैं।
हाँ सर।
तमीज़ देखें तमीज़ सिखाने वाला जब कोई नहीं होगा, तो कहाँ से बच्चा तमीज़ सीखेगा? अ, तमीज़ सिखाने वाला आपने देखा होगा ना कई घर होते हैं अ, ज्ञान पड़ोसी से या बगल में किसी दूसरे वाला एक बैठा रहेगा, दूसरे जाति वाला वो ज्ञान देते रहेगा, वहाँ सीखते वो घर में सबसे पहले झगड़ा होता है, सबसे पहले बँटवारा होता है।
हुँ। हुँ।
ये सुना है कि नहीं सुना आपने?
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
सुना है ना? तो ज्ञान जब दूसरे जगह से लोगे तो घर तो बँटवारा होगा ही होगा, और यही तो हुआ है।
हाँ जी।
पुरखे थे श्रमण कल्चर अ, ज्ञान ले रहे हैं उससे जो तोड़-ताड़ के सब खत्म करके बैठा है।
हुँ, जी, जी।
तो यही ना होगा।
हाँ जी सर।
हुँ।
हुँ। एक और एक मैं यहाँ ना जी अ, एक छोटा ब- बस 2 छो- छोटा-छोटा बस।
ठी- ठीक है। अच्छा और भी कुछ है? पूछ लीजिए, पूछिए।
मैं ना हरियाणा, पंजाब और राजस्थान के सेंटर में बैठा हूँ जी।
हुँ।
इस एरिया में ब्राह्मण ए- ब्राह्मण से भी एक बहुत ही ज़्यादा मान लो अ, अपने स- अपने समाज के साथ वो करने वाली डिस्क्रिमिनेशन करने वाली एक जाति है बिश्नोई।
अच्छा।
सुना है जी आपने नाम?
हुँ, हुँ। नहीं, नाम तो नहीं सुना मैंने, बताइए।
हाँ। ये ये भी जो है बस ब्राह्मण से भी गए गुज़रे हैं ये भी।
अच्छा जी।
वो ज़्यादा अपने अप- अपने समाज के लोग इनके घर जाएँगे तो जूते बाहर निकाल के आ
हुँ, हुँ।
अच्छा, वो ये भी बहुत करते हैं, इन्हीं की तरह ही हैं। और एक तो है ना आपको पहले भी राजस्थान का एक बंदा जुड़ा था, काफ़ी टाइम हो गया, साल के करीब होगा उस- उसने आपको बोला था स्ट्रीम करने के लिए एक एक तो रामदेवरा है जी। राजस्थान का ये भी और एक गोगा मेड़ी है, ये भी राजस्थान के 2।
हुँ, हुँ।
देव हाँ, देवस्थान है, इसमें अपने यूपी, बिहार और राजस्थान और गुजरात, महाराष्ट्र इतनी स्टेट के लोग लाखों की भीड़ जुटती है। उन पे ये दो चीज पे आप स्ट्रीम जरूर करना है, रामदेवरा और गोगा मेडी में।
अच्छा जी, ठीक है, ओके।
अपना समाज बहुत अपना समाज बहुत इकट्ठा होता है जी वहाँ, पता चले ना क्या चीज है वहां पर।
अच्छा जी, ठीक है, ठीक है, कर दूँगा मैं, ओके। चलें आगे बढ़ते हैं हम लोग और यहाँ सुनील कुमार जी लिखते हैं जय भीम ए, सर जी, हाँ जी, शुक्रिया आपका। और फिर यहाँ पे चित्रलेखा चक्रवर्ती लिखते हैं सुपर्ब ऐसे sir you turn down on Astik superb. जी बहुत शुक्रिया आपका चित्रलेखा चक्रवर्ती जी। और कोई है डिबेटी जिनको डिबेट करना हो? कोई डिबेटी? यहाँ पे कोई दिनेश शावरिया हैं। हाँ जी दिनेश शावरिया, आपको डिबेट करना है? दिनेश जी क्या आपको डिबेट करना है? कमलेश कुमार वर्मा, हाँ जी कमलेश जी बताएं क्या कहना चाहते हैं? क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? कमलेश जी क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? अच्छा ये भी नहीं सुन रहे हैं। चलें, ये कोई डीएमएम आए हैं। हाँ जी डीएमएम बताएं क्या कहना चाहते हैं?
हेलो, नमस्कार सर जी।
हाँ हाँ नमस्कार जी बताएं।
आवाज आ रही है ना?
आ रही है, आ रही है।
सर मुझे डिबेट करना है एक्चुअली।
ओके बताइए।
पिछले बार भी मैं आया था, लेकिन पिछले बार अ, मैं हर वक्त आता हूँ तो अभिलेख पर ही बोलता हूँ। और अभिलेख में ये बात है सर जी कि अ, तीन चार अभिलेख का मैं यहाँ थोड़ा सा बोलना चाहता हूँ, आप थोड़ा सा सुनेंगे।
ओके। हम्म। हाँ जरूर बोलिए।
और पहले पहली बात यह है कि <clears throat> Satavahana साम्राज्ञी जो नागनिका थी, उनके अभिलेख में जो नानेघाट नानाघाट अभिलेख का बोलते हैं उसे, उसमें कोई यज्ञों का जिक्र आया है।
हम्म। हम्म।
जैसा यज्ञों का मतलब वो संस्कृत शब्द नहीं है, शब्द तो प्राकृत में है, लेकिन ऐसे शब्द है अगाधेय, अनारभणीयो, असमेधो, गर्गतीरतो, छंदो मपमा, तेस तेरसरतो।
ओके।
ये जो शब्द आए हैं, ये शब्द है सातवाहन नागनिका साम्राज्ञी उनके अभिलेख में। इसका अर्थ ऐसा दिया है किताबों में, अज्ञानधेय, अनारंभणीय, अश्वमेध, गर्गातिरात्र, छंदोमपवमानातिरात्र, ऐसा संस्कृत करके ऐसे यज्ञ थे और ऐसे यज्ञ नागनिका ने किए थे और ब्राह्मणों को दान भी दिया था, ऐसा उस लेख में लिखा है। ये जो शब्द है, ये शब्द ब्राह्मण के ग्रंथ जो है, ग्रंथ में आते हैं ये यज्ञ के नाम।
यज्ञ के नाम संस्कृत में है, अभिलेख में वो नाम प्राकृत में आते हैं। अभिलेख में कोई एक भी शब्द संस्कृत नहीं है, ये एक बात हो गई। दूसरी बात यह है सर, रुद्रदामन का जो अभिलेख है, रुद्रदामन का अभिलेख में महाक्षत्रपस्य और राज्यो, राज्यो यानी राज्ञो, ऐसे भी शब्द लिखे हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
रुद्रदामन के समय में क्ष, क्ष यानी कि क्षत्रिय का क्ष और ज्ञ यानी कि ज्ञ, ये अभिलेख में लिखे जाते थे क्या?
हुँ।
ये दूसरी बात हो गई। तीसरी बात यह है सर कि सातवाहन वशिष्ठी पुत्र पुलुमाई, उसका जो अभिलेख है उसका पूरा अभिलेख प्राकृत में है। प्राकृत में उसने, प्राकृत में कई नाम आए हैं और वो, वो अभिलेख में भिक्खु संघ का भी जिक्र आया है।
हुँ, हुँ।
नाम ऐसे है, नाभाग, नहुस, यानी नहुष नहीं है, श वाला श नहीं, नहुस, नाभाग, जनमेजय, सकर, भूत, गंधर्व, चारण, ऐसे जो ब्राह्मण ग्रंथ में पाए जाने वाले नाम उस अभिलेख में है।
हुँ, हुँ।
और अगला अभिलेख है इक्ष्वाकु राजा वीर पुरुष दत्त। इक्ष्वाकु राजा वीर पुरुष दत्त का अभिलेख में तो बहुत ऐसा लिखा है कि पहले ही लाइन में लिखा है, नमो भगवते देवराज सकतस सम्म सम्म संबुद्धस्स धातुवर, और ऐसे लिखकर बुद्ध को प्रणाम करके आगे अगी होता गिटो गिठोम वाजपेय असमेध ऐसे लिखे है। उसका ट्रांसलेट ब्राह्मणों ने अग्निहोत्र, अग्निष्टोम, वाजपेय और अश्वमेध ऐसा किया है। प्रश्न मेरा यह है सर, ये बहुत महत्वपूर्ण है कि ये जो नाम लिखे हैं यज्ञ के, ये नाम संस्कृत में तो शायद नहीं लिखे, सब नाम लिखे हैं प्राकृत में, लेकिन उसका अनुवाद संस्कृत में किया है।
हुँ, हुँ।
क्या उस समय उस समय उस प्रकार की कोई विधि बौद्ध धर्म में चलती थी क्या? पहली बात ये हो गई, क्योंकि बौद्ध धर्म में भी यज्ञ होते थे क्या? ये सब राजे तो बौद्ध है, दिखाई पड़ता है कि इसमें भिक्खु संघ का भी जिक्र आया है। और इक्ष्वाकु राजा वीर पुरुष दत्त के अभिलेख में तो दीर्घ निकाय, मध्यम निकाय, अंगुत्तर निकाय और खुदक निकाय, ऐसा बहुत शब्द वहां आए हैं। फिर भी अगी होता, गिठो गिठोम, वाजपेय, असमेध, ये शब्द का जिक्र आया है। अगिहोता का उसने ट्रांसलेट किया है अग्निहोत्र, गिठो गिठोम का ट्रांसलेट किया है अग्निष्टोम, वाजपेयी का ट्रांसलेट करने की जरूरत नहीं पड़ी, वो वाजपेयी लिखा है। और अश्वमेध का ट्रांसलेट किया है अश्वमेध। प्रश्न ये है सर कि अगर बौद्ध अभिलेख में ये शब्द है तो उस समय बौद्ध राजे भी ऐसे प्रकार के कोई यज्ञ या कोई विधि करते थे क्या? अब संस्कृत तो उस समय नहीं थे, आपका सब सुनकर सुनकर मैं सम, समझ गया हूं। प्रश्न ये है कि उस समय बौद्ध लोग ऐसे कोई क्रियाकलाप या क्रियाकर्म बौद्ध राजे करते थे क्या? ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है सर, इसका उत्तर चाहिए।
जी, देखें, आपने जो कहा है उसको हम लोगों को समझने की ज़रूरत है कि इन लोगों ने ना क्या घालमेल क्या किया है। ये देखिए, ये आपका एक्चुअल Inscription मैंने ओपन कर दिया है Nanaghat का। और ये Nanaghat को आप शुरू से देखिए, इन्होंने घालमेल जो किया है ना वो कहाँ से किया है मैं बताता हूँ। पहले तो इन्होंने अनुवाद किया और अनुवाद किया है, ये अनुवाद है टेक्स्ट संस्कृटाइज्ड। ये क्या करते हैं कि जो मूल जो होता है, जो मूल वहाँ पे लिखा होता है उसको संस्कृटाइज करके लिखते हैं। अब संस्कृटाइज किए तो क्या लिख दिए, सिद्धम प्रजापतये, ब्रैकेट देके प्रजापतये लिख दिए, धर्माय नमः इंद्राय नमः। अब धर्माय नमः इंद्राय नमः। अब सवाल यह है कि ये इंद्र कौन है? यहाँ पे कोई भी कंफ्यूज हो जाएगा कि फिर इंद्र कौन है। फिर आगे ये इसी तरह से आगे बढ़ाते जाएंगे और फिर आपको ये 9 और 10 नंबर जो आएगा यहाँ पे, ये 12 नंबर, 12 में क्या लिखेंगे, अश्वः च, अश्वः च, अश्व च मतलब कि अश्व और एकः, फिर अनाभगीय दक्षिणा, और इसी के ऊपर राजस्व यगय, यगय इष्टम, यहाँ पे यज्ञ भी लिख दिए। फिर यहाँ नीचे 1700 हस्तिना, 1700 हस्तिना, और 10वें नंबर में वंशम यष्टम कुंभम रोम्यमय डॉट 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 रिकह यगह, फिर से यगह लिख दिए, दक्षिणा दत्ता गावा। अब इनके संस्कृत अनुवाद को जो कोई भी पढ़ेगा वो पढ़ के सबको ये लगेगा कि इसमें तो संस्कृत संस्कृत आया है। दरअसल ऊपर आप देखें लिखा रहता है टेक्स्ट संस्कृताइज्ड, इसको संस्कृत में बनाया गया है। बुद्ध धर्म में आप फाह्यान के नोट्स पढ़ेंगे तो आपको पाएंगे कि चौथी सदी का है। वो बताएंगे कि बुद्धा जब अपने माता पिता से मिलने के लिए पहली बार आए थे तो उनके साथ इंद्र और ब्रह्मा दोनों आ रहे थे, अगल बगल खड़े थे। महायान की जितनी आपको चीजें मिलेंगी उसमें हमेशा आपको इंद्र और ब्रह्मा मिलेंगे। मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं?
हाँ हाँ, यस सर।
मिलते हैं ना?
हाँ, ये बात है।
पर क्या कहीं पर वहां वहां पे वो दोनों के दोनों वो पहने रहते हैं।
यस।
आप दोनों को ध्यान से देखिएगा तो वो दोनों क्या पहने रहते हैं? दोनों चीवर पहने रहते हैं।
Yes sir, yes sir.
तो अब अब हमें ये बात समझना पड़ेगा, उसके इमेज भी हैं, अगर मिल जाता है तो वो भी मैं दिखा देता हूँ। खैर, तो ये हम लोगों को ये बात पूरा समझना पड़ेगा कि किस तरह से Buddhism में जो इंद्र है, जो ब्रह्मा है, जो जातक कथाओं का इंद्र है, अगर उसकी बात उनके Inscription में मिलती है, नोट्स में मिलते हैं, अगर फाह्यान का नोट्स है, क्या उसने कहीं पे लिखा है कि इंद्र और उसकी ये करते थे, यज्ञ हवन करते थे, जहाँ पे इंद्र की बात आएगी? क्या जातक कथाओं में इंद्र यज्ञ हवन करके इंद्र को प्रसन्न किया जाता था? कहीं नहीं बात आएगी। ये इन लोगों ने एक झूठा खेल रचा है, जो Buddhism के जितने Inscription है उसको संस्कृताइज करके, एक्चुअल जो शब्द है उसको आप ध्यान से अब वो दिखाता हूँ, इनकी कैसे चोरी आप पकड़ेंगे। देखिए यहाँ पे देखिए 16 नंबर में क्या लिखा है, गाँवों, गाँवों में गा गायब है। फिर आगे छंदोपमा व मा नरितन दक्षिणा गाँवों, आगे अंगीर शरितो, और यहाँ पे जो य लिखा हुआ है, आय यू लिखा हुआ है, इस य आयु नहीं लिखा हुआ है, तो य यू को इठो, इसको इन्होंने यग बना दिया, य यू को इन्होंने यग बना दिया।
बराबर।
फिर उसके नीचे तो ययु इठो दक्षिणा, और यहाँ पे रतो इठो, और ये देखिए यहाँ पे यगो बना दिया, जबकि ज्ञ होता ही नहीं है। आपने एक शब्द पूछा था कि जब छ, छ का जो ध्वनि ये लिखा दिखा रहे हैं, छ, छ होता ही नहीं है ना। छ को आप क्या लिखते हैं, के एस एच, क और आधा क और आधा श, यही लिखते हैं ना, षटकोर वाला स। इन दोनों का संयुक्ताक्षर होता है।
हाँ हाँ।
फिल्म के आप नायकों को देखिए, फिल्म के जो नायक होते हैं, नायिका होती हैं, कभी भी छ की ध्वनि नहीं प्रोनाउंसिएशन करते हैं, हमेशा ही वो बोलते हैं शिक्षा को शिक्षा, शिक्षा बोलेंगे वो, कभी शिक्षा नहीं बोलते। छ की ध्वनि ही नहीं होती, इंग्लिश तक में नहीं होती इनकी ध्वनि। ये के एस एच जो है ये बाद में इजाद किया गया 7वीं सदी के बाद। जब इसमें आप लिखेंगे, ये क्या करते हैं देवनागरी लिपि में, चूंकि उसमें अल्फाबेट है छ का, तो जब उसको धम्म लिपि से इसमें अनुवाद करते हैं तो आधा क और आधा श को जानबूझ के ये छ लिख देते हैं यहाँ पे। ये अनुवादकों की गलती है। इंग्लिश में अगर के एस एच लिखा हुआ है, इसका मतलब कि के मतलब क है, एस एच मतलब षटकोण वाला स है, दोनों का संयुक्ताक्षर है। ये 7वीं सदी के बाद से दोनों के संयुक्ताक्षर के लिए एक अलग ध्वनि प्रयोग कर दी गई जिसको छ कहा गया। इसी तरह से त्र, ज्ञ, इसी तरह से शब्द आए।
अब बताइए कि यहाँ पे इन्होंने ययूं लिखा और एक जगह इन्होंने क्या लिखा, यगो लिख दिया। ययूं ययूं लिखते लिखते एक जगह यगो लिख दिया। अब बताइए एक ही में ज्ञ भी है, एक में यूं भी है, और सब के सब यग ही हो रहे हैं। इन्होंने अनुवादकों ने ये गलती की है, एक जगह ये ययूं लिख रहे हैं, एक के ऊपर बिंदु लगा रहे हैं। अब इनका इसका मूल पे आइए, ये कहना क्या चाहता है। इंद्र आपको पढ़ा रहा था ना, मैं आपको बताता हूँ एक्चुअल में क्या है। इसको ये लोग हम्म, ये देखिए, पहला ऑन the left वाला, यहाँ पे शिंधंग, आगे डॉट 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 नो धमशः, यहाँ पे नो लिखा हुआ है, नमो नहीं लिखा हुआ है, नो। अब आगे क्या है ये हम नहीं जानते। तो यहाँ पे लिखा है धम्मशः, आगे नमो, फिर इदशः नमो। तो धमशः नमो, धम्म किसके लिए शब्द प्रयोग होता है? बुद्ध धम्म के लिए। धमशः यही सेम शब्द, धर्म नहीं लिखा है, और ये धमशः यही सेम शब्द सांची के स्तूप पे भी आया है और वहां पे धमशः बुद्धशः संघशः भी लिखा हुआ है। आगे क्या लिखा है? ईदशः। अब ये ईदश जो शब्द है इसको इन लोगों ने इंद्र बना दिया है। ये देखें 3 नंबर नोट्स लिखा है ना, नीचे 3 नंबर नोट्स पढ़िए। ये क्या कहता है? It is interesting to note that Dharma and Indra are not identified respectively with the Lokapala Yama and Vasava who are separated mentioned. The identification are probably of the later date. देखिए बाद में इन लोगों ने आइडेंटिफाई करने की कोशिश की है, जोड़ने की कोशिश की है। नमो लिख रहा है, फिर क्या, अब ये इंद्र किसका है? जातक कथा वाला है, इनके ब्राह्मण वाला नहीं है। शंकर्षण वासुदेवानंग, अब ये वासुदेव, वासुदेव जो शब्द आता है ये किसका है? ये भी Buddhism का शब्द है। चंद शुरान, चंद शुरानंग, 5 नंबर। अब इसके आगे वाला जो Inscription है वो भी आप देख लीजिए। हम्म। महिमावितानंग चतुनंग लोकपानंग यम वरुण कुबेर वासवानंग नमो। अब वरुण जो शब्द है, ठीक उसी समय यही सतकर्णी जो हैं पैसा डोनेट किए हुए हैं सांची के स्तूप बनवाने में। इनका तोरण द्वार है, सबूत है, और वहां पे भी वरुण नाम आया है। लिखा हुआ है कि शतकर्णी, गौतमी पुत्र शतकर्णी ने डोनेट किया है, अब वरुण नाम वहां पे भी आया है। अब यहाँ का वरुण देख के ये लोग तुरंत पिताजी खोज लेंगे। अब ये कुबेर कौन है? तो कुबेर आप जाएंगे अजंता केव्स में जाएंगे और वहां पे एलोरा केव्स में जाएंगे, वहां कुबेर जो है Buddhism सेक्ट में उनका अपना कैव है कुबेर का।
Buddhism के कैप्स में इनका अपना कुबेर है। इसमें से कोई एक ऐसा शब्द नहीं है जो Buddhism में न आता हो और जिसके कारण इसको ये ब्राह्मणवाद का घोषित कर दें। ये सारे शब्द ही Buddhism के हैं। अगर किसी को भी ऐसा डाउट है कि ये ब्राह्मणों का है तो उनको ये भी साबित करना पड़ेगा कि क्या ये शब्द उस समय अन्य केव्स में अन्य बुद्धिस्ट के जगहों पे नहीं आ रहे थे, ये भी बुद्धिस्ट का वो भी बुद्धिस्ट का। इससे भी सबसे बड़ी बात क्या है कि चार नंबर, ये तो पाली प्राकृत का है, संस्कृत का नहीं है। कोई व्यक्ति यज्ञ हवन करा रहा होगा और उसको संस्कृत ही नहीं आएगा, बताइए। उसको यज्ञ हवन के लिए कोई व्यक्ति जो है, हम कह रहे हैं कि मुस्लिम जब अपना नमाज जो है अब ये भोजपुरी में पढ़ता है, हैं, अवधी में पढ़ता है, बंगाली में पढ़ता है या मराठी में पढ़ता है, भाई उसकी जो भाषा है उसी में पढ़ता है। अगर इनको लिखना होगा तो सीधे-सीधे अपने उन चीजों का नाम साफ-साफ लिखेंगे। वेद में इंद्र है, वेद में यज्ञ है, और Inscription लिखवाने में वो इंद्र उसका नाम बदल देंगे, इंद्र को इधर लिखेंगे। हम्म? तो और यहाँ पे आप और देखिए, यहाँ पे ये, ये तो एक बात हुई, इससे भी बड़ी बात मैं आपको दिखाता हूँ। असल में क्या है, जस्ट इसके ऊपर जो Inscription है, हम्म, ये देखिए Nanaghat के Inscription, ये प्राकृत लैंग्वेज का है, फर्स्ट सेंचुरी बीसी, ठीक है, पाली प्राकृत का है, ये तो बहुत बढ़िया। ये वाला देखिए, देवी नाय कियान रयो च सिरी सात कनीनो। बताइए इन्होंने क्या लिखवा रहे हैं, सीरी लिखवा रहे हैं। क्यों प्राकृत में लिख रहे हैं? अगर वेद था तो इसका मतलब कि संस्कृत तो होगा ना, संस्कृत तो फिर होना चाहिए था अगर वेद था तो। कोई व्यक्ति वेद की बातें लिखवाएगा, उस धर्म को लिखवाएगा, तब फिर इनको ये साबित करना पड़ेगा कि इनका जो वेद है वो पहले पाली प्राकृत में होता था। करें साबित, फिर देते रहें सबूत। एक अच्छा इसके ऊपर वाला भी आप एक मिनट, इसके ऊपर वाला भी आप ये देख लीजिए। हम्म, Nanaghat के फिगर लेवल, ये भी प्राकृत लैंग्वेज में अब्राहमी टेक्स्ट है। ये करते क्या है कि संस्कृताइज करते हैं और संस्कृताइज करके कहानी खेल देते हैं। ये देखिए टेक्स्ट, टेक्स्ट एक्चुअल क्या है, सातवाहन, ऊपर लिखा है सातवाहन, इन्होंने संस्कृताइज करके सातवाहन कर दिया। कन्हे को कृष्ण कर दिया, देख लीजिए कन्हे ऊपर लिखा है, इन्होंने क्या कर दिया, कृष्ण कर दिया, बस हो गया।
इनका धर्म कैसे चल रहा है, कैसे बच रहा है, इनके यज्ञ हवन कैसे आ रहे हैं, तो जो लिखा हुआ है पाली प्राकृत में उसको संस्कृताइज करके अपने मन मुताबिक लिख लो। बमण चीवर पहन के घूमता था, जनेऊ नहीं पहनता था, लेकिन उसको ब्राह्मण कह दो, उसका अनुवाद बमण का अनुवाद कर दो ब्राह्मण, बस हो गया ब्राह्मण वहां पे। यही तो इनका खेल है ना। अब एक मैं भी आपको दिखाता हूँ, वो भी जरा देखिएगा। ये तो मैंने आपको दिखा दिया। हाँ, ये देखिए, ये वही हैं जो सांची का स्तूप बन रहा था, तोड़र द्वार, एक पूरा गेट बनवाए और वहां क्या लिखते हैं, राडो श्री सतकड़ी आवेषणिस वासीपुतस आनंदस दानंग। तो उन जो राजा श्री सतकर्णी हैं, वो पूरा एक गेट दान करके एक गेट बनवा रहे थे। अब बताइए कोई भी बुद्धिस्ट राजा वहां पे यज्ञ हवन क्यों करेगा? एक्चुअल में उन शब्दों का मतलब जो है ये ब्राह्मणों ने अपने अनुवाद से बदल दिया है। जब भागवत शब्द आता है Buddhism की किताबों में, तो ये क्या करते हैं, ये Samrat Ashok का Inscription है, 3 नंबर पे लिखा है भगवता बुधेन। बताइए भगवत शब्द का ये आज इस्तेमाल कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? डीएम जी?
कर रहे हैं सर जी। भगवत वो भगवान विष्णु बोलते हैं, भगवान
अब ये कोई अब कहीं भग हाँ, भ, भगवत विष्णु को बोलते हैं, भगवत पुराण बना लिए, भगवत गीता बना लिए।
भगवान शंकर बोलते हैं।
अब अगर अगर वो ये कहेंगे कि Samrat Ashok जो है यहाँ भगवत शब्द प्रयोग किए हैं, इसका मतलब कि हमारे भगवत विष्णु की बात कर रहे हैं।
हम्म।
अगर वो क्लेम करे, आप उसको फिर कैसे डिबंक करेंगे? भाई आप कहेंगे ना इससे पहले अपना सबूत दिखा भाई, आप कहाँ प्रयोग किए हैं? ये तो पाली प्राकृत में भगवता लिखा हुआ है, भगवता बुधेन भी, बुध भी आगे लिख दिया गया है कि कंफ्यूजन ना हो। यहाँ पे आगे 6 नंबर में भी भगवता बुधेन लिखा हुआ है, सब जगह लिखा हुआ है, आप सबूत दो। अब यहाँ पे देखिए 2 नंबर में बुधसी धम्मसी, यहाँ धम्मसी लिखा हुआ है ना, ध के ऊपर बिंदु मशी लिखा हुआ है, धम्मसी संघसी, ये शब्द तो हैं जो वहां पे इस्तेमाल किए गए हैं। तो ये तो उनसे भी पहले इस्तेमाल किए गए हैं ना। अब इसमें के किसी शब्द को भगवत को उठा के कोई विष्णु बताने लगे तो ऐसे थोड़े होगा, ऐसे नहीं होता है। उनको ये साबित करना पड़ेगा कि आप बुद्धिस्ट में ही अपने पिताजी क्यों खोजते हैं। भाई Buddhism में नियोग की थोड़े प्रथा है कि वो उस वो आपके पिताजी कभी बन गए होंगे, आपको भी पैदा कर दिए होंगे। आपके अपने राजा होंगे ना। जिस राजा के Inscription दिखा रहे हो वो बुद्धिस्ट के स्तूप बनवा रहा है, उसके अपने Inscription में पाली प्राकृत में लिखवा रहा है, आपके संस्कृत में लिखवा नहीं रहा, आपका कोई आपने कुछ किया नहीं, आपका कोई एविडेंस नहीं, आप ही के बारे में नहीं लिखवा रहा। जिन जिन शब्दों का प्रयोग कर रहा है वो सारे Buddhism के अन्य इंस्क्रिप्शंस में भी मिल रहे हैं।
ऐसा कोई भी वो चीज़ नहीं प्रयोग कर रहा है जो नहीं मिलते। तो फिर उसको वो मान्य नहीं है ना, उनकी व्याख्या गलत है ना। ब्राह्मण जब बैठता है, अब ये भागवत शब्द यहाँ Samrat Ashok में है, लेकिन यही बेसनगर जो पिलर था, उस पर इसने क्या दिखाया? यहाँ पे ये कहाँ गया ये? देखिए इनकी चोरी अभी यहीं देख लीजिए। यहाँ पे इन्होंने Inscription जो बनाया है, अभी इनकी चोरी यहीं सामने-सामने देख लीजिए। हम्म, एक मिनट। हाँ, ये ये है ना ये? और इसमें हाँ। इसमें भी एक जगह भा, भागवत शब्द ले आए ना इसमें, योन अलकते शंकाशो रयो अगतितेन वतेन देवसेन वासुदेव गरुड़ ध्वजे वतेन। हाँ, ये देखिए दो नंबर का आखिरी देखिए भाग लिखा है और उसके नीचे तीन नंबर में वतेन, भाग वतेन। और इस भागवतेन को in Logon Ne क्या लिखा है, इस भागवतेन को इस संस्कृताइज करके देखिए जरा यहाँ पे, ये नीचे जो टेक्स्ट संस्कृताइज है, ये भागवतेन को संस्कृताइज टेक्स्ट में दूसरा लाइन, भागवतेन को क्या लिखा ब्रैकेट में, वैष्णो धर्म अंतर्गत्य।
हाँ जी बराबर।
अब बताइए कि यहाँ पे इन्होंने भगवतेन को वैष्णो धर्म का बता दिया, भागवत धर्मानुसार बता दिया, लेकिन ये भगवत जो शब्द है ये तो Buddhism में इनसे पहले भी या इनके बाद भी फ्रिक्वेंटली इस्तेमाल हो रहा है। ये किस आधार पर इसको तय कर लिए कि विष्णु की बात हो रही है यहाँ पे, जबकि ये पाली प्राकृत में लिखा है, ये जो वहाँ का बाकी और भी जो बातें लिखी हैं वो Buddhism की ही बातें लिखी हैं। हम्म? तो ये शब्दों का खेल खेलते हैं। इन्होंने बुद्धिस्ट के शब्दों को उठा के अपने पिताजी, क्योंकि इनका अपना कोई सबूत है नहीं, सारे बुद्धिस्ट राजा, बुद्धिस्ट के Inscription और उसमें जबरदस्ती पिताजी खोज रहे हैं।
मतलब ये हुआ सर कि ये जो अ, अभिलेख में शब्द आए हैं, आगाधेय, आनार भणियो, असमेधो, गर्ग तिरतो, छंदो मप मा, तेर तरसो, सरतो, ये जो अ, चातुवन संक रस भी शब्द आ गया है, ऐसे जो शब्द आए हैं ये सभी के सभी शब्द अ, निर्विवाद बौद्ध शब्द ही है, ऐसा ही है हुआ ना?
हम्म, हम्म। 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 हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। सब देवान पिय शब्द Samrat Ashok में आया है कि नहीं आया है, बताइए?
नहीं नहीं, वो तो आया है, पर ये जो अ, प्रश्न ये है सर।
आया है ना? संस्कृत में आया, संस्कृत में आया है कि नहीं आया है?
संस्कृत में भी आया है, लेकिन प्रश्न ये है सर कि ये ये जो शब्द है ना,
संस्कृत में भी आया है। नहीं तो पर अब इसी से समझिए ना कि एक ही शब्द दोनों में आए हैं ना। जब एक ही शब्द इन्होंने उसका अनुवाद करके, संस्कारित करके अगर अपने में ले भी लिया अपने में अगर ले भी लिया, तो जो Buddhism है उसमें उसका मतलब अलग होगा ना, इनके यहाँ उसका मतलब अलग होगा ना। अब सवाल ये आता है कि वो भाषा कौन-सी है?
हाँ,
भाषा कौन-सी है ये ब- मायने रखता है ना।
वो हो सकता है।
तो
दूसरी बात ये भी है सर कि ये अगाधेय यानी कि अगाधेय का आग्नेयधेय कर दिया।
हुँ, हुँ।
ये आग्नेयधेय जो यज्ञ होगा भी, मुझे मालूम नहीं कोई यज्ञ है या नहीं, अनारंभनीय यज्ञ है या नहीं, अश्वमेध तो अ, पड़ा है।
हुँ। नहीं, नहीं, आप यज्ञ से जोड़ यज्ञ से यज्ञ से आप क्यों जोड़ रहे हैं? ये देखिए ना आप ये।
ये बा, बात ये है सर।
ये देवान देवानप्रिय को देवानप्रिय को इन्होंने अनुवाद करके देवानप्रिय लिखा। लेकिन देवानप्रिय का मतलब होता है देवों का प्रिय, लेकिन इन्होंने देवानप्रिय को सीधे-सीधे अपने संस्कृत में क्या अर्थ बना दिया? बकरा, मूढ़, पशु की भाँति जड़। और लिख भी दिया जैसा कि तेष्यम तात प्रज्ञा देवानंग प्रिया। अब इन्होंने अर्थ आप क्यों जोड़ रहे हैं कि दे उ- वो उसमें यज्ञ से ही रिलेटेड कुछ होगा। अरे उसका बिल्कुल अलग मतलब होगा, जो हम लोगों से खो गए थे, हम नहीं ना जानते हैं। हमारी Inscription जो है वो खो गई थी, उसका मतलब उसके पाली की डिक्शनरी अब बनाई जा रही है, अब खोज हो रही है कि उस समय की भाषा क्या थी, उस समय उसका क्या मतलब था। ये तो देवानप्रिय का मतलब लिख के बैठा रहे थे, बता रहे थे बकरा, मूढ़, पशु भाँति जड़। अब सब लोग अ, वही राजा अपने को बकरा मूढ़ क्यों लिखवाएगा? देवानप्रिय शब्द दोनों में है ना, उनके Inscription में है, संस्कृत में है। अब आप सोचिएगा कि ये बकरा मूढ़ कहा है, ऐसी इसी से रिलेटेड ही कुछ होगा। इससे रिलेटेड ही नहीं है ना, बिल्कुल उलग- अलग मतलब है उसका। उससे रिलेटेड ही नहीं है, उसका मतलब ही अलग है वहाँ पे।
अ, म- फिर बात ये होती है सर कि ये जो अ, बौद्ध शब्द है, अ, प्रा, पाली प्राकृत शब्द है, पाली है, अ, प्रा, अ, पुरानी मरहटी है, जो कुछ भी है, वो शब्द का फिर बौद्ध साहित्य में, बौद्ध वांग्मय में उसका क्या अर्थ होता है, ये भी देखना होगा ना सर।
हुँ। हुँ। हाँ, तो वो ये भी तो देखना पड़ेगा कि वो फिर कब लिखा गया, कब रचना किया गया, कब उसका पुराना मूल वर्ज़न क्या है? मूल वर्ज़न भी तो देखना होगा ना। अभी जितनी साहित्य रची जा रही है, सब आ रही है तिब्बत से। तिब्बत वाली रची जा रही है और तिब्बत में क्या है 13वीं बा- नालंदा जलाने के बाद। और वहाँ के साहित्य में वहाँ जाएँगे तो वहाँ के कई भिक्खु अग्निहोत्र करते हुए पाए जाएँगे।
हाँ।
आग जला लेंगे, बैठ के अग्निहोत्र कर रहे होंगे।
अ, वहाँ के भिक्खु जो अग्नि अ, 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 अग्नि जलाते हैं समझो, भिक्खु जो अग्नि जलाते हैं तो वहाँ ये अगाधेय अनारभनीय ये जो शब्द लिखे हैं, वैसा वैसा कुछ अ, करते होंगे उधर, ऐसा तो बोल सकते हैं आप।
भिक्खु हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
देखिए, लेकिन वहाँ गया बहुत बाद में है ना, हमारे पास एक सिंगल सबूत अभी तक नहीं है। हमारे पास एक सिंगल सबूत नहीं है भारत में किसी यज्ञ हवन होने की। लेकिन तिब्बत में हम देखते हैं कि वहाँ का जो भिक्षु है, वो भी आग-वाग जला-वला के उसमें कुछ-कुछ फूँकते रहता है। कुछ करता है वहाँ पे, हैं ऐसे बहुत सारे एविडेंसेस हैं, आप जाके देख भी सकते हैं। अगर वो ऐसा करता है, वहाँ बाद में गया है, हम कैसे मान लेंगे कि भारत में भी वैसा ही कुछ था? अगर था, तो फिर वो सारी प्रैक्टिसेस जो हैं श्रीलंका में, म्यांमार में और उम, चीन में भी पाई जानी चाहिए थी। और देशों में तो नहीं पाई जाती, उसी में पाई जाती है। अब वहीं से त्रिपिटक उठा के यहाँ कंपाइल किया जा रहा है, वहीं से अ, बुद्ध चरित उठाया जा रहा है, वहीं से कंपाइल किया जा रहा है। तो हमें सारी चीज़ें देखनी पड़ेगी कि कुछ चीज़ें बाद में ऐड की गई हैं, वो लेटर वर्ज़न है, जब वो चीज़ें आ गई थी।
इसका अर्थ ये हुआ।
अब तंत्रयान है, ओम फुट, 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 फुट स्वाहा, स्वाहा कर रहा है वो। अब बताइए स्वाहा किस चीज़ का करेगा? आग जलाएगा उसमें ओम फुट, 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 फुट करेगा, वही तो करेगा ना फिर।
हाँ, एक हमारे यहाँ एक ऐसा भी ऐसे भी एक विद्वान है, वो ऐसे बोलते हैं कि पहले संस्कृत तो नहीं थी, संस्कृत का कोई सबूत नहीं है।
बोलिए। हुँ। हुँ।
पहले जो संस्कृत थी वो बुद्धिस्ट अ, मिश्रित संस्कृत है, वो संस्कृत में तो मंत्र-बिंत्र नहीं होते।
हुँ। हुँ।
बात यह है कि वो ऐसे कहते हैं कि उस समय वेद भी प्राकृत में थे, मंत्र भी प्राकृत में थे और प्राकृत में ही शब्द चलता था।
हुँ। हुँ।
ऐसा एक ऐसी मांडनी यानी कि ऐसी रचना, ऐसा मत दिया जाता।
तो पूछ पूछे नहीं फिर, फिर पाणिनि कब था? फिर पाणिनि कब था?
<laughs> वो बहुत अलग किस्म है।
<chuckles>
बात यह है कि
फिर देवी-देवता कौन-सी फिर देवी-देवता कौन-सी भाषा में बोलते थे? और फिर उपनिषद कौन-सी भाषा में थी? सब पाली-प्राकृत में थी, फिर ये संस्कृत आ गई, संस्कृत कहाँ से सीख लिया इन लोगों ने?
वो
हुँ?
नहीं नहीं नहीं, वो बात ऐसे कहते हैं कि
बताएँ ना फिर। हुँ।
उस उन्हों के उनके साथ हमने बहुत ऐसी चर्चा किया और मैंने ऐसा ही बोला कि आप Science Journey से थोड़ी सी बातचीत कर लो। फिर वो कहते हैं कि मैं किसी के साथ नहीं बोलता, नहीं बोलता तो आप हमारी शंका का निरसन कैसा हो जाएगा, मैंने कहा।
हुँ।
तो वो बताते हैं कि वो उनके ऐसा है कि संस्कृत नहीं था, फिर भी वेद वगैरह जो कुछ है वो उधर ईरान में थे, वो सब वैदिक थे, वहाँ वो भाषा थी उनकी।
हुँ। फर्जी।
हाँ, उनकी
फर्जी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी है वो।
<laughs> और वो भाषा में वेद था, यहाँ आकर संस्कृत में ट्रांसलेट कर लिया, ऐसा ऐसा कुछ कुछ हो गया।
<chuckles> नहीं, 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 वहाँ संस्कृत वहाँ संस्कृत में नहीं था, वहाँ भी पाली-प्राकृत में ही जो चीज़ें थी, वहाँ पे जो Inscription मिले हैं, वो पाली-प्राकृत का इन्फ्लुएंस है, संस्कृत का इन्फ्लुएंस नहीं है।
नहीं
वहाँ जो इंद्र शब्द ये जो बता रहे हैं, इंद्र नहीं इदर आया है, इंदर आया है, इंदर।
नहीं, वो बात नहीं है सर। नहीं, नहीं, संस्कृत तो नहीं थी, लेकिन अवेस्तन भाषा तो पुरानी है, ऐसा कुछ कुछ कौन भी कुछ भी बोलता है, लेकिन सबूत कोई नहीं देता सर आपके सिवा।
हुँ। हुँ।
बात यह है कि आप सपूत, आप केवल एक में एकमात्र आप इंसान है सर, आप सबूत के सिवा बात ही नहीं करते, आपको कोई नहीं हरा सकता सर, ये बात मैंने जान लिया है।
हाँ, तो वही बोल रहा हूँ ना फिर।
फिर भी मैं बहुत सुनता हूँ, बहुत पढ़ता हूँ, बहुत कुछ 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 ऐसा बोलता हूँ। आज मैं ये भी समझ गया कि सातवाहन सम्राज्ञी के अभिलेख में जो है इसका अर्थ उस समय अलग होगा, आज ये कुछ भी जोड़ देते हैं, कुछ भी लिखते हैं, ऐसा बात मेरे समझ में आज आ गया है सर।
अब देखिए ना एग्ज़ाम्पल है ना Samrat Ashok में भी देवान प्रिय लिखा हुआ था। आपको पता है Samrat Ashok की जब खोज हुई, तो ब्राह्मणों ने कहा कि ये हमारा हिंदू वैदिक राजा था। ये बात पता है आपको? ये बात ब्राह्मणों ने कहा कि Samrat Ashok जो है वो वैदिक राजा है।
हाँ, ये
तो फिर क्या हुआ कि सारे ब्राह्मण कहने लगे वैदिक राजा है, अब अंग्रेज़ आ गए सकते में, अबे! ये वैदिक राजा है, उसकी भाषा इन सबको आती नहीं है, वैदिक राजा ये कैसे है? पूरा सब के सब चढ़ गए थे सारे ब्राह्मण कि नहीं, नहीं वैदिक ही राजा होगा, आज तक वेद के अलावा इसके अलावा अ, इ Buddhism का क्या है? कोई जानता तक नहीं है देखिए, कोई नहीं जानता यहाँ के लोग। हमारा वे वैदिक राजा है। तो जो Inscription लिखा, यहाँ पे दिखाता हूँ आपको कमाल की बात, ये देखिए, जो उनका वैरट Inscription है उसमें नीचे 2 नंबर पढ़िए। नीचे 2 नंबर में नीचे क्या लिखता है, इस Inscription को दिखा के this edicts and the reference to Ashoka visit to Buddhist uh, Buddhist holy place prove that he was certainly a Buddhist. वो बुद्धिस्ट राजा था, इससे ये प्रूफ होता है। <laughs> मतलब आप समझ रहे हैं?
ये बात होती है सर, ये ये बात होती है।
हाँ, इनको वैदिक राजा ठहरा रहे थे सब। कह रहे थे कि देखो ये जो देवान ये लिखा है ना, ये हमारा संस्कृत में होता है, लेकिन अभी मैंने आपको दिखा दिया है कि देवान प्रिय मतलब भिक्षुओं का प्रिय वो मानते थे, लेकिन ये सब देवान प्रिय का मतलब लिखे थे कि बकरा, मूढ़, ब ज अ, जड़ मतलब जो उसमें बात लिखी है उसका ठीक उल्टा ही करते थे।
नहीं,
शातकर्णी जो है बुद्धिस्ट था। पितृसत्तात्मक समा समाज होता है ना इनका, उसकी तो मातृसत्तात्मक समाज था।
नहीं, yes
गौतमीपुत्र शातकर्णी था वो।
yes
हुँ, तो हाँ, तो अब वो पाली प्राकृत इस्तेमाल करता था, ये भी पाली प्राकृत इस्तेमाल किए हैं, ये सब तो बुद्धिस्ट राजा थे।
yes sir, yes sir.
जो इवन संस्कृत इस्तेमाल किया मतलब मिश्रित संस्कृत जो इस्तेमाल किया, मिश्रित पाली प्राकृत, वो भी सब बुद्धिस्ट थे। वो भी सब बुद्धिस्ट थे ना। तो ये देखिए देवान पिय मतलब जब ऐसा सामने-सामने गड़बड़ कर दिया, Inscription जिसने खोजा उसको बताना पड़ गया कि नहीं भाई Inscription पढ़ के लग रहा है कि नहीं बुद्धिस्ट राजा था। उससे पहले वैदिक राजा उसको समझ रहे थे सब। सोचिए कितना घाल-मेल है इतिहास में।
हाँ। <laughs>
<chuckles>
और दूसरा यानी एक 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 मिनट सर ओनली।
हुँ। हुँ, हुँ।
दूसरा ऐसे भी आ, कुछ लोग हमारे महाराष्ट्र में ऐसे विचारवंत है, वो ऐसा बोलते हैं बौद्ध धर्म एक धर्म है, वैदिक धर्म वो भी अलग धर्म है, और ये दोनों को छोड़कर भी एक मूल निवासी यानी वो बहुजनों का वो पत्थर बित्तर पूजने वाला ऐसा तीसरा एक धर्म था पहले से।
और वो धर्म ऐसा है कि जो अ, बुद्ध से ही पूर्व पहले था और वैदिक से ही पहले था, सिंधु संस्कृति से था और वो अभी तक चला आया। वो देवी देवता पूजते हैं ना पत्थर के, वो अ, देहाती लोग देहाती क्षेत्र में जाकर बकरा बिकरा काटते हैं, कुछ कुछ ऐसा ऐसा करते हैं। वो हमारी कल्चर है और वो कल्चर बौद्ध और वैदिक से भी अलग है, ऐसी भी माननी करते हैं और बहुत जोर से वो भी चिल्लाते हैं। उनके पास क्या सबूत है, कुछ दिखाते नहीं, लि, अम, लिखित तो कोई सबूत नहीं, लेकिन लेकिन ऐसे बोलते हैं कि ऐसा मौखिक चल रहा है, हमारी निरुति थी, वेदों में थी, और वो होलिका भी थी, ऐसा भी कुछ कुछ था। और इसके आधार पर ये अ, जो रचना करते ये ऐसा सिद्धांत अ, निकलते हैं और मुझे वो वैसा अच्छा नहीं लगता, लेकिन ऐसा ही चलता है। और आपके साथ भी वो अ, आपका ही नहीं मानते, ऐसा होता है यहाँ।
जी, देखें डीएमएम, जब अपने पुरखों को भुला दिया जाता है, बच्चे जब नालायक हो जाते हैं ना, अपने बाप को बाप मानने को नहीं तैयार होते, तो बहुत कहानी रचेंगे, बहुत कहानी बनाएँगे। ये हो गया, वो हो गया, हम कैसे मान लें कि वो हमारे बाप थे, कैसे मान लें? बच्चे नालायक हैं ना, नालायक बच्चे हमेशा सबूत की बात नहीं करेंगे। ये देखिए मैं आपको सबूत दिखाता हूँ ना ये, ये देखिए। ये फाहियान थे, चौथी सदी में आए थे, ठीक है? भारत में तो इतिहास अपना है नहीं।
हाँ।
ये चौथी सदी में क्या देखे थे, इन्होंने देखा था कि बुद्धा से पहले बुद्ध के जो परिवार वाले थे, पूर्व बुद्धों को मानते थे। ये देखिए। ये यहाँ सिर्फ सबूत की हम बात करेंगे ना, ये व्यक्ति जो है, ये देखिए ये, यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये लिखते हैं कि देवदत्त के अनुयायियों के भी संघ हैं। वो गए वहाँ पे, देखा कि वहाँ जो देवदत्त उनका भाई था बुद्धा का, उसने भी अपना संघ बना रखा था। बुद्ध संघ में तो शामिल था, लेकिन चूँकि परिवार के पहले बुद्ध बुद्धा और उसका भाई के परिवार उनके पूर्वज जो थे, वो किसको मानते थे, कौन से धर्म के थे, तो वो लोग पूर्व बुद्धों को मानते थे। तो उसने क्या किया, इनका भाई कहता था कि हम तो आपको मानेंगे मानेंगे, आप पूर्व बुद्धों को मानेंगे। लेकिन बुद्धा के जो प्योर अनुयायी थे, सिर्फ बुद्ध को मानते थे। तो ये क्या देखे हैं उन्होंने कि देवदत्त के अनुयायियों के भी संघ हैं। वे पूर्व के तीन बुद्धों की पूजा करते हैं, केवल शाक्य मुनि की पूजा नहीं करते, पूर्व बुद्धों की पूजा नहीं करते। कहने का मतलब यह है कि वो सिर्फ शाक्य मुनि बुद्ध की ही पूजा नहीं करते, बल्कि पहले के जो तीन और पूर्व बुद्ध हैं, उनकी भी पूजा करते हैं। समझ रहे हैं?
हाँ, मैं यानी कि बुद्ध के पहले भी बुद्ध थे।
मतलब उनका घर घर परिवार पहले से जो चला रहा था हाँ, पहले भी जो बुद्ध थे, उनको भी पूजा करते आ रहे हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो देवदत्त के अनुयायी हैं और शाक्य मुनि बुद्ध की कर ही रहे हैं, लेकिन उनके पहले वाले जो तीन बुद्ध हैं, उनको भी पूजा करते आ रहे हैं। उसने अपनी आँखों से देखा था, चौथी सदी में भी ये बातें चलती थी। अब बताइए जरा, ये तो देवदत्त तो उनका भाई था ना, बुद्धा का।
हाँ ये- जी सर।
और और देवदत्त तो अपने घर से सीधे बुद्ध के ही संघ में आया था। तो उसने 3 बुद्धा और कहीं तो गया नहीं वो, तो 3 बुद्ध पूर्व के 3 बुद्ध को कहाँ से जानता होगा?
हाँ, ये बात है सर।
अपने अपने घर से ही जानता होगा ना कि उसके घर में पहले से 3 बुद्ध की परंपरा थी और वहाँ आगे आया तो कहा कि भाई हम आपको तो मानेंगे, लेकिन हमारी जो पीढ़ी दर पीढ़ी जो हमारी परंपरा है पूर्व बुद्ध की उसको भी मानेंगे। तो उसके जो अनुयायी हैं उसके पहले की 3 परंपरा के जो बुद्ध थे उनको भी मान रहे थे, बुद्ध को भी मान रहे थे। सही लॉजिक सही व्याख्या से आप समझेंगे। आप बताइए यहाँ पे कौन से मूर्ति पूजक कौन से ये पूजक कौन अलग-अलग से पूजक थे भाई वहाँ पे लोग? हुँ? सोचिए।
नहीं नहीं, ऐसे ऐसा है कि ये देहाती क्षेत्रों में ऐसा पत्थर बित्थर उसको सिंदूर लगा के बकरा काट के ये देवी है वो देवी है हमारी, ऐसे बोलते हैं कि पुरानी है।
हाँ।
और ऐसे भी बोलते हैं कि बुद्ध से तो पुरानी है, लेकिन ऐसा आपने आपने जो इतिहास शुरू किया है सर, वो इतिहास बहुत अलग है। वो इतिहास सबूत के आधार पर है। लेकिन बहु अभी भी बहुत लोग ऐसे ही है कि पहले बुद्ध, बुद्ध के पहले वैदिक थे, और वैदिक के भी पहले हमारे देवी देवता थे। कोई देवी थे, देव थे, शिव था, अंबिका थी, भवानी थी, ऐसी थी वैसी थी, और उनके सामने जाकर बकरा करते थे, क्या क्या करते थे।
कुछ अरे!
ये ऐसे आज भी करते हैं। मैं उन्हें हजार बार समझाता हूँ कि इसका कोई पुरावा नहीं।
वो डी डीएमएम जी डी डीएमएम जी डीएमएम जी, वो जितनी भी बातें कह रहे हैं वो सब पाल वंश की बातें हैं और वो जिनके भी अंबिका, शिव और क्या-क्या बता रहे हैं, अभी पिछला rationalworld पे कल जो हमने एक डिबेट लॉन्च की है, डिबेट क्या है वो हम बातचीत है हम लोगों की, उसमें हमने सबूत दिखाया है, छठी सदी में शिवा का सबूत दिखाया है कि छठी सदी में जो शिवा मिले हैं, वो इंडोनेशिया में मिले, कंबोडिया में मिले और वो बुद्धिस्ट थे।
हम्म, हाँ।
बुद्धा की तरह बाल रखते थे और कपड़े जो हैं कोई जनेऊ-वनेऊ नहीं पहनते थे, वो बुद्ध थे, बुद्धिस्ट की तरह थे, यानी कि वो बुद्धा के अवलोकितेश्वर को शिवा कहा जाता था और वो भारत में छठी सदी का आज तक कोई शिवा नहीं मिला।
हाँ।
इंडोनेशिया, कंबोडि- कंबोडिया में वेरीफाई हुआ कि वो जो शिवा है, वो Buddhism के शिवा होते थे, इनको बाद में किसी ने देवी-देवता बना लिया है। आपके वो जो लोग हैं कहानी जो गढ़ रहे हैं, वो सब पिछले 500-700 साल में जो ब्राह्मणवादियों ने जो जो घपोड़-घाल खेल रखा है, उसी में उलझे हुए हैं और उसी को समझ रहे हैं वही सबसे पुराना है। जैसे ब्राह्मण गाना गा रहा था सतयुग त्रेता युग का तो।
<laughs> ये बात हो रही है।
ये जितनी अंबिका हैं, जितनी अंबिका, देवी-देवता ये सब पाल वंश में देवियाँ बनी हैं और इन सारी देवियों के सर के ऊपर बुद्धा हैं।
और और दूसरी बात, ये जो आदमी है, ये जो देवी देवता कहते हैं वैदिक वैदिक से भी पूर्व हमारा धर्म था, ऐसा था वैसा था, वो ब्राह्मण के विरोधक भी है।
इन सारी हाँ, बोलिए।
ऐसा नहीं है कि वो ब्राह्मण के समर्थक है। वो विरोधक होके भी ऐसे बोलते हैं कि हमारी जो परंपरा है बलि से चली आ रही है, बलि था, बानासुर था और कौन कौन था, शिव की पूजा, ये जो बात है सर।
हुँ। हाँ, वो नहीं, नहीं वो देखें जीभ का जीभ का स्वाद लग गया हो ना बकरा, मुर्गा, मटन, चिकन खाने का, तो बुद्धा को एक्सेप्ट देखिए बुद्धा को एक्सेप्ट करना इतना आसान थोड़े है भई।
हम्म,
बुद्धा को एक्सेप्ट कीजिएगा तो अब जीभ पे थोड़ा लगाम भी लगाना पड़ेगा, थोड़ा दया करना पड़ेगा, सच बोलना पड़ेगा, पंचशील पालन करना पड़ेगा, व्यभिचार से बचना पड़ेगा। अभी आदत पड़ी हुई है आँखें तरेरने की, आदत पड़ी है गुस्सा की, ईगो शांत करना पड़ेगा। आपको मतलब अपने में सुधार करना पड़ेगा, आसान काम थोड़े ही है। सबसे आसान काम यही है नकार दो और नकार के जो मन करे वो करते रहो, फिर कहानी बनाते रहो हमारा ये था, वो था। बुद्धा को एक्सेप्ट कर लेना इतना आसान थोड़े है भाई, हुँ? किसी सिविलाइज़्ड होना हाँ, सिविलाइज़्ड होना थोड़ा आसान है।
हाँ ये बात होती है।
मैंने क्या कहा कि ये बेटा भी नालायक हो जाए ना तो बाप को स्वीकार नहीं करेगा क्योंकि बाप तो गलत चीज़ को तुरंत टोक देगा ना कि बेटा तू ये गलत कर रहा है। अब बेटा तो चाहता है कि बाप जो है थोड़ा दूर रहे, टोका-टोकी ना करे, हम तो जो मन करे वो करेंगे भई। तो बाप ही को मत मानो, सबसे बढ़िया तरीका है। इसी सस्ता तरीका है ना, सबसे सस्ता तरीका है बाप ही को बाप मत मानो।
हाँ ये बात होता है सर।
कहानी बना दो। बलि बलि प्रथा कैसे आई है भारत में, मैं आपको बताता हूँ।
हाँ ये
Samrat Ashok का Inscription है, पहला और दूसरा। Samrat Ashok उसमें लिखते हैं, हमारे किचन में भी कटता है 100-100 पंछी अ, और जानवर। अब मैं 3 पर लिमिट कर रहा हूँ, आगे और कम करूँगा। बलि प्रथा बलि प्रथा का मतलब इनके यज्ञ हवन की बलि प्रथा नहीं होती। ठीक है? बलि प्रथा का क्या मतलब है कि लोग क्या करते थे, कभी Samrat Ashok ने ये कहा कि मैं बलि करवा के खाना खाता हूँ, वो कहते हैं हमारे किचन में कटता है।
हाँ वो बात।
वो दूसरों के किचन की बात कर रहे थे कि आपके घरों में भी अगर जीव हत्या काट-काट के खाते हो, उसकी वो बात कर रहे हैं। इसीलिए उदाहरण अपने किचन का देते हैं वो। यज्ञ हवन का नहीं देते हैं, यज्ञ हवन कभी था ही नहीं, बलि प्रथा थी ही नहीं। लोग पशु मारते थे, जाते थे, मार-मुर के लाते थे, खाते थे मज़े में। तो अब होता क्या है कि उन्होंने राज राजा द देश दिया कि अब थोड़ा कम कर दो। कम कर दो, 100 खाते हो तो 3 खाओ, हफ्ते में सातों दिन खाते हो तो 1-2 दिन खाओ। उसमें भी उन्होंने कह दिया अष्टमी को नहीं खाना है, पूर्णिमा को नहीं खाना और हफ्ते में 2 दिन नहीं खाना, मही ह वो 3 दिन नहीं खाना, ऐसे महीने में 5 दिन नहीं खाना, ऐसे-ऐसे कुछ नियम बना दिए उन्होंने। अब इन लोगों को क्या लगता है कि बुद्धा को एक्सेप्ट करने का मतलब है कि पूरी तरह से वेजिटेरियन बन जाओ। समझ रहे हैं ना? अहिंसा एकदम अहिंसा हो गए, ये नहीं हो गए क्योंकि ब्राह्मणों ने इनको पट्टी पढ़ा दी है।
हाँ।
वो जैनिज़्म की पट्टी है, Buddhism की पट्टी नहीं है।
हाँ।
Buddhism के नाम पे जैनिज़्म की पट्टी पढ़ा दी है, कि नाक बाँध के चलना पड़ेगा, जीव हत्या ना हो जाए, चींटी ना मर जाए, फ्लाई किट ना मर जाए। अब इनको क्या समझ में आता है कि अगर हम बुद्धा को एक्सेप्ट करेंगे तो ये फिर जो खा रहे हैं जीभ चटका-चटका के मटन, मुर्गा, ये सब तो छोड़ना पड़ जाएगा। इसीलिए ऐसे बरगलाने वाले कहानियाँ लेके आते हैं लोग। जो दारू पी रहा होगा, उसको उसको आप कहिएगा कि दारू मत पियो, सिगरेट मत पियो, तो तो बहाना लगेगा ना आपको ऐसी पह का कहानी पढ़ाएगा ऐसा लगेगा कि इसने तो पीएचडी करके रखी है भाई, कि सिगरेट कैसे पी लेना चाहिए, दारू पीने के फ़ायदे क्या हैं?
ओ,
इतनी कहानी आपको सुना देगा वो। तो ये समझने वाली बात है, हकीकत ये है जो ज़मीन से निकल रहा है, जो सबूत है, उसको कोई नहीं टाल-मटोल सकता है। भविष्य जनरेशन, ग्लोबलाइज़ेशन सिर्फ़ सबूत देखता है।
आखिर आखिर मैं ये कहना चाहूंगा सर, आपका मैं बहुत सुनता हूँ और पढ़ता हूँ किताबें भी।
ठीक है। हाँ, बोलिए।
बात यह है कि आपके सामने आकर डिबेट में आपको कौन भी नहीं हरा सकता सर, कोई नहीं हरा सकता। इसकी इसका वजह यह है कि आप सबूत के सिवा बोलते ही नहीं ना सर। और ये जो विचारवंत बैठे हुए हैं, बहुत बड़े बड़े ऐसे इतिहासकार और ऐसे ऐसे बड़ी बड़ी किताब लिखते हैं, ये सबूत कहाँ देते हैं? सबूत की बात, सबूत वो होते हैं बुद्धा के, और ये वो बोलते हैं यज्ञों पर, वो बोलते हैं हिरण्यकशिपु, हिरण्याक्ष और बलि और वामन और कुछ और क्या। तो आपने इतना अच्छा तरह से इतिहास समझाया सर हमें, हम हम सबको, हम आपके कृतज्ञ है सर। हम यहाँ से आपके दिए हुए मार्ग पर मार्गक्रमण करेंगे और लोगों को ऐसा समझाएंगे, लिखेंगे भी ऐसा, और लोगों को समझाए कि ये सही इतिहास है। आपको आपका बहुत बड़ा एहसान इस भारत पे है सर, बहुत बड़ा एहसान है।
<chuckles> आप आप बहुत वो बोल रहे हैं मतलब बहुत ज़्यादा अ, तारीफ़ कर दिया। तारीफ़ मत कीजिए, तारीफ़ से देखें, तारीफ़ करके ना मुझे चने के झाड़ पे कोई प्लीज़ मत चढ़ाइए। मुझे काम करने दीजिए। मैं मैं अभी सीखने सीखना चाहता हूँ, ठीक है ना? सीखूँगा, सीखते रहेंगे और जो भी सच होगा वो हम सब आपके सामने लाते रहेंगे। ये देख लीजिए ये, एक और चीज़ दिखा देता हूँ डीएमए जी। ये ऊपर लिखा है CUNDA, इसको ये चंडा या चंडी इस तरह से नाम लेते हैं। नीचे है वसुधरा, ये नीचे है वसुधरा। अब ये सारे जो हैं Buddhism की गॉडेस हैं। ये जिसको सोच के, जिसकी कहानी सुना के आपको बता रहे हैं कि हमारा ये था, वो था। ये देख लीजिए, मैं आपको दिखा दूँ, सारे Buddhism की ये महिला वो हैं, बोधिसत्व हैं। ये Saraswati, goddess of music and poetry, सब Buddhism की है। आप देखते जाएँ लाइन से, ये जिसको जिसको मानते हैं वो सब Buddhism की मूर्तियाँ हैं। इन्होंने क्या किया है कि जैसे ब्राह्मणों ने बलि शुरू करवा दी Buddhism को खत्म करने के लिए, उन्हीं मूर्तियों के आगे उसको पकड़ के बैठ गए। मारीची देखिए, रैंक ऑफ बोधिसत्वा, ये गॉडेस ऑफ, ये देख लीजिए। आप पूरे ध्यान से ये देखिए, जितनी देवियां हैं या जितनी मूर्तियां मिलेंगी, ये मारीची हैं, ये मूर्तियां सब Buddhism की हैं, मल्टीपल हैंड, जिसको ये अपने देवी देवता बना के घूम रहे हैं। सबूतों की कमी नहीं है, इतने सबूत हैं, इतने सबूत हैं कि ये वो हो जाएंगे, मतलब आ, ये सीता पत्रा वज्रा डाकिनी, ये देखिए वज्रा डाकिनी, वज्रा डाकिनी का मूर्ति आप देखेंगे, ये देख लीजिए, ऐसी ऐसी देवियां हैं। ये देखिए, ये जितनी भी दुर्गा काली जो बना के घूम रहे हैं लोग, ये देखिए कितनी सारी द आई दैम गॉड्स, इतने सारे हाथ, इतने मंजूश्री बोधिसत्वा, कुबेरा, इसमें पूरे पिक बनाए गए हैं, ये देख लीजिए। ये, ये सारे पिक आप देख लीजिए, ये इतने जो देख देख के बैठे हुए हैं, सब Buddhism के आर्ट्स में आते हैं। ये शक्ति है, हे, आ, ये हयग्रीवा विथ the शक्ति, एक मूर्ति आती है जिसमें एक महिला जो होती है, उसकी वाइफ जो होती है, उसको गोदी में लिए रहते हैं ऐसे, और ये मूर्ति जो है इसको कहा जाता है हयग्रीवा विथ his शक्ति। कुछ लोग ऐसी मूर्तियां दिखा के समझते हैं कि Buddhism की मूर्ति, मतलब बुद्धा ऐसे कर रहे हैं, बुद्धा नहीं होते हैं।
सर जी।
ये वज्रयाना में इस तरह की मूर्तियां बनती हैं और उनके नाम अलग-अलग है। देखिए ये कुबेरा, जैसे उसमें कुबेर नाम था ना, ये देखिए कुबेरा, ये अपने वाइफ के साथ यहाँ बैठा हुआ है राइट साइड में, इसमें भी ये लेके ऐसे बैठा हुआ है, इसका नाम है हयग्रीवा। इनके धार्मिक ग्रंथों में हयग्रीव नाम आएगा। इसी तरह से ये देवी देवता बना देंगे उसको, हाँ देवी देवता बना देंगे, उसके सामने जो है बलि उली चढ़ाएंगे या खुश हो जाएंगे उसी में।
वो अवतार।
ये सारे Buddhism की मूर्तियां हैं, ये शिल्प कला है, ये कुछ और बताना चाहती है। ये देखिए, ये भी देखिए, ये भी वैसे बना हुआ है। तो ऐसे बहुत सारे हैं जो आप मतलब इस पर तो मैंने स्ट्रीम की हुई है बहुत सारी, मैं तो सैंपल के लिए आपको दिखा दिया। ये देखिए, घोड़े पर भी बैठे हुए मिल जाएंगे आपको। तो इन लोगों को पता नहीं है ना, इतिहास पता नहीं है। मूर्तियां Buddhism की, अल्लाह के सामने जो है एक बकरा काट के और सोच लिए कि हो गए, बन गए ब्राह्मणिज्म, हो गए अलग इनसे। तो यही है इन लोगों का। ठीक है फिर, ओके।
बात यह है, हाँ, ठीक है, ठीक है sir, okay, thank you sir ji, thank you sir.
Hmm, okay okay, thank you. चलें फिर, आज का तो स्ट्रीम छोटा होता है, तो फिर आज हम लोग यहीं पे एंड भी करेंगे। और यहाँ पे सनातन धर्म जी का सुपर स्टिकर है, शुक्रिया आपका। राजकुमार नंदगांवली जी का भी यहाँ पे सुपर स्टिकर है। शामू लिखते हैं, sir I want to link for the fourteen April competition. अगर आपने फॉर्म भर दिया है तो लिंक आपको तीन अप्रैल को मिल जाएगा।
और कंपटीशन चार से स्टार्ट होगा, ठीक है ना। फोर अप्रैल से कंपटीशन शुरू हो जाएगा, फोर, फिर उसके बाद से जितनी स्ट्रीम होगी सब में होगा। यहाँ पे सैटरडे अगर बीच में पड़ेगा, वहाँ पे जिस दिन होगी तो यहाँ पे भी बुलाया जाएगा, यहाँ पे भी जुड़ जाइएगा, लिंक मिलेगा, लिंक से आप लोग जुड़ सकते हैं और वो होगा। एक चीज़ और, इस बार छत्रपति शिवाजी जयंती भी आठ अप्रैल को है, तो अभी तीन जो कॉलम था, Samrat Ashok, ज्योतिराव फूले जी, बाबा साहब अंबेडकर, उसमें एक और जुड़ जाएगा, छत्रपति शिवाजी महाराज। वो आप तैयार कर लीजिएगा, जिन्होंने फॉर्म भर दिया है, चार सौ से ज़्यादा फॉर्म आ चुके हैं हमारे पास। मैं चाहता हूँ वन थाउजेंड आंकड़ा उसको कर दीजिए। हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करें और उसमें आप प्रिपेयर्ड होके आइएगा छत्रपति शिवाजी महाराज को भी लेके, उन पे भी आप प्रेजेंटेशन दे सकते हैं। तो आगे हम लोग फॉर्म को थोड़ा अपडेट कर देंगे, जिन्होंने भर दिया है it's okay, आप जानकारी में रखिए कि उस पर भी आप तैयार कर सकते हैं। और इसके बाद से श्याम कुमार हरदाहा लिखते हैं, साथियों हर स्ट्रीम को लाइक कर दबा कर शेयर कर। जी बहुत शुक्रिया। वह मैं फिर से बता देता हूं कि फॉर्म जो है रेस्ट यूट्यूब चैनल पे कम्युनिटी पोस्ट पर है और हम शाम को फिर से पोस्ट कर देंगे उसको। ओके, तो बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का अंतिम तक बने रहने के लिए। आप लोग अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। शुक्रिया आप सभी का।